Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो से एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, class 8 History का चैप्टर। चैप्टर है tribals, Dikus and the vision of golden age. काफी बड़ा सा नाम है चैप्टर का, जितना बड़ा नाम है उतना अच्छा कंटेंट है इस चैप्टर में। जी हाँ, हम ट्राइबल सोसाइटी के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। एक सेकंड, मैं अपना हथियार तैयार कर लूं। अ, हम ट्राइबल सोसाइटी के बारे में पढ़ेंगे, हम Dikus के बारे में पढ़ेंगे। Dikus क्या होता है, तो Dikus भी मैं आपको समझाऊंगा कि Dikus क्या होता है, ठीक है। और उसी के साथ साथ में विजन ऑफ गोल्डन एज, तो ये गोल्डन एज का विजन क्या है, किसने देखा, वो सारी चीजें पढ़ेंगे। यह जो वीडियो लेक्चर है तो इसमें बेसिकली मैं आपको बताने वाला हूं कि what the chapter is all about, हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं चैप्टर में, चैप्टर में कौन-कौन से टॉपिक्स है, चैप्टर की कहानी कैसी है। तो एक बेसिक इंट्रोडक्टरी वीडियो है जैसा आप हर चैप्टर में देखते हैं, ठीक है। तो देखिए क्या है, who is this person, Birsa Munda. भगवान बिरसा मुंडा भी कहा जाता है, लोगों के सेंटिमेंट जुड़े हुए हैं, हम भी भगवान बिरसा मुंडा कहेंगे, ठीक है। अब बिरसा मुंडा कौन थे, ठीक है, उसे समझते देखिए। तो story starts with a with a man named Birsa, ठीक है, इनका नाम बिरसा रखा गया और ये एक ट्राइबल कम्युनिटी को बिलोंग करते थे। ट्राइब्स के बारे में तो आप सभी को पता है, ठीक है, जो, अ, कह सकते हैं गिरिवासी रहते हैं, जो, अ, जंगलों में रह रहे हैं, जिसे आदिवासी भी कहा जाता है, जिन्हें, जिनके ग्रुप को, तो वो लोगों को ट्राइब कहा जाता है, ठीक। अब ट्राइब्स जंगलों में रहते हैं, उनका अलग कस्टम होते हैं, उनके अलग प्रैक्टिसेस होते हैं, सारी चीजें, उनका जीवन को जीने का एक अलग तरीका रहता है, ठीक है। वो अपने, अपनी एक अलग आइडेंटिटी लेके चलते हैं। जिस तरह से मेन स्ट्रीम सोसाइटी के लोग, so called main stream, अ, सोसाइटी के लोग होते हैं, उसी तरह से ट्राइब्स भी होते हैं, अच्छे लोग होते हैं, ठीक है। तो अब क्या होता है कि स्टोरी ऐसे स्टार्ट होती है कि, अ, बिरसा नाम के एक इंसान को क्या किया गया, जंगलों में घूमते हुए देखा गया, ठीक है। तो अब ये जो इंसान थे तो इन्हें जंगलों में सिर्फ घूमते नहीं देखा गया, इनकी बहुत बड़ी फैन फॉलोइंग थी एक, ठीक है, बहुत सारे फॉलोवर्स थे इनके। तो ऐसा माना जाता था कि ही, ही have some miraculous powers, miraculous जादुई शक्तियां थी इनके पास में। जादुई शक्ति कैसी, शक्तिमान जैसी, तो जी हाँ कुछ वैसी। ऐसा माना जाता था कि लोगों को हील कर सकते हैं, कोई बीमार है तो, अ, भगवान बिरसा मुंडा उन्हें क्या कर देंगे, ठीक कर देंगे। He could multiply the grains, अनाज कम है तो उसे ज्यादा कर देंगे, फूड सिक्योरिटी पूरी तरह से इंश्योर कर सकते हैं। तो इस तरह से क्या है कि उनके पास में बहुत सारी मिरेकुलस पावर थी और उन्हीं मिरेकुलस पावर के कारण उनके क्या थे, बहुत सारे फॉलोवर्स थे, ठीक है। अब देखो क्या है, आ, Birsa Munda he himself claimed that he was appointed by the god. उन्होंने खुद कहा कि वो क्या है, भ-, भगवान के द्वारा पहुंचाए गए, भगवान ने उन्हें अपॉइंट किया है। क्यों अपॉइंट किया है, ठीक है, he came to save the people from Dikus. और उन्होंने ये बताया कि भगवान ने उन्हें Dikus से बचाने के लिए, उनकी जो लोग हैं, ठीक है, जो ट्राइब्स हैं, जैसे बिरसा मुंडा, तो ये मुंडा ट्राइब को बिलोंग करते थे, ठीक है। तो मुंडास जो है तो अपने ट्राइब्स को क्या करने के लिए, Dikus से बचाने के लिए। अब आपके मन में जो सब्र है वो टूटता जा रहा है कि सर Dikus क्या है बता दो। Dikus का सिंपल सा मी-, अ, मतलब होता है आउटसाइडर, ठीक है। तो जो भी बाहरी लोग हैं वो बाहरी लोग कौन हो सकते हैं? तो इंडिया के सेंस में देखोगे तो बाहरी कौन हो गए? ब्रिटिशर्स आए, British East India Company Britain से आ गए तैरते तैरते, अब वो क्या हो गए? बाहरी हुए हमारे लिए, ठीक है, आउटसाइडर है, तो उनसे बचाने के लिए। अब देखो मान लो ट्राइबल कम्युनिटी है, पूरा देश है, तो यहाँ पे एक छोटे से जंगल में रह रहे हैं सभी लोग, ठीक है। अब क्या होता है कि यहाँ से कुछ ट्रेडर्स वगैरह गए इनको लूटने के लिए, इनसे क्या प्रोडक्ट्स ले लिए, सारी चीजें कम पैसे दे दिए, तो ट्राइब्स के लिए तो ये ट्रेडर्स भी क्या हो जाएंगे? डीकूज हो जाएंगे, आउटसाइडर हो जाएंगे, तो उस सेंस में उन्हें भी डीकू कहा गया। तो ये डीकूज के अगेंस्ट में क्या करा इन्होंने, डीकूज के अगेंस्ट में जंग छेड़ी है, ठीक है। और बताया है कि ये जो बिरसा मुंडा है तो ये भगवान के द्वारा पहुंचाया गया, इनके पास में जादुई शक्तियां हैं, ये अब लोगों की मदद करेंगे अच्छे के लिए, ठीक है, और डीकूज से बचाएंगे, ठीक है। आ गया समझ में यहां तक। अब देखो क्या है, बिरसा मुंडा की अगर बात करें तो Birsa Munda was born in a family of Mundas, Munda tribe में पैदा हुए थे, और धीरे धीरे इनकी शक्तियों के कारण क्या होते हैं, इनकी फैन फॉलोइंग जो इनके जो फॉलोअर्स हैं, तो इस फॉलोअर्स इंक्लूडेड सांथालास एंड ओराइंस। अब आप बोलोगे, और छोटा नागपुर प्लेट्यू वाले रीजन में इनका जन्म हुआ था, मुंडास भी वहीं रहते हैं, आसपास में सांथाल सांथाल्स भी है और ओराइंस भी हैं। ये क्या चीज है, कंफ्यूजन अगर है तो देखो क्लियर कर देते हैं। हमारी कंट्री में बहुत सारे ट्राइबल ग्रुप है, अलग अलग जगह ट्राइबल ग्रुप है बहुत सारे, जैसे भील है कहीं पे, कहीं पे गोंड्स हैं, ठीक है, सांथाल्स हैं, तो मुंडाज हैं, तो ये सारे जो ट्राइबल ग्रुप्स हैं, ये अभी जिनकी बात कर रहे हैं मुंडास की, सांथाल्स की, ओराइंस की, तो ये सब इस रीजन में रहते हैं, ठीक है। तो झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, ये वाला जो एरिया है, तो यहाँ पे सब सारे ट्राइब्स रहते थे, ठीक है। अब इनके सारे फॉलोवर्स यहाँ पे, तो जैसे अगर आप देखोगे तो ये मुंडा ट्राइब के कुछ लोग हैं मेंबर, ये सांथाल ट्राइब के कुछ लोग हैं, ठीक है। तो उस तरह से आ, सारे ट्राइब्स थे। फाइन, आगे देखो क्या है। अब क्या होता है कि they were unhappy with the changes. अब प्रॉब्लम क्या थी कि ठीक है, अच्छी एक ट्राइबल सोसाइटी चल रही है, लेकिन ये ट्राइबल सोसाइटी में जो लोग थे, ठीक है, जो ट्राइब्स थे, तो they were unhappy with the changes which somewhere और the other they all were suffering, ठीक है। कैसे चेंजेस हो रहे थे, तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के आ जाने से कहीं ना कहीं फॉरेस्ट लॉज में बदलाव आ गए, ठीक है। फॉरेस्ट लॉज में बदलाव आ गए तो पहले जिस आजादी के साथ लोग घूम सकते थे, अब उस पर रिस्ट्रिक्शंस लगाने लगे। उनका जो रहने का तरीका था, जिस तरह से वो नेचर वर्शिप करते थे, उनका जो फार्मिंग का तरीका था, स्लैश एंड बर्न पढ़ा था, तो सारा सब कुछ पढ़ के आया सेवंथ क्लास में और ये इन सारी छोटी क्लासेस में, तो आ, वो सा, वो सारी चीजों पर क्या कर दिया गया, एक तरह से बैन लगा दिया गया, दिक्कतें होने लगी। तो ट्राइब्स को ऐसा लगा कि उनकी लाइफ में बहुत ज्यादा इंटरफेरेंस हो रही है, and they were unhappy with all those changes. और उसके चलते क्या है, और ये सारे चेंजेस का कारण कौन था, ब्रिटिश रूल था, ठीक है, ब्रिटिश रूल था। क्यों था, अब आप सोच रहे होंगे अरे सर कहना क्या चाहते हो, ठीक है, बड़ा घुमा फिरा दिया ना, तो देखो उसको सिंपल करते हैं थोड़ा सा कि ब्रिटिश रूल क्या है। ऐसे क्या होता है, एक गेम होता था ना, जैसे उसमें बहुत सारे पजल्स बना दिए जाते हैं कि अब आपको ये रास्ता है पूरा, यहाँ पे दूध रखा है और यहाँ पे बिल्ली पहुंचाना इस तरह से, तो आप अगर क्या करोगे, आप बिल्ली को लेके आओगे तो गलत गलत रास्ते में जाओगे। क्या करना रहता था, आप उसमें वो जो दूध जहां पे रखा है वहां से अगर निकलोगे तो आप सही रास्ते पे पहुंच जाते थे, ऐसा होता था ना, उसको उल्टा स्टार्ट किया जाता था। तो वैसे मैं कहानी आपको एक बार उल्टी बताता हूं तब आपको और क्लियर हो जाएगी चीजें कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी आई तो उन्होंने क्या किया, बहुत सारे मॉडिफिकेशंस ले आए, चेंजेस ले आए। अब वो जो चेंजेस लाए तो वो चेंजेस ब्रिटिश रूल के अंडर में आए, और उस ब्रिटिश रूल के अंदर में जो चेंज आए तो वो चेंज का इंपैक्ट किसके ऊपर हुआ था, ये सारी ट्राइबल कम्युनिटीज के ऊपर। और ये सारी जो ट्राइबल कम्युनिटीज थी तो ये खुश नहीं थी, इस कारण से क्या होने लगा, उनके अंदर रिजेंटमेंट भरा हुआ था, गुस्सा भरा हुआ था कि ब्रिटिश रूल खराब है, Dikus आर बैड, ठीक है। और उस ऐसी सिचुएशन में मतलब मान लो अगर आप क्या है, आप निराश है, परेशान है, हताश है, और तब आपको एक स्टेबल लीडरशिप मिल जाती है, तब कॉन्फिडेंस जिस लेवल पे होता है ना वो लेवल सबसे बढ़िया होता है कॉन्फिडेंस का, ठीक है। तो उस तरह से क्या होता है कि बिरसा मुंडा ने उस समय पे लोगों को राह दिखाई, तो बिरसा मुंडा की पॉपुलैरिटी तो फिर वाह भाई वाह, ठीक है। तो ये पूरी कहानी थी किस बारे में, ट्राइब्स के बारे में। तो अभी चैप्टर का ये वाले पार्ट का इंट्रोडक्शन दिया है बस मैंने, Tribals. अब सवाल ये आता तो चैप्टर है किस बारे में, चलिए वो बताते हैं what we are going to study in this chapter, ठीक। ये एक बेसिक इंट्रोडक्शन जो स्टार्टिंग में आपकी बुक में दिया वो बताया मैंने। तो what we are going to study in this chapter, how did tribal groups live, ठीक है। तो ट्राइबल ग्रुप्स कैसे रहते थे, अगर ट्राइबल ग्रुप्स को आ, मतलब हमें समझना है तो वो पहले ये देखना होगा कि वो क्या करते हैं, किस तरह से रहते हैं, सारी चीजें। तो हम एक एक टॉपिक में देखेंगे। देवर जुम कल्टीवेटर्स, ये क्या होता है, they were hunter gatherers, animal herders, settled cultivators, ये चारों टॉपिक एक एक करके हम समझेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद में क्या है कि जब कॉलोनियल रूल आ जाता है, अभी हमने देखा ब्रिटिश रूल आ जाता है, उसके बाद में चेंज आते हैं ना, तो जो ब्रिटिश रूल था तो how did the British rule affected, colonial rule affected the tribal lives, tribal की Tribals के जीवन पे क्या इंपैक्ट हुआ उस चीज का, उसे पढ़ेंगे, समझेंगे। आगे देखेंगे what happened to the tribal chiefs, ठीक है। अब देखो ये कॉलोनियल रूल आने के बाद में क्या होता है कि ट्राइब्स में भी बहुत सारे अलग अलग ग्रुप्स थे, अलग अलग ग्रुप्स को अलग अलग डायमेंशन पे सफर करना पड़ा। तो ट्राइबल चीफ्स की पोजीशन पे क्या इंपैक्ट हुआ, डिक्रीज हो गई पोजीशन के, ट्राइबल चीफ को और ऊपर बना दिया, ठीक है। फिर क्या होता है, what happened to the shifting cultivators, तो शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स यहां समझेंगे हम। फिर देखेंगे कि शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स के ऊपर क्या इंपैक्ट हुआ जब कॉलोनियल रूल आ गया, ठीक है। फॉरेस्ट लॉज जो अलग अलग लाए थे तो उनके क्या इंपैक्ट रहे। उसके बाद में प्रॉब्लम विद द ट्रेड, अब ट्रेड भी करते थे ट्राइब्स, जी हाँ, कैसे ट्रेड करते थे वो भी मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे, ठीक है। तो वो जो ट्रेड पहले कर पा रहे थे क्या आज भी उसी ढंग से कर पा रहे थे, कब, जब कॉलोनियल रूल आया। फिर उसके बाद में हम देखेंगे सर्च फॉर वर्क, ये भी देखेंगे हम कि किस तरह से उनको अपने घरों से बाहर निकल के दूसरे नए नए काम ढूंढने पड़े। अब नए काम में ऐसा नहीं कि उनको सॉफ्टवेयर इंजीनियर बना दिया किसी ने बैठा के, नए कामों में उनको क्या है, कहीं कंस्ट्रक्शन साइट पे काम करना पड़ रहा है, ठीक है, कहीं पे बहुत मेहनत का काम करना पड़ रहा है, अपने जंगलों को अपने घर को छोड़ के जाना पड़ा ट्राइब्स को। ये सब कैसे हुआ, क्या हुआ, वो सारा सब कुछ। और उसके बाद में फिर से एक बार आएंगे बिरसा मुंडा की कहानी पे। अभी जो मैंने आपको इंट्रो दिया है ना, तो वो ट्रेलर था, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त, तो पूरी पिक्चर देखेंगे हम अ क्लोजर लुक बिरसा मुंडा में। एंड अल्टीमेटली सबका फेवरेट एनसीईआरटी सोल्यूशन, तो जितने भी क्वेश्चंस हैं एनसीईआरटी के, उसके सारे आंसर्स हम डिस्कस करेंगे। So this is all about the chapter. Chapter में क्या क्या है वो मैंने आपको बताया। आई होप चीजें समझ में आई है। Next Video लेक्चर से स्टार्ट करेंगे how did tribal groups live, उसमें जुम कल्टीवेटर्स पढ़ेंगे। जुम कल्टीवेशन क्या है वो सारी चीजें मैं आपको Next Video लेक्चर में बताने वाला हूं। I hope यहां तक चीजें समझ में आई हैं। किसी भी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे समवेयर जुम कल्टीवेटर्स। थोड़ा सा इनकम्प्लीट सा टॉपिक लग रहा है, मतलब टॉपिक सेल्फ एक्सप्लेनेटरी नहीं है कि क्या बताना चाह रहे हैं। चलो मैं इसीलिए तो हूं, आपको सब कुछ सिंप्लीफाई करके दूंगा, ठीक है। देखिए अभी मैंने आपको पिछले वीडियो में एक बेसिक इंट्रोडक्शन बताया कि जो हमारा चैप्टर है कौन सा, tribals, Dikus and the vision of golden age. इस चैप्टर के, इस चैप्टर में है क्या क्या चीजें, ठीक है। तो अब हमें जब ट्राइबल सोसाइटी को समझना है तो सबसे पहले ये समझना होगा कि tribals करते क्या थे, ठीक है, कैसे रहते थे। तो अब हमारा ये जो टॉपिक है समवेयर जुम कल्टीवेटर्स, तो I hope अब रिलेट कर पाओगे। तो ट्राइब्स क्या करते थे, कैसे रहते थे, तो some tribes were jhum cultivators. चलो ये तो समझ में आ गया कि कुछ जुम कल्टीवेटर्स थे। अब लेकिन डाउट ये कि जुम कल्टीवेटर, कल्टीवेटर्स कौन होते हैं, जुम कल्टीवेशन क्या होता है, आया डाउट, ठीक है, चलो उसको सॉल्व करते हैं। देखिए तो some tribal groups practised jhum cultivation या फिर शिफ्टिंग कल्टीवेशन। तो अब आप बोलोगे सर घुमाओ मत, सीधे सीधे बता दो, तो हाँ सीधे सीधे बताते हैं, रुको। देखो जुम कल्टीवेशन एक तरह की क्या होती है, खेती होती है जिसे शिफ्टिंग कल्टीवेशन भी कहा जाता है। तो कुछ ट्राइब्स जो थे, कुछ ट्राइब्स किस तरह से रहते थे, शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स की तरह रहते थे। वो एक ऐसी तरह की खेती परफॉर्म करते थे, एक ऐसा टाइप ऑफ फार्म सिस्टम था उनका, या फिर कह सकते हैं एक पूरा कल्चर ऐसा डेवलप करके रखा था जहां पे वो जैसे इसे शिफ्टिंग कल्टीवेशन कहा जाता है, तो वो शिफ्ट करते रहते थे अपनी कल्टी, कल्टीवेशन वाला जो एरिया उसे शिफ्ट करते रहते थे। सिंप्लीफाई करके देते हैं आपको, ये देखो तो cultivators cut the tree top, ठीक है, यहां देखिए तो इस तरह से ट्री टॉप जो होते थे, पेड़ के ऊपर का सब हिस्से क्या कर दिए जाते थे, काट दिए जाते थे। Cultivators cut the tree top, ठीक है। तो ये जो ट्राइब्स होते थे, जो शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स होते थे, तो सबसे पहले पेड़ों को ऊपर से काट देते थे, पेड़ों की कटाई की जाती थी। क्यों काटते थे, सवाल ये, तो so that the sunlight reaches the ground. ऊपर से पेड़ काट दिए, जैसे कैनोपी जो रहती है ना, कैनोपी आपने ज्योग्राफी में मैंने आपको पढ़ाया है, तो वो कैनोपी क्या करती है, कैनोपी समझाता हूं। जैसे ये पेड़ है, ठीक है, ये यहाँ एक पेड़ है, तो यहाँ एक पेड़ है, यहाँ पे फिर एक पेड़ है, तो वो पेड़ ने क्या किया है कि नीचे जो ग्राउंड एरिया है, तो यहाँ पे तो अब वो क्या है, सनलाइट आने नहीं दे रही ना, ऊपर से पूरा क्या है, ऊपर से कैनोपी बनी हुई है। अब क्या किया जाता है, मान लो पेड़ों को ऊपर से काट दिया जाता है, काट दिए ऊपर से पेड़ सारे, अब पेड़ों को ऊपर से काट दिया जाएगा तो अब क्या होगा कि सनलाइट जो है तो डायरेक्ट नीचे ग्राउंड तक आ पाएगी, ठीक है, सनलाइट ग्राउंड तक आ पाएगी, तो ग्राउंड को जब सनलाइट मिलेगी तभी वहां पे कोई और दूसरी क्रॉप ग्रो कर सकते हो ना। तो ऐसे पेड़ काटे जाते थे। उसके बाद में दे बर्न दी वेजिटेशन, और पेड़ काटने के बाद में जो कचरा था तो कौन लेके जाएगा, तो उन्होंने सब जला दो यहीं पे। तो वो जो जंगल काटते थे उस जंगल में आग लगा दी जाती थी, ठीक है।
आग लगाने के बाद में क्या किया जाता था, जो राख निकलती थी, जो ऐश निकलती थी ना, तो दे स्प्रेड दी ऐश, ठीक है, उस राख को फैला दिया जाता था पूरी मिट्टी पे, मिट्टी पे ही रहेगी तो उसको अच्छी तरह से फैला दिया जाता था, मिट्टी के साथ में मिला दिया जाता था, ये सारा काम किया जाता था, ठीक है। Now soil is prepared for cultivation, तो मिट्टी मिलाना, सॉइल को रेडी करना, ये सारा काम। देखो यहाँ पे ना एक पैसे का वो क्या लेने गए, खाद लेने गए, ना एक पैसे का बीज लेने गए वो, ठीक है, सारा काम क्या किया जा रहा है नेचुरली। तो cultivators cut the tree top, they burn the vegetation, they spread the ash, राख फैलाई उन्होंने, and soil is prepared for cultivation, और सॉइल तैयार कर ली उन्होंने खेती करने के लिए कि चलो अब खेती करना है, सॉइल तैयार कर ली। फिर जब बारिश हो जाती है तो बारिश होने के बाद में seeds are broadcasted, seeds are broadcasted मतलब क्या, देखो कितना अच्छा वर्ड लग रहा है ब्रॉडकास्टेड, मतलब दे सो दी सीड्स, बीज लगा दिए जाते हैं। और जब बीज लगा दिए हैं तो उससे क्या होगा, बीज लगाने के बाद में वो फसल ग्रो हो जाएगी वहां पे। तो ये पूरी कहानी होती है। आया समझ में एक बार फिर से, कल्टीवेटर्स ट्री टॉप वगैरह सब कुछ काटते हैं, वो वेजिटेशन पूरा जलाते हैं, वेजिटेशन जलाने के बाद में राख को मिलाते हैं, सॉइल तैयार करते हैं। जब बारिश होती है तो उस बारिश में फिर क्या किया जाता है, बीजों को आ, सो कर दिया जाता है, they are seeds are being broadcasted. ये पूरी कहानी हो गई। अब देखो क्या है, ये सारा सब कुछ जो होता है, तो ये आपने बीज लगाया, फसल उगाई, फसल खा ली, चलो ठीक है, दूसरे साल भी यही कर लिया मान लो। लेकिन क्या होता है फिर कुछ समय के बाद में similar process is performed on another land. अब आपका मन में सवाल आएगा क्यों एक जगह पे मजा नहीं आया क्या, तो इसीलिए तो इसे शिफ्टिंग शिफ्टिंग कल्टीवेशन कहा जाता है, क्योंकि ये जो पूरी प्रोसेस है ये एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, खूब से खूब चार साल तक एक पैच ऑफ लैंड पे परफॉर्म की जाएगी। अब क्या करेंगे, वो बोलेंगे कि यार ये जमीन हो गई है पुरानी, पुरानी किस सेंस में, वाई का जवाब दे रहा हूं मैं, ठीक है, कि why the similar process is performed on another land after a specific period of time. तो अब उन्हें ऐसा लगता है कि यहां तो ये सॉइल ने फर्टिलिटी खो दी है पूरी, अब सॉइल ने जब फर्टिलिटी खो दी है तो let's move on to the another land, ठीक है। तो वो सॉइल, क्योंकि अब देखो ना इनके पास फर्टिलाइजर है ना कुछ है, तो वो दूसरी सॉइल पे चले जाते हैं ताकि ये सॉइल अपनी फर्टिलिटी रिगेन कर ले, और जो दूसरी सॉइल में जहां जंगल है वहां साफ करके वहां पे खेती करेंगे, तो सॉइल जब तक फर्टाइल रहेगी दो तीन साल वहां पे फसल खाएंगे, ठीक है। तो ये होता है। A field that had been cultivated once was left fallow for several year, और फिर उस फील्ड को कुछ सालों के लिए खाली छोड़ दिया जाता ताकि वो अपनी फर्टिलिटी को रिन्यू कर ले। तो यहाँ पे जैसे देखेंगे आप, अभी क्या फसल लगाई है इन्होंने, मक्के लगाए हैं यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे आ, क्या कह सकते हैं हम, मेज फार्मिंग हो रही है ये। अब ये काट दिया अभी सारा सब कुछ, एक दो साल खेती करेंगे, फिर इस इस प्लॉट को छोड़ेंगे, कहीं इधर बाजू में दूसरा जंगल देखेंगे उसे साफ करेंगे। तो इस तरह से क्या है, shifting cultivation, they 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 keep on shifting their agricultural land, तो इसे शिफ्टिंग कल्टीवेशन कहा जाता है। ये हो गया सारा सब कुछ, ठीक। अब देखो क्या है आगे, क्या चीज है, तो ये इस तरह की जो शिफ्टिंग कल्टीवेशन को परफॉर्म करेंगे, जो जुम कल्टीवेशन को परफॉर्म करेंगे। नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में शिफ्टिंग कल्टीवेशन को जुम कल्टीवेशन कहा जाता है। और आप अभी हायर क्लासेस में पढ़ोगे कि जुम कल्टीवेशन आपने एग्रीकल्चर चैप्टर में पढ़ा है जियोग्राफी में, आप ही की बुक में, ठीक है। तो ये जो जुम कल्टीवेशन है ना, इस जुम कल्टीवेशन को अलग अलग नामों से जाना जाता है। अलग अलग नामों से कैसे जाना जाता है? तो कोई जुम कल्टीवेशन को क्या कहता है, दैया, पेंदा, पोडू, ठीक है, बहुत सारे अलग अलग नाम होते हैं। जैसे हमारी कंट्री में स्टेट के बता रहा हूं, और ऐसे देशों में भी अलग अलग नाम होते हैं। कहीं पे मिल्पा कहा जाता है, कहीं पे रोका कहा जाता है, कहीं पे लडांग कहा जाता है, तो ऐसे बहुत सारे नाम होते हैं, ठीक है। और जो लोग परफॉर्म करते हैं शिफ्टिंग कल्टीवेशन को, उन्हें शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स कहा जाएगा, ठीक है। तो ये शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स कहलाते हैं। अब कहां परफॉर्म होता है? तो shifting cultivators are mainly found in the hilly and forested tracts of north east and central India. अब देखो दिखती बात है, राजस्थान में तो जाएंगे नहीं है। क्यों नहीं जाएंगे? क्योंकि राजस्थान में जंगल ही नहीं है, तो वहां पे जाके शिफ्टिंग कल्टीवेशन कैसे परफॉर्म करेंगे? तो जहां पे हिली और फॉरेस्टेड ट्रैक है, जहां पे बहुत ज्यादा पेड़ पौधे, तो वहां पे शिफ्टिंग कल्टीवेशन परफॉर्म किया जाता है। तो found in hilly and forested tracts of north east and central India. तो नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट जो है हमारा, ये नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट, यहाँ पे बहुत ज्यादा क्या है, जंगल वगैरह है, तो यहां परफॉर्म किया जाता है। North east and central India, और सेंट्रल इंडिया में तो यहाँ पे जैसे आप देखोगे मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ये जो जंगल है यहाँ पे इन एरियाज में, तो इन एरियाज में भी आपको ट्राइब्स मिल जाएंगे जो क्या करते हैं, शिफ्टिंग कल्टीवेशन को परफॉर्म करते हैं और शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स कहलाते हैं। फाइन। अब देखो क्या है, what is the main source of livelihood for them. तो अब इनके लिए क्या हो गया, हम क्या देख रहे हैं समवेयर शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स में, मैं आपको बता रहा हूं कि कैसे जीवन जीते थे, ठीक है। How did tribal groups live, ठीक है। तो ट्राइबल ग्रुप्स जो है वो कैसे जीवन जीते थे, तो एक तरीका हमने आपको बताया समवेयर जुम कल्टीवेटर्स। तो अब सवाल ये आता है कि यहां पे इनकी मेन सोर्स ऑफ लाइवलीहुड क्या हो गई जुम कल्टीवेटर्स के लिए, free movement and ability to use land and forest. इस चीज को ध्यान रखना क्योंकि आगे मैं एक बार और रिलेट कराऊंगा इसी चैप्टर में। तो ट्राइब, ये जो शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स हैं, शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स का जीवन पूरा इसी चीज पे चलता है कि उन्हें फ्रीली मूव करने दिया जाए, एक जगह से दूसरी जगह जाते रहने दो उन्हें, तो वो खेती करते रहेंगे, अपना अपना पेट भरते रहेंगे और आराम से जीवन जिएंगे, ठीक है। Free movement and the ability to use land and forest, उन्हें जमीन और जंगल यूज करने की आजादी रहना चाहिए, ठीक है। They must be in a position that they can use according to their wills and whims, उनके हिसाब से सारी चीजें कर सके, और ये चलता रहेगा तो वो उनकी लाइवलीहुड को आराम से चलाते रहेंगे। ये उनका सिंपल सा एक साधारण सा सीधा सा जीवन जीने का तरीका है। कोई मन में कलेश नहीं किसी से, कोई मतलब ऐसा नहीं कि हाँ हमें तो क्या करना है, एक मल्टी मिलियन डॉलर की कंपनी बनाना है, ये करना है, वो करना है, कुछ नहीं, उन्हें तो बेचारे जंगल में रहना है, बस सिंपल सी चीज। तो ये हमने देखा कि ट्राइबल कम्युनिटी जो थी, तो कुछ Tribals इस तरह से अपना जीवन जी रहे थे as a shifting shifting cultivator, ठीक है। ये सारा सब कुछ पढ़ा हमने इस वीडियो लेक्चर में। अब ये तो एक पार्ट हो गया, अब और देखेंगे कुछ हंटर गैदरर्स थे, ये लोग कौन होते हैं, मतलब कुछ तो जुम कल्टीवेटर्स थे, शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स थे, कुछ हंटर गैदरर्स थे, तो अब हम वो Next Video लेक्चर में समझने वाले हैं। आई होप यहां तक चीजें समझ में आई है। Next Video लेक्चर में हम नेक्स्ट टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे। किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.
Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे some were hunters and gatherers. ठीक है, टॉपिक तो रिलेट कर पाएंगे आप। पिछले वीडियो में हमने क्या बताया था आपको कि किस तरह से Tribals जो थे वो रहते थे, ठीक है, how did the tribal live. तो अब हमने यहाँ पे क्या देखना है, पिछले वीडियो में हमने आपको बताया कि कुछ जुम कल्टीवेटर्स थे, शिफ्टिंग कल्टीवेशन परफॉर्म करके अपना जीवन यापन कर रहे थे, जीवन जी रहे थे। अब कुछ ट्राइब्स क्या करते थे, some were hunters and gatherers. अब दोनों शब्द समझ लो, सारी चीजें समझ में आ जाएगी, फिर बाकी की कहानी बताऊंगा मैं, ठीक है। तो हंटर्स एंड गैदरर्स, हंटर में कौन होते हैं, तो जैसे अब आप इनको देखोगे, ठीक है, ये क्या करने जा रहे हैं, हंट करने जा रहे हैं, ठीक है, शिकार करने जा रहे थे। कुछ शिकारी होते थे, some were hunters and some were gatherers. तो गैदरर कौन होते हैं, तो अब जैसे देख रहे हो आप, ये जंगल में घूम रहे हैं, पिकनिक पे नहीं आए यहाँ पे, ठीक है। ये लोग क्यों जंगल में घूम रहे हैं, कुछ गैदर कर रहे हैं, कुछ इकट्ठा कर रहे हैं। इकट्ठा करके क्या करेंगे, उसे बेचेंगे, उसे कंज्यूम करेंगे, खाएंगे पिएंगे, पैसा कमाएंगे, ये सारी चीजें। तो ये खेती नहीं कर रहे हैं। शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स में हमने क्या देखा था, दे वर परफॉर्मिंग एग्रीकल्चर, ठीक है। शिफ्टिंग कल्टीवेशन मतलब एक तरह से वो शिफ्ट हो के एक जगह से दूसरी जगह पे जाते हैं, लेकिन खेती कर रहे थे और अपना पेट भर रहे थे। यहां पे कुछ ट्राइब्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, हंटर गैदरर होते हैं, समवेयर हंटर्स एंड गैदरर्स। अब हंटर गैदरर्स समझो तो tribal groups lived by hunting animal and gathering forest produce. Hunt किसको करेंगे, एनिमल्स को। तो जो जंगल में मिल गया, हिरण मिल गया, हिरण को हंट कर लेंगे, शेर को हंट करेंगे, शेर उनको हंट कर जाएगा, ठीक है। तो उस तरह से जो जानवर ऐसा रहता था जिसे हंट किया जा सकता है उसे हंट करते थे। And some gathered forest produce. Forest produce में क्या हो गया, तो फॉरेस्ट प्रोड्यूस में बहुत सारी चीजें, जैसे हनी कलेक्ट कर लेना, कुछ फॉरेस्ट फ्लावर्स कलेक्ट कर लेना, कुछ फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स में फॉरेस्ट से जैसे वुड वगैरह। अब सैंडलवुड जो होता है, सैंडलवुड समझते हैं, चंदन, तो वो बहुत महंगा बिकता है। तो ये हंटर गैदरर्स जो रहते हैं, जो ट्राइब जंगलों में रह रहे हैं कि उन्हें जंगल में सैंडलवुड मिल गया तो वो बेच देते थे, तो उससे पैसा मिल जाता था। तो ये सारा काम करते थे हंटर गैदरर्स, ठीक है। तो अब देखो, collective hunts by the Kondhs of Orissa. अब यहाँ पे वही बताया गया है, तो हंटर गैदरर्स में जैसे यहाँ पे कोंड्स, कोंड्स कौन है, देखो कोंड्स और एक गोंड्स होते हैं। गोंड, गोंड ट्राइब जो होते हैं तो वो मध्य प्रदेश में, सेंट्रल इंडिया में पाए जाते हैं, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ में। और कोंड ट्राइब, ट्राइब जो है तो उड़ीसा में, ठीक है, ये कोंड ट्राइब है। तो कोंड्स ऑफ ओडिशा, ये लोग क्या करते हैं, हंटिंग करते थे, हंटिंग कलेक्टिव हंट ऑर्गेनाइज करते हैं, कलेक्टिव हंट ऑर्गेनाइज करते हैं। मान लो फिर उन्हें जिस भी, आ, जिस, जिस भी एनिमल को हंट किया है तो उसका मीट जो है डिस्ट्रीब्यूट कर लिया जाता था। अब फिर मतलब एक तरह से ऐसा रहता था ना कि जिन जिन लोगों ने हंट किया था उन लोगों के बीच में मीट को डिस्ट्रीब्यूट कर लिया गया, ये होता था। उसके बाद में और क्या करते हैं hunter gatherers, they, they eat fruits and roots, extract oil from sal and mahua. Mahua क्या चीज है ये समझो। तो अभी जैसे आपने देखा होगा जो कोविड पेंडेमिक के टाइम पे बहुत सारे सैनिटाइजर्स वगैरह बने, तो वो भी महुआ से बनने लगे थे। और उसके बाद में महुआ जो रहता है तो ये एक तरह का पेड़ होता है, इसमें फ्लावर्स लगते हैं, इन फ्लावर्स पकने के बाद में ऑयल निकलता है, तो सब्जी वेजिटेबल वगैरह बनाने के लिए ऑयल यूज किया जाता है। उसके अलावा फिर इससे लिकर वगैरह शराबें भी बनती है, तो ये तरह तरह के यूज रहते हैं महुआ के, ठीक है। उसके बाद में और क्या होता है देखो, तो they use shrubs and herbs for medicinal purposes. अब देखो जो गैदरर्स है ना, तो वो लोग क्या करते हैं, फॉरेस्ट में से क्या कलेक्ट करेंगे, तो कोई जड़ी बूटी लिया है, उन जड़ी बूटियों को क्या करेंगे, उन जड़ी बूटियों को बेचेंगे। कहाँ बेचेंगे, मार्केट में बेचेंगे, लोगों को देंगे, ठीक है। मार्केट में आप खुद जाएंगे क्या, तो उसके पीछे एक पूरी चेन है, अभी वो समझाऊंगा मैं आपको। तो इस तरह से वो श्रब्स, हर्ब्स, मेडिसिनल पर्पसेस के लिए जो जड़ी बूटियां वगैरह निकालते थे वो कलेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद में क्या है, dependence of local weaver, weavers and leather workers on tribes, ठीक है। तो अब यहां पे ये चीज समझना कि ये ट्राइबल ग्रुप्स थे ना, तो इन ट्राइबल ग्रुप्स के ऊपर किसकी डिपेंडेंस होती थी, तो जो जितने भी, जैसे मान लो ये उड़ीसा है, एक एग्जांपल ले रहे हैं हम, तो अब यहाँ पे जंगलों में ट्राइब्स रह रहे हैं। अब ट्राइब्स रह रहे हैं तो या आसपास के जितने भी वीवर्स थे, वीवर्स के बाद में क्या लेदर वर्कर्स है जो, तो ये वीवर्स और लेदर वर्कर्स ट्राइब्स के ऊपर डिपेंडेंट होते थे। क्यों? क्योंकि ट्राइब्स इन्हें क्या करते थे, कुसुम और पलास के जो फूल होते हैं, तो कुसुम और पलास के फूल सप्लाई देते थे, ठीक है। अब कुसुम और पलास के फूल कहां मिलेंगे, जंगलों में। तो जंगलों में से ट्राइब्स सारे फूल कलेक्ट करते थे और फूल कलेक्ट करने के बाद में वो ये लोकल वीवर्स और लेदर वर्कर जो होते थे इन्हें फूल दे देते थे, सारे फ्लावर्स दे देते थे। अब आप बोल रहे हो, सोच रहे होंगे कि फूल का क्या करेंगे, ठीक है, तो वो बताता हूं मैं आपको। तो ये जैसे कुसुम हो गया, पलाश हो गया, तो these flowers are used to give colour to the product, ठीक है, इनसे कलर बनाए जाते हैं। जो आप देखोगे कि होली के टाइम पे ऐसे लिखा रहता है ना, hundred percent natural colour, natural गुलाल, तो वो इस तरह से बनाया जाता है। पलाश ट्री जो होते हैं तो पलाश के जो फूल रहते हैं इससे कलर निकलता है। एक्सपेरिमेंट करके देखना, कभी आपको घर के पास में कहीं पलाश का पेड़ मिले तो उसे उबलते हुए पानी में डाल देना, पूरा पानी ऑरेंज हो जाएगा, फिर उससे होली खेल लेना, ठीक है। और तो लेदर वर्कर्स जो होते हैं तो वो भी क्या है, टैनिंग जब करते हैं, टैनरीज जो होती है, तो वहां पे लेदर को इसके पानी से धो देते हैं, एकदम साफ कर देते हैं। इन सारे पर्पसेस के लिए कुसुम फ्लावर्स, पलाश ट्री के फ्लावर्स, ये सारी चीजें यूज की जाती थी, ठीक है। अब ये हो गया कि इस तरह से हंटर गैदरर्स जीते थे। और आगे क्या है देखो, तो व्हाट अबाउट ग्रेन्स। अब सवाल ये आता है कि हमने शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स को अभी देखा, तो शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स तो क्या करेंगे कि अपनी ग्रेन्स खुद ग्रो कर लेंगे, पेट भर लेंगे, लेकिन अब ये पलाश का फूल खा के तो जिंदा नहीं रहेंगे ना, इन्हें खाने के लिए ग्रेन्स कहां से मिलते थे, ठीक है, वीट और राइस कहां से आता था जो हंटर गैदरर्स थे उनके लिए, ठीक। तो अब समझो, दे एक्सचेंज फूड गैदरर्स। अब ये चीज मैंने आपको बताया कि गैदरर्स हैं, वो गैदरर्स हैं तो उन्होंने मान लो पलाश के फूल इकट्ठे किए, तो वो किसी भी वीवर को जाके जब फूल देंगे तो ऐसा थोड़ी ना कि वीवर बोल देगा थैंक यू वेरी मच और जाओ। वीवर उनको बदले में क्या देगा, पैसे देगा, ठीक है, पैसे देगा। या फिर ऐसा हो सकता है कि वो बोल देंगे हम आपको फूल ला के देंगे, आप हमें क्या दे देना, ग्रेन्स दे देना। तो exchange of commodities, barter system चलता है। या फिर उसके बाद में वो पैसा ले लेते थे, पैसा लेके क्या करते थे, फिर, मतलब पलाश का फूल दे दिया, आपसे पैसे ले लिया, और फिर उस पैसे का क्या करेंगे, उस पैसे से वो कुछ भी खरीद लेंगे, उनको जो भी ग्रेन्स खाना होगा, गेहूं खाना है गेहूं खाएं, वीट खाना है वीट खाएं, ठीक है।
अब आगे और देखो क्या है, उसके बाद में tribes exchange goods getting what they needed in return for their valuable forest produce. ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। तो वो गुड्स ले लेते थे और मतलब एक्सचेंज वाली जो पूरी चीज खैर मैंने आपको अभी समझा दिया। तो tribes exchange goods getting what they needed in turn in return for their valuable forest produce. अब यहाँ पे एक शब्द लिखा वैल्यूएबल फॉरेस्ट प्रोड्यूस, तो ये समझना, जैसे फॉरेस्ट प्रोड्यूस में क्या हो गया, ट्राइब्स कलेक्टिंग हनी। अब हनी कलेक्शन आप देख रहे हो अगर इस इमेज में, तो ये किसी स्टंटमैन से कम नहीं है, पहाड़ों पे चढ़ना और ये जो बहुत बड़े बड़े क्या होते हैं हनी कॉम्ब होते हैं, तो उसमें से हनी निकाल के लाना, शहद निकाल के लाना, मधुमक्खियों के छत्ते के बीच में जाना, तो इस तरह से वैल्यूएबल फॉरेस्ट प्रोड्यूस होता है, ठीक है। और अच्छा एक जो प्योर हनी रहेगा तो वो आपको दिखती बात है कि मिलना रेयर होता है, तो ऐसे प्रोडक्ट्स ला के देते हैं और इन प्रोडक्ट्स के बदले में वो आपसे क्या लेंगे, इन प्रोडक्ट्स के बदले में आपसे वो पैसा ले लेंगे या फिर उन्हें जो भी गुड्स चाहिए रहेंगे। तो getting what they needed in return of their valuable forest produce, ठीक है। They do have small amount of earning. अब उनके पास में कुछ पैसा भी होता था, स्मॉल अमाउंट में सेविंग्स भी होती थी उनकी। अब आप बोलोगे सेविंग्स कहां से आ जाती थी, पैसे कैसे आ जाते थे, तो वो बताता हूं, ठीक है। At times they did odd jobs in villages carrying loads और building roads while some other laboured in fields of peasants and farmers. तो ये सारा काम तो करे, मान लो उन्होंने हंटिंग करके एक हिरण को मार लिया, पेट तो भर लिया, अब वो पेट भर लिया लेकिन उस पेट को ढकने के लिए, तन को ढकने के लिए कपड़े भी तो पहनना होंगे। अब कपड़े तो किसी और को हंट करके छुड़ाएंगे नहीं उससे, तो क्या करते हैं पैसे कमाने के लिए, ठीक है, they do have small amount of earning. तो थोड़ा बहुत पैसा कहां से आता है, तो वो ऑड जॉब्स परफॉर्म करते हैं। जैसे गांव में जाएंगे, कुछ वजन उठाने का काम है तो बोलते हैं हम यही कर सकते हैं, ऐसा थोड़ी ना है कि आप उनसे बोलोगे कि भैया तुम सॉफ्टवेयर बना दो हमारे लिए, तो वो इस तरह का काम कर पाएंगे। फिर उसके बाद में बिल्डिंग रोड्स, कहीं पे कंस्ट्रक्शन चल रहा है तो वहां पे काम कर लेंगे। तो ये सारे काम किए जाते थे ट्राइब्स के द्वारा। अब पोजीशन ऑफ बैगा ट्राइब्स ये समझो, तो ये जो पोजीशन है बैगा ट्राइब्स की, ठीक, बैगा ट्राइब्स कौन से हैं, तो ये एक ट्राइबल कम्युनिटी ओडिशा के आसपास की। अब ये ट्राइबल कम्युनिटी का ऐसा कहना था कि हम ट्राइब्स हैं और हमारा ये काम नहीं है कि हम क्या करें, हम आ, किसी के अंडर में लेबर की तरह काम करें, ठीक है। अब यहां पे देखो पैसा कमाने के लिए थे laboured in fields of peasants and farmers, लेकिन बैगा ट्राइब्स का बोलना था कि हम क्या है, हम तो जंगल में रहने वाले, जंगल में रहेंगे और किसी के गुलाम नहीं जो किसी के अंडर में रह के काम करेंगे, ठीक है। तो उस तरह से क्या करते हैं बैगा ट्राइब्स जो है तो वो इंडिपेंडेंट रहना पसंद करते हैं, किसी के अंडर में लेबर करना पसंद नहीं करते हैं। तो ऐसे अलग अलग ट्राइबल कम्युनिटी के अलग अलग पॉइंट ऑफ व्यू है, उसमें आपको ज्यादा सोचना नहीं है, ठीक। बैगा ट्राइब का ये मानना था। लेकिन हम जो ब्रॉड कैटेगरी पढ़ रहे हैं तो हंटर गैदरर्स का काम क्या होता है, वो फॉरेस्ट डिपेंडेंट होते हैं पूरी तरह से, शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स से अलग होते हैं। फिर आगे देखो क्या है, अभी जो ट्राइबल ग्रुप्स है ना, तो they required to buy and sell, ये एक बड़ी दिक्कत होती थी। अब क्या होता है कि ट्राइबल ग्रुप्स पहले जो बहुत पहले थे तो उन्हें कोई फर्क भी नहीं पड़ता था, कुछ खरीदना भी नहीं है और कुछ बेचना भी नहीं है, पत्ते लगा लेते थे, ठीक है, पत्तों के कपड़े पहन लिए घूम रहे हैं। लेकिन अब क्या होता है, जैसे सोसाइटी थोड़ी सी एडवांस हो गई है तो ट्राइब्स आज भी रहे तो जंगल में रहे, लेकिन उनकी डिपेंडेंस बढ़ गई किसके ऊपर, उनकी डिपेंडेंस बढ़ गई एक तरह से। आ, हम कहें तो जो मेन स्ट्रीम सोसाइटी के लोग हैं उन्हें क्लोथ्स चाहिए रहेंगे, उन्हें दूसरे प्रोडक्ट्स, उन्हें लाइट चाहिए रहेगा, सारी चीजें चाहिए रहेगी। तो ये ट्राइबल ग्रुप जो है तो they were required to buy and sell, ठीक है। अब जब बाय एंड सेल करना है तो उसके लिए ट्रेड होगा, गुड्स इधर से उधर एक्सचेंज करना होंगे। अब जब ट्रेड होगा तो ट्रेड में बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी। अब आप बोलोगे ट्रेड में किस तरह की प्रॉब्लम हो सकती है, चलिए समझाता हूं। देखिए ट्रेड में क्या प्रॉब्लम होती थी, तो अब जब ट्रेड होना है तो उसमें क्या होगा, this led to their dependence on traders and money lenders. पहली बात तो क्या है, लैक ऑफ अवेयरनेस। ट्राइब्स हैं, जंगलों में रहे, उन्हें नहीं पता कि कैसे कितना पैसा क्या वैल्यू होता है, किस चीज की कितने अमाउंट मिल सकते हैं, ये सारी चीजें। तो they led to their dependence on traders and money lenders. अब वो क्या होता है, ट्रेड के चक्कर में ट्रेडर्स के ऊपर डिपेंडेंट हो गए। मान लो उन्हें अगर पैसे की जरूरत है तो किसी मनी लेंडर के ऊपर डिपेंडेंट हो गए, वो मनी लेंडर से क्या कर लेंगे, उधार ले लेंगे पैसे। अब देखो ये जो ट्रेडर होते थे तो उनका एक्सप्लॉइटेशन करते थे दोनों, ट्रेडर्स भी और मनी लेंडर्स भी। जो पैसा कर्ज देगा ना, वो कर्ज देने वाला मनी लेंडर भी उस ट्राइब्स का एक्सप्लॉइट कर, ट्राइब्स को एक्सप्लॉइट करेगा और ये ट्रेडर्स भी ट्राइब्स को एक्सप्लॉइट करेंगे। कैसे? तो ट्रेडर्स जो हैं, तो traders sold goods at high price. Traders बहुत हाई प्राइस पे गुड्स को बेचते थे। हाई प्राइस पे क्या होता है कि अब कोई ट्राइब गया, ट्राइब ने बोला कि मुझे शर्ट चाहिए, तो अब उन्हें नहीं पता है ट्रेडर्स को, ट्राइब्स को कि शर्ट की क्या एक्चुअल कॉस्ट हो सकती है, वो उसे महंगा बेच देते थे। तो traders sold goods at high price. फिर उसके बाद में मनी लैंडर्स जो थे, तो ये मनी लैंडर्स क्या करते हैं, दे एडवांस, ठीक है, advances loans but charge a very high interest rate. तो मान लो मैं एक ट्राइब हूं, मैं उधार लेने गया किसी मनी लेंडर के पास में, मनी लेंडर ने मुझे उधार तो दे दिया लेकिन बोल दिया कि इतना पैसा लगेगा भैया उधार लेने का, और मैं जीवन भर फिर उस उधार में फंस गया, ठीक है। क्यों? क्योंकि they are charging very high interest rate. आया समझ में? So this this all were the tricks which we, uh, which were being played on the tribes during the trade. जब ट्रेड हो रहा है किसी भी तरह का या फिर उन्हें जब लोन दिया जा रहा है, तो these tricks were played with the tribes, tribal communities, ठीक। अब क्या होता है देखो, तो धीरे धीरे समझ तो उन्हें भी आ रहा था ट्राइब्स को कि यार हमारा क्या हो रहा है, हमारा एक्सप्लॉइटेशन हो रहा, we are we are getting into the debt and poverty, हम कर्ज में डूबते जा रहे हैं, गरीबी में फंसते जा रहे हैं। तो इसी के चलते क्या होता था, they came to see the money lender and trader as evil outsiders and the cause of their miseries, ठीक है। तो अब क्या होने लगा कि अब ट्राइब्स को समझ में आने लगा कि ये जो ट्रेडर्स हैं, ये मनी लेंडर्स जो है, जो बाहर से आए हैं, जो भी लोग, ठीक है, हमारे प्रोडक्ट्स ले जाते हैं, हमें कम पैसा देके चले जाते हैं, ठीक है, हम कुछ लेने जाए तो हमसे बहुत ज्यादा पैसा चार्ज करते हैं, हम उधार मांगे तो हमसे बहुत ज्यादा, मतलब हमें पूरी तरह से एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। तो इन सारे कारणों से जो ट्रेडर्स थे, ठीक है, जो ट्राइब्स थे, तो ट्राइब्स क्या करने लगे, इन सारे लोगों को इविल आउटसाइडर्स की तरह देखने लगे and the cause for their miseries, ठीक है। तो जितनी भी हमारी परेशानी है, ट्राइब्स ने बोला कि जितनी भी हमारी परेशानी है, उन सारी परेशानियों का कारण ये बाहर वाले लोग हैं, ठीक है। So this was all about Some were hunters and gatherers, जो हंटर गैदरर्स थे वो किस तरह से जीते थे। दो टॉपिक समझ में आए आपको। तो हमने क्या क्या पढ़ा, हमने ये देखा कि हाँ कुछ ट्राइब्स क्या होते थे, शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स होते थे। दूसरे तरह के जो ट्राइब्स हैं वो क्या करते हैं, वो हंटर्स एंड गैदरर्स होते हैं। अभी यहाँ पे कहानी खत्म नहीं हुई है, और भी बहुत सारी चीजें। तो अब कुछ ट्राइब्स क्या करते हैं, कुछ ट्राइब्स आर एनिमल रियरर्स, ठीक है, कुछ जानवरों को पालते हैं। तो ये जानवरों को कैसे पालते होंगे, तो यही तो हम Next Video में पढ़ने वाले हैं। जी हाँ, Next Video लेक्चर में हम आपको क्या बताएंगे, Next Video लेक्चर में जो नेक्स्ट टॉपिक है आपका हम उसे डिस्कस करने वाले हैं। I hope यहां तक चीजें समझ में आई है। किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे सम हर्डेड एनिमल्स। किस बारे में, चलिए टॉपिक से कनेक्ट करते हैं। हम पिछले वीडियो तक क्या पढ़ चुके हैं कि जो ट्राइबल कम्युनिटीज हैं वो जी रही है अपना जीवन, ठीक है। अब अपना जीवन जी रही तो सब अलग अलग तरह से, अलग अलग ट्राइब्स अलग अलग तरह से जी रहे हैं। तो समवेयर दी शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स, ठीक है, कुछ जुम कल्टीवेटर्स थे जो खेती करते हैं लेकिन उनके अलग तरह से करते हैं, ठीक है। अब क्या है, फिर हमने सेकंड चीज क्या पढ़ी थी, सेकंड चीज हमने देखी थी कि somewhere the hunter gatherers, ठीक है। तो हंटर गैदरर्स जो होते थे तो वो अपने हिसाब से हंटिंग करते थे, फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स की गैदरिंग करते थे, उनके ऊपर सर्वाइव करते हैं। नेक्स्ट क्या पढ़ रहे हैं अब हम, तो अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है some herded animals. Herded animals, herded animals मतलब क्या है कि कुछ ट्राइब्स जानवरों को पालते थे, ठीक है। जानवरों को क्यों पालते थे, हर्डेड एनिमल्स मतलब क्या है, वो एक तरह से उनको हमेशा अपने साथ रखते हैं, आगे आगे ले जाते हैं, उन्हें ग्रास खिलाते हैं, सारी चीजें करते हैं, उनका पालन पोषण करते हैं, अपने बच्चों की तरह रखते हैं, ठीक है। तो जैसा अब यहाँ पे आप देखेंगे तो ये क्या है, गोट के साथ में कुछ ट्राइब्स बैठे हुए हैं, ठीक है, बंजारा ट्राइब्स हैं। बंजारा ट्राइब्स कौन होते हैं मैं बताऊंगा आपको अभी आगे। तो tribes lived by herding and rearing animals were known as animal herders, ठीक है। तो जो क्या करते हैं, एनिमल्स को पालते हैं, उनके आ, उनके पालन पोषण का ध्यान रखते हैं और उन एनिमल्स के ऊपर वो अपना जीवन डिपेंडेंट कर देते हैं। किस तरह से, तो एनिमल से जो प्रोडक्ट मिलेगा, जैसे क्या मिला एनिमल से उन्हें, आ, उन्होंने क्या करके रखी है, गोट एक शिप पाल के रखी है, तो उससे उन्हें क्या मिलेगा, एक शीप से उन्हें वुल मिल जाएगा, वो बेचेंगे तो पैसा आएगा, उस पैसे से वो उसे शिप को भी खिलाएंगे और खुद भी खाएंगे। क्या, तो जो भी वो खाते हैं वो घास खाएगी और ये खाना खाएंगे, ठीक है, दोनों एक चीज नहीं खा लेंगे, सोच लिया। तो अब देखो क्या है, तो ये इस तरह के जो ट्राइब्स होते हैं वो एनिमल हर्डर्स कहलाते हैं। अब जैसे जो बंजारा ट्राइब का मैंने आपको फोटो दिखाया, तो आप सभी लोगों को एक एग्जांपल दूंगा, आप समझ जाएंगे बहुत अच्छी तरह से कौन से ट्राइब्स। तो आपने देखा होगा अधिकतर, क्या देखा होगा कि आ, जैसे मैं सेंट्रल इंडिया में रहता हूं तो सेंट्रल इंडिया का बताता हूं कि जो समर्स हैं, तो समर्स के आसपास क्या होता है, समर्स के आसपास आ, बहुत सारे ऊंट आते हैं, ठीक है, कैमल आते हैं, बहुत सारी शिप आती है, तो वो ऊंट और कैमल्स वगैरह ये सारी चीजें जो हैं तो वो एक हर्ड में, मतलब एक पूरा झुंड में निकलते हैं। तो हमारे यहाँ लोग कहते हैं कि गार्डर वाले आए, ठीक है, गार्डर यानी गार्डर शिप के लिए यूज किया जाता है, जो शिप आती है उसके लिए। तो ये जो ग्रुप्स रहते हैं तो ये आपको समर में वहां दिखेंगे और वो continuously, they are continuously on a move. तो वो आज आपको वहां दिख रहे हैं, कल कहीं और दिखेंगे, परसों कहीं और दिखेंगे, तो they are continuously on a move. तो इस तरह से जो एनिमल हर्डर्स होते हैं वो एक ट्राइब होते हैं, मतलब एक ट्राइब का एक ग्रुप जो होता है, तो they they use to herd animals, ठीक है। अब they live as pastoralist. Pastoralist क्या होता है ये भी बताता हूं मैं आपको। पेस्ट्रोलिस्ट मतलब चरवाहे की तरह, ठीक है। चरवाहे मतलब क्या है कि जिनके पास में बहुत सारे जानवर हैं, जानवर क्या कर रहे हैं, अपना ग्रेज कर रहे हैं और उन्हें ग्रेज करवाना, डायरेक्शन देना, इधर से लेके गए वहां से लेके गए, तो ये पेस्ट्रोलिस्ट की तरह जीते हैं, ठीक है। हर्डर्स होते हैं, बहुत सारे जानवरों को पाल के रखते हैं और उन जानवरों को सीजन टू सीजन, एक सीजन से दूसरे सीजन में मूव करवाते रहते हैं, एक जगह से दूसरी जगह ले जाते हैं, उन्हें ग्रेजिंग करवाते हैं, तो ये पेस्ट्रोलिस्ट की तरह जीते हैं, ठीक है। They moved with their herds of cattle और sheep according to the seasons. ये शब्द समझना, ये जो अपने जानवरों के साथ में मूव करते रहते हैं, ठीक है, जो एनिमल हर्डर्स होते हैं, ये अपने जानवरों के साथ में क्या है, पेस्ट्रोलिस्ट की तरह जीते हैं और एक जगह से दूसरी जगह मूव करते हैं, और इनकी जो मूवमेंट है वो सीजन्स पर डिपेंड करती है। अब आप सोचोगे सीजन्स पे क्यों डिपेंड करती है मूवमेंट, वो मैं आपको समझाता हूं। तो एक टाइम पीरियड में क्या रहेगा, जैसे मान लीजिए बारिश है, तो बारिश में तो वो जहां रह रहे हैं वहां उन्हें बहुत सारी ग्रास मिल जाएगी। मान लो राजस्थान के जैसे ट्राइब्स हैं बंजारास, ठीक है, तो बंजारा ट्राइब जो है तो उन्हें क्या मिल जाएगी, राजस्थान में एक तरह से बहुत सारी ग्रास मिल जाएगी, ग्रीन ग्रास मिल जाएगी अपने जानवरों को खिलाने के लिए, ठीक है, खुद नहीं खाएंगे, तो वो वहां पे है अभी बारिश में। लेकिन फिर क्या होता है, बारिश जाने के बाद में विंटर्स में मान लो कि वहां पे ग्रास कम होने लगती है, तो वो क्या करेंगे, दूसरी जगह मूव कर जाएंगे, क्योंकि सीजन चेंज हुआ, सीजन के साथ साथ में अवेलेबिलिटी ऑफ फूड जो है किसके लिए, उनके कैटल्स के लिए। अकेले रहते तो मान लो कुछ भी कर लेते, कहीं और जॉब करके पैसा कमा के खा लेते हैं और जी लेते हैं, लेकिन जब वो क्या है, उनके साथ में बहुत सारे कैटल्स हैं, बहुत सारी आ, क्या है उनके गोट्स हैं, कैमल्स हैं, ये सारे जानवर हैं, तो उनका भी तो ध्यान रखना होगा। तो आ, वो किस चीज के ऊपर डिपेंड करते हैं, वो सब कुछ डिपेंड करता है ग्रास के ऊपर, जहां खाने के लिए अवेलेबिलिटी रहेगी ग्रास और वाटर। अब वो इतने सारे जानवरों के लिए पूरी व्यवस्था तो कर नहीं सकते, तो इसके चलते they are continuously on a move, continuously लगातार चलते रहते हैं वो, ठीक है। The one Gujjars of the Punjab hills. अब जैसे ये जो ट्राइबल कम्युनिटीज हैं, ठीक है, जो क्या करती है, एनिमल्स को हर्ड करती है, ठीक है, सम हर्डेड एनिमल जो पढ़ रहे हैं हम, तो जो एनिमल हर्डर्स हैं, तो एनिमल हर्डर्स में कौन कौन सी ट्राइबल कम्युनिटी है, one Gujjars of Punjab hill, ठीक है। तो अब ऐसा नहीं कि ये आपने चेहरा देख लिया तो बस यही है, आपको इनको ही ढूंढने जाना है, तो मतलब एक एक फोटो, तो जैसे गुज्जर्स जो है तो पंजाब और उत-, क्या उत्तराखंड वगैरह वाला जो एरिया है पूरा, तो वहां पे गुज्जर्स, वन गुज्जर्स रहते हैं, ठीक है। उसके बाद में जो दूसरी ट्राइब देखेंगे अगर आप, तो लबडीज ऑफ आंध्र प्रदेश, तो लबडीज ऑफ आंध्र प्रदेश यहाँ पे ये लबडी ट्राइब हो गए। उसके बाद में फिर क्या है, गद्दीस, ठीक है, अ, तो ये यहाँ पे आ गए गद्दी ट्राइब। गद्दी ट्राइब्स कहाँ के हैं, तो गद्दी ट्राइब्स ऑफ कुल्लू, तो हिमाचल प्रदेश के ये ट्राइब है गद्दी ट्राइब। उसके बाद में क्या है, बक्करवाल्स ऑफ कश्मीर, तो बक्करवाल जो होते हैं तो ये, अ, कश्मीरी गोट, जैसे आप देखोगे ना कश्मीरी गोट है, ये कश्मीरी गोट है, उसके आप अगर, अ, हेयर्स वगैरह देखोगे तो लॉन्ग, बहुत लॉन्ग हेयर्स होते हैं, और इस तरह के कैटल्स को पाल के रखते हैं बक्करवाल्स, बक्करवाल्स ऑफ गुजरात, अ, सॉरी कश्मीर। तो ये सारे ट्राइब्स जो हैं, ठीक है, ये सब ट्राइबल कम्युनिटीज हैं, और ये ट्राइबल कम्युनिटीज मेनली किस तरह से सर्वाइव करती है, बाय हर्डिंग एनिमल्स। तो ये हमने पढ़ा कि कुछ ट्राइब जो होते हैं तो एनिमल्स हर्डर्स होते हैं, ठीक है। तो अब हमने क्या-क्या देख लिया अभी तक, एक थोड़ा सा स्नैप रिकैप करते हैं जल्दी से। तो हमने देखा कुछ शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स थे, कुछ हंटर गैदरर्स थे और कुछ, अ, हर्डेड एनिमल्स, ठीक है। तो सम ट्राइब्स हर्डेड एनिमल्स, ये सारा सब कुछ पढ़ा हमने। और भी ऑक्यूपेशन है, ठीक है। चौथा ऑक्यूपेशन क्या है, तो कुछ सेटल्ड कल्टीवेटर्स की तरह जीने लगे ट्राइब्स, ठीक है। कुछ ट्राइब्स क्या करने लगे, मेन स्ट्रीम सोसाइटी में जैसे लोग एक जगह रह के खेती करते हैं ना, तो कुछ ट्राइब्स वैसी खेती करने लगे। कैसे क्या हुआ सारा सब कुछ नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम कॉम्प्रिहेंसिवली डिस्कस करने वाले हैं। I hope यहां तक चीजें समझ में आई हैं। किसी को किसी भी प्रकार के डाउट हैं तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे some took to settled cultivation. क्या है ये टॉपिक, समझ में नहीं आया, समझाते हैं। देखिए अभी तक हमने क्या पढ़ा, अभी तक हमने देखा कि किस तरह से ट्राइबल कम्युनिटीज रहती थी। ट्राइबल कम्युनिटीज कैसे रहती थी, तो ट्राइबल कम्युनिटीज के अलग-अलग तरीके थे। अलग-अलग तरीके कौन-कौन से थे, तो कुछ ट्राइब्स जो थे, तो कुछ ट्राइब्स क्या करते थे, वो शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स की तरह एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट करते रहते थे, जुम कल्टीवेटर्स थे। कुछ हंटर गैदरर्स थे एंड सम हर्डेड एनिमल्स, ठीक है। कुछ, अ, ट्राइब्स ने जानवरों को पालना चालू किया। यहां तक हो गया है। अब एक और कैटेगरी हम देखेंगे कि some tribes took to settled cultivation, ठीक है। सेटल्ड कल्टीवेशन मतलब क्या है, वो एक जगह सेटल हो गए, सेटल होके फिर वहां पे खेती करने लगे। लेकिन थे वो ट्राइब्स जंगलों में रहते थे, अब जंगलों में उन्होंने अपने घर बना लिए, वहीं पे सेटल्ड हो गए और वहीं पे क्या करने लगे, वो खेती करने लगे। तो वो सेटल्ड कल्टीवेटर्स। सिंपल टॉपिक है, बस यही है इसमें, लेकिन कुछ डिटेल्स है वो बताते देखो। तो over the period of time what happened, over the period of time the tribal groups had been, uh, had begun settling down, ठीक है। तो ट्राइबल ग्रुप्स ने क्या करना स्टार्ट कर दिया, they started settling down at a specific place where they used to cultivate, uh, some sort of crops. मान लीजिए पहले शिफ्टिंग कल्टीवेटर थे, एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट होते रहते थे। उन्होंने सोचा यार बहुत घूमना पड़ता है, बार-बार जंगल काटना पड़ते हैं, तो हम क्या करेंगे, थोड़ा अगर पैसा होगा तो फर्टिलाइजर वगैरह ले आएंगे, लेकिन थोड़ी कम फर्टिलिटी रहेगी तो भी चलेगा, हम सेटल्ड वे में जीना चालू करें। तो उन्होंने क्या कर दिया, उन्होंने they began to settling down, एक जगह पे ही रहना, अ, मतलब तय कर लिया कि हम यहीं रहेंगे, बार-बार एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट नहीं होंगे, ठीक है। तो इस सेंस में क्या है, some took to settled cultivation, ठीक है। They started cultivation on fields, ठीक है, उन्होंने फार्मिंग स्टार्ट कर दी। अब जब किसी एक जगह पे सेटल हो गए तो अब दिखती बात है कि बार-बार जंगल में जाके, अ, जंग, जंगल में जाके हंटिंग नहीं करेंगे, वो गैदरिंग नहीं करेंगे। तो अब जब सेटल्ड हो गए तो उन्हें कोई सेटल्ड प्रोफेशन को भी चुनना पड़ेगा, ऐसा काम जो वो एक जगह पे रह के कर सके। तो दे ऑप्टेड फॉर फार्मिंग, ठीक है। They started cultivation on fields, खेतों में काम चालू कर दिया, फार्मिंग स्टार्ट कर दी। They began to use plow and gradually got rights over the land they lived on. अब देखो क्या होता है, जमीन किसकी है, तो जमीन तो मतलब एक तरह से देखा तो अर्थ जो था तो आज हम देखते हैं पिछले 100 सालों में, 500 सालों में बहुत ज्यादा राइट्स राइट्स की बात होने लगी कि इस पे मेरा अधिकार है, इस पे मेरा अधिकार है। लेकिन पहले क्या था, पहले सारी चीजें खुली थी, जंगल थे तो जंगल ऐसे प्रकृति के हैं, किसी के नहीं है, तो जंगलों में जाते थे, वहां पे पेड़ काटते थे, फील्ड बनाते थे, वो पूरा खेत तैयार किया, वहीं पे घर बनाया, एक घर, एक घर से पांच घर, पांच घर से दस घर, इस तरह से एक गांव बन गया छोटा सा। तो अब क्या होने लगा कि slowly they began to use plough and gradually got rights over the land they lived on, ठीक है। तो जिस जमीन पे रह रहे थे तो they got the land rights over there, ठीक है, वहां पे उनको लैंड राइट्स मिल गए। फिर उसी के साथ साथ में क्या है कि उन्होंने टेक्नोलॉजी यूज करना स्टार्ट कर दी। टेक्नोलॉजी इन द सेंस ऐसा नहीं कि वो एकदम क्या कहेंगे कि सब कुछ कंप्यूटराइज कर दिया। टेक्नोलॉजी इन द सेंस कि वो प्लो वगैरह यूज करने लगे, ठीक है। प्लो के बाद में अब जैसे आज हम देखेंगे तो आज क्या है कि जो आज से 50-100 साल पहले ट्राइब्स जो सब कुछ हाथों से काम करते थे वो ट्रैक्टर वगैरह ले आए। तो ट्राइब्स भी क्या होने लगे, धीरे धीरे हमने देखा कि वो जब सेटल्ड कल्टीवेशन को प्रैक्टिस करने लगे, फार्मिंग प्रैक्टिस करने लगे, तो जैसे प्लो यूज करना स्टार्ट कर दिया उन्होंने, जिस जमीन पर रह रहे तो उस जमीन के अधिकार मिल गए उन्हें। तो जैसे यहाँ पे सिचुएशन दी गई है, किसकी एक एग्जाम्पल दिया गया है मुंडा ट्राइब्स का। छोटा नागपुर प्लेट्यू में जो मुंडा ट्राइब्स रहते हैं, तो मुंडा ट्राइब्स का क्या था कि आज छोटा नागपुर प्लेट्यू की लगभग लगभग जितनी जमीन है, अब, अब तो देखो आज सिचुएशन बदल गई, लेकिन उस टाइम पे क्या था कि ऐसा माना जाता था कि ये पूरा एरिया किसको बिलोंग करता है, मुंडा ट्राइब्स को। और सब मुंडा ट्राइब्स की क्या है, मतलब मुंडा ट्राइब्स के ही हम देखा देखे जाए तो सब्सिक्वेंट जनरेशन है, तो सारे जहां जहां पे ट्राइबल ग्रुप्स ने रहना चालू किया तो वो जमीन के राइट्स उन्हें मिलते चले गए। और इस तरह से छोटा नागपुर प्लेट्यू में जो मेजर एग्रीकल्चरल ट्रैक्स थे तो those major agricultural tracts belongs to Munda tribes. तो इस तरह से मुंडा ट्राइब्स के बीच में बट गई जमीनें, ठीक है। अब देखो क्या है, तो परसेप्शन ऑफ ब्रिटिश ऑफिशियल्स। अब देखो सवाल ये आता है कि चलो इस तरह से जी रहे थे, जब तक ब्रिटिशर्स नहीं आए तब तक तो अपन अब मन के राजा थे, अब ब्रिटिश ऑफिशियल्स आ गए, राजा ये ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने कब्जा कर लिया। अब कब्जा करने के बाद में वो ये सेटल्ड कल्टीवेशन को कैसे देखते थे, किस नजर से देखते थे? अब आपके ऊपर मैंने दो मिनट के लिए सवाल दिया है, आप खुद सोचो क्या वो इससे खुश थे या नहीं थे, सोचो जरा थोड़ा सा। देखो ब्रिटिशर्स को क्या चाहिए रहता था, पैसा चाहिए रहता था बस, और कुछ नहीं। अब उन्हें ऐसा लगा कि ये सेटल्ड कल्टीवेशन परफॉर्म करेंगे, खेती करेंगे, खेती करेंगे तो हम क्या लगा सकते हैं इनके ऊपर, टैक्स लगा सकते हैं। तो वो तो बड़े खुश हुए कि जो कुछ ट्राइब्स सेटल्ड कल्टीवेशन को परफॉर्म कर रहे हैं, फार्मिंग परफॉर्म कर रहे हैं, तो ये तो बहुत समझदार है, ठीक है, इनसे ज्यादा समझदार तो कोई है ही नहीं, इस तरह से सोचा उन्होंने, ठीक है। तो they saw settled tribal groups like the Gonds and Santhals as more civilized than hunter gatherers or shifting cultivators. So what was the perception of British officials? They saw these tribes, those who took the settled cultivation, they saw these tribes as more civilized. Civilized का मतलब बोल दिया कि यार ये तो बहुत सभ्य है। क्यों? क्योंकि एक जगह बैठ के खेती तो कर रहे हैं कम से कम, इनके पीछे बार बार नहीं जाना पड़ेगा, टैक्स दे दो टैक्स दे दो। बाकी जो दूसरे ट्राइब्स हैं जैसे हंटर गैदरर्स हैं, कभी इस हिरण के पीछे कभी उस हिरण के पीछे, हम टैक्सी नहीं ले पाते, हमें क्या फायदा उससे। शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स दो साल इस खेत पे रहेंगे, पता नहीं फिर कहां जाएंगे। तो उन्होंने क्या बोला ब्रिटिश ऑफिशियल्स, देखो ये ऐसा नहीं है, मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि शिफ्टिंग कल्टीवेशन करने वाले गलत है, सबका अपना अपना कल्चर है। ब्रिटिश ऑफिशियल्स का पर्सपेक्टिव बता रहा हूं मैं आपको कि ब्रिटिशर्स ने क्या बोला कि settled cultivators are more civilized, ये तो बहुत सभ्य है, ठीक है। लेकिन वहीं पे जो शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स कल्टीवेटर्स थे, जो हंटर गैदरर्स थे, तो they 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 saw them as wild and savage, ठीक है। तो those who lived in forest were considered to be wild and savage, ठीक है। They needed to be settled and civilised. तो ब्रिटिश ऑफिशियल्स क्या बोलने लगे कि इस तरह से जो जंगलों में रह रहे हैं, घूम रहे हैं, शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स हैं, हंटर गैदरर्स हैं, तो they are required to be civilised, उन्हें बैठा के सिखाया जाना चाहिए। तो ये क्या गॉडफादर बनने की कोशिश करने लगे ब्रिटिश ऑफिशियल्स, ठीक है। अब लेकिन कब्जा था उनका, क्या कर सकते हैं हम भी। तो ये सारा सब कुछ हमने पढ़ा किस बारे में, some took to settled cultivation. Chapter का एक मेजर पार्ट कंप्लीट हो गया यहाँ पे। कैसे कंप्लीट हो गया वो मैं बताता हूं आपको। तो हमने देख लिया ट्राइब्स कैसे रहते थे, चार कैटेगरी बताई मैंने, सेटल्ड कल्टीवेशन की बताई, हंटर गैदरर्स की, ठीक है, एनिमल हर्डर्स की बताई जो जानवरों के साथ घूमते रहते हैं, और शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स की, ठीक है, ये चार। तो ये इस तरह से रहते थे। अब सवाल ये है कि अब ये ये तो क्या है, जब तक ब्रिटिश ऑफिशियल्स ने पूरी तरह से कब्जा नहीं किया तब उसके पहले की सिचुएशन। अब जब ब्रिटिश ऑफिशियल्स ने कब्जा कर लिया है, ठीक है, तो how did the colonial rule affected them, ठीक है। तो ये जितने भी ट्राइबल ग्रुप्स थे इनके ऊपर कॉलोनियल रूल का क्या इंपैक्ट हुआ, पॉजिटिव होगा नेगेटिव होगा, अगर नेगेटिव होता तो किस तरह से होगा, क्या क्या हुआ सबके साथ में, वो सारा सब कुछ हम बताएंगे आपको नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। एक चीज और समझ लो, यहाँ पे पॉइंट स्किप हो रहा है। क्या होता है कि जैसे लैंड राइट्स मिल गए तो अब क्या होता है कि कोई अगर पावरफुल इंसान है तो पावरफुल इंसान यहाँ पे जब सेटल्ड कल्टीवेशन स्टार्ट हुआ ना, देखो मैं आपको बता रहा हूं, ट्राइबल सोसाइटी एकदम इवन थी, लेकिन उसमें भी अब क्या हो गया, ऊंच नीच आने लगी। कैसे? तो जिसके पास ज्यादा जमीन पे राइट्स मिल गए तो वो क्या हो गया, वो लैंडलॉर्ड सा बन गया वहां पे, ठीक है। वो क्या बन गया, ट्राइबल हेड बन गया कि मेरे पास ज्यादा जमीन है तो मैं हेड हूं इस ट्राइब का। अब हेड हूं तो जो बड़ा आदमी तो फिर वो क्या करता था, तो अधिकतर अपनी जमीन पे खेती ना करते हुए रेंट पे दे देता था कि तुम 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 खेती कर लो मेरी जमीन पे, मुझे पैसा ला के दे देना। तो इस तरह से क्या होने लगा था, फिर थोड़ा थोड़ा सा ट्राइब्स के बीच में सेटल्ड कल्टिवेशन होने के बाद में ऊंच नीच आने लगी थी। तो ये पॉइंट हमारा स्किप हो गया था, ये हमने डिस्कस कर लिया। फाइनली इसी के साथ हमारा ये वाला वीडियो लेक्चर यहाँ पे कंप्लीट होता है। आई होप चीजें समझ में आई है। किसी प्रकार के डाउट हैं तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे what happened to the tribal chiefs. Tribal chiefs को क्या हो गया। अब आप बोलोगे हमें तो ट्राइबल चीफ्स के बारे में कुछ पता ही नहीं और अब यहाँ पे ट्राइबल चीफ्स को कुछ हो भी गया है, क्या हुआ है समझाता हूं। देखो मैंने आपको अभी तक क्या बताया, पिछले वीडियो तक हमने डिस्कस किया कि किस तरह से ट्राइब्स रहते थे, बड़ी राजी खुशी रहते थे, अच्छे से रहते थे, आराम से रहते थे, ठीक है। लेकिन फिर क्या होता है कि जैसे ही कॉलोनियल रूल आता है, ठीक है, ब्रिटिश पावर जो है तो पूरे देश के ऊपर एक काले बादल की तरह छा जाती है। तो जब ब्रिटिश पावर पूरे देश के ऊपर काले बादल की तरह छा जाती है तब क्या होता है, उस कॉलोनियल रूल में, कॉलोनियल रूल में कहीं ना कहीं ट्राइब्स की जो लाइव्स हैं, ठीक है, जो ट्राइबल ग्रुप्स की जो लाइव्स हैं, तो कहीं ना कहीं उसके ऊपर क्या होता है, बहुत नेगेटिव इंपैक्ट होता है, ठीक है। तो tribals were affected negatively during the colonial period. अब कॉलोनियल पीरियड में Tribals के ऊपर क्या इंपैक्ट हुआ है वो सारा समझने वाले हैं हम। तो पहला इंपैक्ट हम किससे स्टार्ट करेंगे? पहला, पहला जो टॉपिक रखेंगे हम वो ये रखेंगे what happened to the tribal chiefs. Tribal chiefs कौन होते हैं? तो जैसे एक ट्राइब है मान लो, ठीक है, हमारा एक कबीला है, ठीक, कबीला हमारे आठ दस बीस घर है, आठ दस बीस घरों में क्या है कि मैं सबसे बुजुर्ग हूं, तो अब मैं क्या बन गया, बुजुर्ग हूं, मेरी सब रिस्पेक्ट करते, तो मुझे उस कबीले का सरदार बना दिया गया। आपने पुरानी मूवीज में देखा होगा ना, वो जिस तरह से एक आदमी रहता था तो जिसके सिर पे क्या ऐसा ताज वगैरह होता था पंखों से बना हुआ, और वो थोड़ा सा क्या ज्यादा समझदार दिखता था, हट्टा-कट्टा भी रहता था थोड़ा सा, तो उसे ट्राइबल चीफ बना दिया जाता था, ठीक है। तो ऐसे ट्राइबल चीफ जो हेड होते थे मेनली उस ट्राइब के, ठीक है, उस रीजन के, उन्हें ट्राइबल चीफ्स कहा जाता था। तो अब हम ये समझने वाले हैं कि with the colonial rule what happened with the position of tribal chiefs, ठीक है। तो जैसे जैसे कॉलोनियल रूल बढ़ता चला गया, क्या क्या हुआ Tribals के साथ में, खास करके ट्राइबल चीफ्स के साथ में, जो हम इस वीडियो लेक्चर में पढ़ेंगे। तो देखो बिफोर ब्रिटिश रूल, ठीक है, तो बिफोर ब्रिटिश अगर हम देखें तो कॉलोनियल रूल के पहले ट्राइबल की पोजीशन समझना आप, ठीक है। Tribal chief were important people, ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट होते थे ट्राइबल चीफ जो होते थे, तो he was considered as the head of that region, ठीक है, head of that region, head of those peoples. तो जितने भी लोग होते, जो भी जनता होती थी, जनता का उसे क्या माना जाता, मुखिया माना जाता था एक तरह से, ठीक। Had economic power and right to administer and control their territories. Tribal chiefs के पास में क्या होते थे, इकोनॉमिक पावर्स होते थे। इकोनॉमिक पावर्स ऐसे होते थे कि वो बोल देते थे कि इस साल अपन अपना सारे ट्राइब के लोग क्या करेंगे, इस खेत पे ये फसल ग्रो करने वाले हैं, ठीक है। वो बोल देते थे क्या कि इस बार आप कुछ ग्रो मत करो, तो जो कबीला था ना वो उनकी बात मानता था, ठीक है। They had economic power and right to administer and control their territories. तो सिर्फ सिर्फ ये खेती तक का नहीं है, दूसरे भी कि कौन से हमारे लोग कहां जाएंगे कहां नहीं जाएंगे। अगर मान लो लड़ाई हो गई, किसी ने किसी की मुर्गी चुरा ली है, तो वो, वो सारे मैटर सुलझाना कि कैसे क्या चीजें नॉर्मल होगी, ये सारा काम करने की जो अथॉरिटी रहती थी, ठीक है, एक अथॉरिटेटिव फिगर कौन होता था, ट्राइबल चीफ होते थे। फाइन। अब देखो क्या है, they had their own policies and laws. Tribal chief जो होते थे तो उनकी अपनी खुद की पॉलिसीज होती थी, अपने उनके खुद के लॉज होते थे, अपने खुद के लॉज होते थे। कैसे, तो वो बताता हूं कि किसी भी ट्राइब, ट्राइबल चीफ ने क्या बोल दिया कि हमारा जो पूरा कबीला है ये क्या है, ये इस तरह के नियम का पालन करेगा। जैसे क्या है कि सुबह सूरज से, सूरज उगने से पहले उठ के हम क्या करेंगे, शिकार पे जाएंगे। तो वो एक लॉ बना दिया उन्होंने, मतलब एक एग्जाम्पल दे रहा हूं। तो उस लॉ को ट्राइबल चीफ ने जो लॉ बनाया तो पूरा पूरा का पूरा ट्राइबल ग्रुप क्या करेगा, फॉलो करेगा। तो इस तरह से क्या होता था, इस तरह से वो लोग जो पोजीशन थी ट्राइबल चीफ की वो क्या थी, बहुत अथॉरिटेटिव होती थी, एक अच्छी रिस्पेक्टेबल पोजीशन होती थी। लेकिन सारी चीजें बदली कब, अंडर ब्रिटिश रूल। तो ये सब मैंने जो आपको अच्छी अच्छी बातें बताई, this all things comes before the colonial rule, ठीक है। तो ये सब कुछ कब हुआ? जब कॉलोनियल रूल नहीं आया था। लेकिन with the emergence of British rule, colonial rule जो रहा, तो ट्राइबल चीफ की पोजीशन क्या होते चले गई, गिरती चले गई। ये जो पावर अथॉरिटी, अथॉरिटी आप देख रहे हो ना, वो डिक्लाइन होते चले गई। वो समझाता हूं देखो। तो power and function of tribal chiefs changed considerably, ठीक है। तो जितनी पावर, जो फंक्शन, जो काम करने का तरीका होता था, जो अथॉरिटेटिव फिगर की तरह देखा जाता था, मतलब जिसकी कोई बात में वजन हो, ठीक है, तो वो अब नहीं रहा, ठीक है। Slowly and gradually the position of tribal chief, function of tribal chief changed considerably, ठीक। कैसे? तो they were allowed to keep their land titles but they lost much of their administrative power. ये समझना, आप मुखिया हो, मुखिया आप ही रहोगे। देखो हर बार history repeats itself until we learn from it. यहां पे भी सीखने वाली चीज है। मैंने आपको जब चैप्टर टू, चैप्टर थ्री पढ़ाया था, तो चैप्टर थ्री में मैंने आपको बताया था क्या कि दीवानी राइट्स मिल गए British, British East India Company को। अब ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी राइट्स मिल गए, लेकिन उन्होंने फिर भी क्या है कि जो रूलर्स थे, तो रूलर्स पपेट रूलर बना के बिठा के रखे थे, उन्हें नहीं हटाया। क्यों नहीं हटाया? क्योंकि उन्हें पता था कि लोग क्या करेंगे, इन्हें ही राजा मानेंगे। हम अगर बैठ जाएंगे तो हमें तो पहचानेंगे नहीं, हमें राजा मानेंगे नहीं तो हम मतलब किसी काम के नहीं रह जाएंगे, उल्टा रिवॉल्ट कर देंगे। तो वही चीज यहां पे भी हुई है कि ब्रिटिश रूल के अंडर में क्या हो रहा है कि ट्राइबल चीफ जो थे, तो उन्होंने ट्राइबल चीफ को ऐसा नहीं बोल दिया कि बस आज से कोई चीफ वीफ नहीं, समेटो अपने बोरिया बिस्तर, ऐसा कुछ नहीं। उन्होंने बोला कि चीफ आप ही रहोगे, ठीक है, आप तो ट्राइबल चीफ हो, आप मुखिया हो, आप सरदार हो, आपको कैसे हटा सकते हैं। तो इस तरह से they allowed to keep their land titles. उन्होंने बोल दिया कि आप क्या है, ट्राइबल चीफ की तरह रहो, लैंड टाइटल्स भी आप ही के पास रहेंगे, मतलब क्या है कि आप ही क्या रहोगे, उस पूरे एरिया के सरदार रहोगे। लेकिन but they lost much of their administrative power. लेकिन ऐसा नहीं कि पहले जो आप बोलते थे कि यहाँ ये ग्रो कर लेंगे, यहाँ इस बार खाली छोड़ दो खेत, ऐसा कुछ नहीं होगा। ये तुम्हारा जो एडमिनिस्ट्रेशन का, लोगों को संभालने का, लोगों को ऑर्डर देने का जो पावर है ना, वो पावर तुम्हें अब हमें देना होगा। तो एक पपेट बना दिए, कठपुतली बना दिए कि ब्रिटिश जैसा बोलेंगे वो वो कौन सुनेगा, ट्राइबल चीफ सुनेगा, और ट्राइबल चीफ जैसा बोलेगा और जनता सुनेगी, जो ट्राइब्स हैं वो सुनेंगे। तो ऐसा सिस्टम डेवलप कर दिया उन्होंने, ठीक है। फिर क्या होता था, laws made by British officials were to be followed. वही मैंने बताया कि अब क्या होगा, पहले सारे लॉज बनाने की पावर किसके पास होती थी, ट्राइबल चीफ के पास में, उनका ट्राइब, उनके लॉज वो उनके हिसाब से एडमिनिस्टर करेंगे। लेकिन अब क्या होने वाला है, laws which are being made by British officials were to be followed by tribal chief. Subsequently when the tribal chief would follow those laws, the tribal community would also follow the same laws. तो इस तरह से क्या है कि एक सिस्टम बना दिया कि हाँ इस सिस्टम में चलना है, अब अब इस तरह से लॉज आपको फॉलो करना पड़ेंगे। आया ना समझ में? तो ये सारा सब कुछ पढ़ा मैंने, आपको समझाने की कोशिश करी कि किस तरह से ट्राइबल चीफ की जो पोजीशन है, it got डिक्लाइन, ठीक है, तो पोजीशन डिक्लाइन हो गई कैसे, over the period of time before the coming up of British and under the British rule, ठीक। अब अगर कंक्लूजन की बात करें तो यहाँ पे आप क्या कंक्लूड करोगे कि आखिर हुआ क्या, तो ट्राइबल चीफ्स की बात कर रहे हैं, they lost the authority they had earlier, ठीक है, they lost the authority they had earlier enjoyed amongst other people, ठीक है, and were unable to fulfil their traditional functions. तो ट्राइबल चीफ्स ने अपनी अथॉरिटी जो अपने लोगों के ऊपर उनका अधिकार होता था वो खो दी, और उसके बाद में जो जो ट्रेडिशनल फंक्शंस वो एंजॉय करते आ रहे हैं, मतलब जब से पैदा हुए होंगे मान लो, तो वो देखते आ रहे होंगे यार कि आ, जो ट्राइबल चीफ होता है तो उसकी कितनी रिस्पेक्ट होती है, कितनी वैल्यू होती है, वो फील करते आया होगा ये। और फिर जब वो खुद ट्राइबल चीफ बना तो देखा कि ब्रिटिश रूल आ गया, और ब्रिटिश रूल के अंडर में क्या हो रहा है कि उनकी पूरी जो ट्रेडिशनल पावर्स थी वो डिस्ट्रॉय हो गई है। So this was all about what happened to the tribal chiefs. आया समझ में? इसी तरह से अब हम देखते हैं, तो हम आपको बता रहे हैं कि how the lives of tribes were affected, ठीक है, ड्यूरिंग कॉलोनियल पीरियड। तो कॉलोनियल पीरियड में ट्राइबल चीफ का मैंने आपको इंपैक्ट बताया कि ट्राइबल चीफ जो है वो किस तरह से नेगेटिवली इफेक्ट हुए। अब नेक्स्ट हम देखेंगे शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स। जैसे मैंने आपको भी इससे पहले वाले वीडियो लेक्चर में बताया था कि शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स को ब्रिटिश ऑफिशियल्स कैसे देख रहे थे, ब्रिटिशर्स ऐसे देख रहे थे कि ये तो क्या है, वाइल्ड है, सैवेज है, they are required to be civilized. तो दिखती बात है कि उन्होंने अपनी गार उनके ऊपर भी गिराई होगी शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स के ऊपर। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम यही समझेंगे what happened to shifting cultivators. I hope चीजें यहां तक समझ में आई है। किसी को किसी भी प्रकार के डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Tigraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे what happened to shifting cultivators. पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया? पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया कि किस तरह से जो ट्राइबल चीफ होते थे, तो under the colonial period how the position of tribal chief declined, ठीक है। ट्राइबल चीफ की पोजीशन क्या होते चलेगी, डिग्रेड होते चलेगी, उनकी पावर जो है खत्म होते चलेगी। ट्राइबल चीफ क्या बन के रह गए, एक पपेट, एक कठपुतली बन के रह गए, किसके, ब्रिटिश ऑफिशियल्स के, ठीक है। अब हम देखेंगे कि कॉलोनियल टाइम पीरियड में, कॉलोनियल रूल में शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स जो थे उनके ऊपर क्या इंपैक्ट हुआ, पॉजिटिव हुआ, नेगेटिव हुआ, ये सारी चीजें समझने वाले हैं। शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स कौन, अगर आपको ये नहीं पता है तो मेरा आपको सादर प्रणाम। शिफ्टिंग कल्टीवेशन अभी हम आगे पढ़ के आए थे, ठीक है, तो थोड़ा ध्यान करो एक बार फिर से कि जो पेड़ों को काट के जला के आग लगा के वहां पे खेती करते थे, फिर एक समय यहां करेंगे और फिर आगे बढ़ जाएंगे, तो उस तरह से जो खेती परफॉर्म करते थे स्लैश एंड बर्न, उसे शिफ्टिंग कल्टीवेशन कहा जाता है, और जो परफॉर्म करेंगे उन्हें शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स कहा जाएगा। आ गया ध्यान में? तो ये शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स हो गए। अब देखो क्या है, तो जो ब्रिटिश कॉलोनियल ऑफिसर्स थे उनका क्या मानना था, ठीक है, they were unhappy with shifting cultivation. क्यों अनहैप्पी थे, क्यों खुश नहीं थे शिफ्टिंग कल्टीवेशन से? Because of their movement. अब देखो क्या है, शिफ्टिंग कल्टीवेटर का क्या है, इधर चला मैं उधर चला, जाने कहां मैं किधर चला। तो शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स क्या करते हैं कि कभी यहां रहेंगे, ठीक है, यहां खेती करी चार साल, फिर चार साल बाद कहीं और चले गए, फिर चार साल बाद कहीं और चले गए, और ब्रिटिश ऑफिशियल्स क्या करेंगे, उनके पीछे पीछे मैग्नीफाइंग ग्लास लेकर घूमते रहेंगे कि किधर गए, ठीक है। तो वो जो मूवमेंट करते रहते थे शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स, जो ट्राइब शिफ्टिंग कल्टीवेशन को परफॉर्म करते हैं, तो वो they were on continuously move, continuous movement, ठीक है। तो अब कंटिन्यूअस मूवमेंट के चलते क्या होता था कि उन्हें ट्रेस कर पाना बड़ा दिक्कतमय होता था, ठीक है। अब क्या होता था, उन्हें ये वाई जो है तो उसका जवाब दे दिया मैंने, settled peasants were easier to control and administer. अब ये तो सेटल्ड थे नहीं, तो ये तो क्या अनस्टेबल एटम हो गए, ठीक है। और दूसरी चीज क्या है, ब्रिटिश चाहते थे they wanted tribal groups to settle down and become peasant cultivators. इतना प्यार कब से आ गया भैया, ठीक है, कि वो ऐसा चाहने लगे ब्रिटिश ऑफिशियल्स कि आप एक जगह सेटल हो जाओ ट्राइब्स, और ट्राइब से क्या बोला कि आप सेटल्ड होके सेटल्ड पीजेंट्स की तरह खेती करो। तो यहाँ पे उनका स्वार्थ है, प्यार नहीं है, ठीक है। क्या प्यार थे, आ, क्या स्वार्थ है देखो, तो they wanted regular revenue source for the state. तो ब्रिटिश कॉलोनियल ऑफिशियल्स क्या चाहते थे, वो ये चाहते थे कि शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स एक जगह पे सेटल हो जाए, क्यों, ठीक है, और वो उन्हें क्यों पसंद नहीं करते थे, उनकी मूवमेंट को क्यों पसंद नहीं करते थे, तो कारण सीधे से ये है कि सेटल पीजेंट्स जो होंगे, जो एक जगह पे स्थायी रूप से रहेंगे, तो settled peasants were easier to control and administer. आप उन्हें बहुत आसानी से कंट्रोल कर सकते हो, उन्हें एडमिनिस्टर कर सकते हो आप बहुत आसानी से। दूसरी चीज, regular revenue source for the state, ठीक है। और रेगुलर रेवेन्यू सोर्स क्या है कि अगर सेटल्ड कल्टीवेटर्स रहेंगे तो ब्रिटिश ऑफिशियल्स को पता रहेगा कि हाँ ये रामलाल है, ये रामलाल इस ट्राइबल कम्युनिटी को बिलोंग करता है, लेकिन ये घूमता फिरता नहीं है, यहीं पे सेटल्ड कल्टीवेटर की तरह क्या करता है, अपनी फार्मिंग को परफॉर्म करता है, तो इसके ऊपर टैक्स लगा रहा है, चलो टैक्स लगा दो। तो इस तरह से पहले क्या है, चीजें सेटल्ड वे में हो पाती थी, बहुत आसानी से हो पाती थी। तो उन्हें ब्रिटिशर्स को कौन पसंद आया, सेटल्ड कल्टीवेटर्स आए। और इसी इसी चीज के चलते क्या उन्होंने लैंड सेटलमेंट लॉज वगैरह लेके आए, लैंड सेटलमेंट जिसमें रेवेन्यू फिक्स किया था। चैप्टर टू में पढ़ के आए हो आप ये, ठीक है, क्या था, तो चैप्टर थ्री में पढ़ के आए हो, सॉरी चैप्टर थ्री में आपने ये पढ़ा था कि जो लैंड सेटलमेंट्स वगैरह लाए, तो उन लैंड सेटलमेंट्स में से एक सेटलमेंट ऐसा था जहां पे दो विलेज हेडमैन होता था, लैंडलॉर्ड जो होता था, ठीक है, जो जमींदार होते थे, तो जमींदार को कौन, पीजेंट्स पे करते थे, और पीजेंट्स ऑन बिहाफ, और जो जमींदार होता था तो ऑन बिहाफ ऑफ पीजेंट्स वो ब्रिटिशर्स को पैसे देके आ जाता था। ये जो एक सेटलमेंट लेके आए थे जिसमें टैक्स को क्या कर दिया गया था, परमानेंटली फिक्स कर दिया गया था, ठीक है, कि हाँ इतना टैक्स देना पड़ेगा आपको। ये जो लैंड सेटलमेंट लाए थे, उस लैंड सेटलमेंट का नाम शायद मैं भूल गया हूं, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि वो कौन सा लैंड सेटलमेंट था जिसमें टैक्स परमानेंटली फिक्स कर दिया गया था, सारी चीजें, ठीक है। तो ये हो गया। तो ब्रिटिशर्स की ये पर्सपेक्टिव थी कि हाँ इस तरह से सेटल्ड कल्टीवेशन होना चाहिए, ठीक है। आगे देखो क्या है, however the British efforts to settle jhum cultivators was not very successful. जो ब्रिटिश चाहते थे कि हाँ जुम कल्टीवेटर्स को क्या कर, क्या करवा दिया जाए कि एक जगह पे सेटल करवा दिया जाए, सेटल पीजेंट्स की तरह उनसे बोल दिया जाए कि बस ये यहीं बैठो, यहां से हिलना मत, यहीं पे खेती करना। तो ये जो उन्होंने एफर्ट्स लगाने की कोशिश करी, ठीक है, वो कोशिश नाकाम रही। अब आप बोलोगे क्यों? देखो ये जो लैंड सेटलमेंट वगैरह लेके आए ना, तो उसमें पहली बात तो क्या, वो लैंड सेटलमेंट में दिक्कत थी, वो जमींदार और ब्रिटिशर्स के बीच में आपस नहीं बन रही थी, तो पीजेंट उस चीज को एक्सेप्ट कर लें ये तो एक अलग बात हो गई। अब उसके बाद में ट्राइब्स हैं, ये बचपन से उन चीजों को देखते आए हैं, उनका कल्चर वो रहा है कि हाँ हम तो we would be continuously on move, हम दो साल यहाँ रहेंगे, दो साल बाद कहीं और जाना ही है हमें, हम तो बचपन से देखते आए ना कोई अगर ट्राइब है तो, तो वो उन लोगों को इस तरह से आप अगर बैठा के बोलोगे कि बस आपको यहीं पे खेती करना है, तो उसमें लिमिटेशन थी। लिमिटेशन क्या थी? तो लिमिटेशन भी दो तरह की, एक तो नेचुरल लिमिटेशन थी। नेचुरल लिमिटेशन क्या थी कि water is scarce and soil is dry. तो अगर आप किसी को सेटल्ड कल्टीवेशन के लिए मजबूर कर रहे हो, अब वहां पे पानी मिल नहीं रहा है, उसे पानी नहीं मिल रहा है, सॉइल जो है तो वो ड्राई है, सॉइल उतनी फर्टाइल भी नहीं है, तो वो इंसान दो साल खेती कर पाएगा, उसके बाद में उसे खेत छोड़ना ही पड़ेगा। तो ट्राइब्स को बड़ी दिक्कत होती थी, क्यों? क्योंकि उन्हें उस हिसाब से यील्ड नहीं मिल पाती थी, ठीक है। अगली चीज क्या है? डिक्रीजिंग प्रोडक्टिविटी ऑफ लैंड। और अब जब एक बार चलो पानी कैसे तैसे जुगाड़ करके कर लिया, सॉइल ड्राई थी तो भी काम धका लिया, दो बार तीन बार, लेकिन धीरे धीरे से क्या होने लगेगा कि decreasing productivity of land, land की जो प्रोडक्टिविटी, लैंड की जो फर्टिलिटी है वो तो डिक्लाइन हो ही जाएगी ना। अब जब लैंड की प्रोडक्टिविटी डिक्लाइन हो गई तो फिर शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स बोलेंगे कि यार मजा नहीं आ रहा है इसमें, ठीक है, तो वो डिसओबे करना स्टार्ट कर देंगे। वो बोल देंगे कि रूल्स को डालो, सबको चूल्हे में डाल दो, ऐसे उठा के आग लगा दो उसको, रूल्स को। हम क्या करेंगे, हम तो हमारा जो ट्रेडिशनल जो कह सकते हैं कि जो ट्रेडिशनल वे में हम एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट होते रहे हैं, ठीक है, slash and burn farming perform करते आ रहे हैं, हम तो उसी चीज को क्या करने वाले हैं, परफॉर्म करने वाले हैं। और उसी के साथ साथ एक और चीज क्या होती थी, ठीक है, और उसी के साथ साथ में एक चीज ये भी देखने को मिलती थी कि प्रोटेस्ट हो जाते थे बहुत सी बार। अगर मान लो शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स उस चीज के, के साथ में कंफर्टेबल नहीं है and they are being forced to do that thing, ठीक है, सेटल्ड कल्टीवेटर बनो, उनको जबरदस्ती बिठा रहे हैं, बोल रहे कि नहीं यहीं पे रह के खेती करना पड़ेगा, तो at times some tribal communities rose in protest, ठीक है, तो उन्होंने विद्रोह कर दिया, बोल दिया कि हम नहीं मान रहे हैं। तो ये सारी दिक्कतें थी। और what happened to shifting cultivators, वो मैंने आपको बताया कि शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स जो हैं तो वो खुश नहीं थे, किससे, ब्रिटिश के इस पर्सपेक्टिव से कि एक जगह सेटल होकर खेती करो। और जब उन्होंने ये देखा कि नेचुरल लिमिटेशंस हैं, प्रोटेस्ट हो रहे हैं, तो कॉलोनियल ऑफिसर्स ने भी क्या कर दिया, उन्होंने बोल दिया कि चलो जाओ शिफ्टिंग कल्टीवेशन ही करो, तुम जीते। तो यहाँ पे भी हमारे जो शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स थे उन्होंने हार नहीं मानी। और इसी कारण से क्या है, जैसे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में फिर स्पेसिफाई कर दिया गया कि आप कुछ ट्राइब्स के लिए बोल दिया गया कि चलो ट्राइबल कम्युनिटीज हैं तो उन्हें शिफ्टिंग कल्टीवेशन की आजादी दी हमने, ठीक है, वो अपने हिसाब से कर ले, और वह चीज आज भी चलती है। तो कुछ ट्राइबल एरियाज में जैसे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में उसके उसे रेगुलेट किया जाता है, ऐसा नहीं कि रातों रात तुम पूरे जंगल साफ कर दो, लेकिन रेगुलेट करके शिफ्टिंग कल्टीवेशन आज भी कुछ ट्राइब्स परफॉर्म किया जाता है। बाकी अधिकतर लोग तो अब सेटल हो ही चुके हैं फार्मिंग सेक्टर में अगर आप देखो तो, ठीक है। So this was all about what happened to shifting cultivators. इस टॉपिक में ये सारी चीजें दी थी जिसे हमने डिस्कस किया। I hope आपको टॉपिक क्लियर हुआ है। किसी प्रकार के डाउट है तो कमेंट सेक्शन आपका इंतजार कर रहा है। Till then stay connected, keep learning. मिलते हैं Next Video लेक्चर में अगले टॉपिक के साथ। Thank you very much.
Hello everybody, this is Dhiraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में पढ़ेंगे forest laws and their impact. एक बार कहानी को रिकनेक्ट करते हैं। देखिए, तो अभी तक हमने क्या पढ़ा हमारी कहानी में? अभी तक हमने हमारी कहानी में पढ़ा कि जो कॉलोनियल रूल आया, ठीक है, जब ब्रिटिश ऑफिशियल्स ने एक तरह से कब्जा कर लिया देश के ऊपर, ठीक है, तब क्या इंपैक्ट हो रहे थे हमारी कंट्री में। अब हमारी कंट्री में हम मेनली देख रहे हैं Tribals के पर्सपेक्टिव से, ठीक है। तो उसमें हमने देखा कि ट्राइबल चीफ्स की पोजीशन डिक्लाइन हो गई, शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स को कोई दिक्कतों का सामना करना पड़ा, लेकिन अल्टीमेटली उन्होंने भी बराबर की टक्कर दी शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स ने। अब हम उसी चीज को जोड़ेंगे किस टॉपिक के साथ में, इस टॉपिक के साथ में कि जब कॉलोनियल रूल आया होगा, ठीक है, अंडर द कॉलोनियल रूल कुछ फॉरेस्ट लॉज भी बनाए होंगे, ठीक है। अब ट्राइब्स जो रहते हैं, तो ट्राइब्स और फॉरेस्ट, इन दोनों के बीच में बहुत गह-, अ, क्या एकदम घनिष्ठ दोस्ती होती है, ठीक है, बहुत गहरी दोस्ती होती है एक तरह से देखा जाए, क्योंकि ट्राइब्स पूरी तरह से डिपेंडेंट होते हैं फॉरेस्ट पे, ठीक है, और वो फॉरेस्ट के अलावा और कुछ किसी, मतलब आदिवासियों ने क्यों कहा जा रहा है, क्योंकि वो जंगलों में रह रहे हैं, ठीक है, वहीं पैदा हुए, वहीं रहना, सारी चीजें वहीं करना, तो इस सेंस में उनका जो झुकाव है वो किस तरफ ज्यादा रहता है, फॉरेस्ट के टुवर्ड्स, ठीक है। उनके देवी देवता सारे फॉरेस्ट से जुड़े हुए हैं, पेड़, नदी, पहाड़, इन सारी चीजों में उनका क्या, अ, पूरी दुनिया बसी हुई है एक तरह से, एक ट्राइबल कम्युनिटी की, ठीक है। अब क्या होता है कि जब कॉलोनियल ऑफिसर्स क्या लाते हैं, फॉरेस्ट लॉज ले आते हैं, उनके लिए फॉरेस्ट क्या है, सोर्स ऑफ इनकम है बस। किसके लिए? कॉलोनियल ऑफिसर्स के लिए। उन्होंने देखा कि यहाँ टिम्बर है बहुत सारे, लकड़ी काटेंगे और लकड़ी काट के ले जाएंगे, पैसा कमाएंगे बस। लेकिन यहाँ तो एक इंसान के क्या है, पूरे सेंटिमेंट्स जुड़े हुए हैं ना फॉरेस्ट से, तो ट्राइब्स का फॉरेस्ट के साथ में रिलेशन तो बहुत क्या इंटरलॉक्ड है, बहुत, अ, घनिष्ठ रिश्ता है, ठीक। और ये फॉरेस्ट लॉज जब लाए तो फॉरेस्ट लॉज लाने के बाद में दिखती बात है कि ट्राइब्स के ऊपर कहीं ना कहीं नेगेटिव इंपैक्ट हुआ ही होगा। तो हम उसी चीज को पढ़ने वाले हैं, what was the negative impact of forest laws on tribes, ठीक है। आगे देखो अब क्या होता है, therefore changes in forest laws had a considerable effect on tribal lives. जो अभी मैंने समझाया कि जिस तरह से फॉरेस्ट लॉज आएंगे तो those forest laws would have a considerable impact on the lives of tribes, ठीक। Forest were declared as state property, some forest were classified as reserve forest. इस चीज को समझो। सबसे पहले ये जो फॉरेस्ट लॉज आए, ठीक है, सो कॉल्ड फॉरेस्ट लॉज जो डेवलपमेंट के लिए आए थे, लेकिन कहीं ना कहीं वो ट्राइब्स के राइट्स को कुचल गए। तो वहां पे, अ, फॉरेस्ट लॉज में पहले तो उन्होंने क्या बोल दिया कि जो भी फॉरेस्ट है, अभी तक क्या होता था फॉरेस्ट लॉज नहीं आने से पहले, फॉरेस्ट किसके हैं तो भगवान के हैं, मतलब ऐसा माना जाता है किसके हैं, सब कुछ प्रकृति का है, क्या तेरा क्या मेरा है, तो सब कुछ प्रकृति का है, इस तरह की सोच रखी जाती थी। फॉरेस्ट का कोई ओनर थोड़ी ना था। लेकिन फिर क्या होता है, फिर ये फॉरेस्ट लॉज के आने के बाद में ऐसा बोल दिया कि forest is the state property. Forest is a state property मतलब क्या है कि अब जंगलों पे किसका अधिकार होगा, जंगलों पे अधिकार होगा गवर्नमेंट का। गवर्नमेंट किसकी, ब्रिटिश, ठीक है। तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्या कर दिया, ये बोल दिया कि सारे के सारे जंगल मेरे हैं, ठीक है, मेरे इन द सेंस ब्रिटिश के हैं, मैं ब्रिटिश नहीं हूं और, ठीक। तो सारे के सारे जंगलों को क्या कर दिया, forest were declared as state property, state property declare कर दिया, ठीक। Some forest were classified as reserved forest, ये भी एक इंटरेस्टिंग चीज है। कुछ फॉरेस्ट को क्या बताया उन्होंने, कुछ फॉरेस्ट को उन्होंने बताया रिजर्व्ड फॉरेस्ट की तरह। रिजर्व फॉरेस्ट क्या होते हैं ये मैं बताता हूं। तो रिजर्व फॉरेस्ट में उन्होंने डिक्लेयर कर दिया कि ये जो एरिया है it is being reserved for quality timber. अब ये ये जो जैसे पूरा जंगल है, सपोज ये पूरा जंगल है, तो पूरे जंगल में उन्होंने बोलते इतने एरिया में जितना भी टिम्बर है, ये टिम्बर जो है तो बहुत अच्छी क्वालिटी का टिम्बर दिख रहा है, इतने एरिया को रिजर्व फॉरेस्ट डिक्लेयर कर दो, यहां से कोई भी किसी भी प्रकार का सामान बाहर ले जा नहीं सकता, सिंपल। तो उन्होंने रिजर्व फॉरेस्ट डिक्लेयर कर दिया। अब जब ये फॉरेस्ट लॉज में इस तरह के लॉज बनाए गए कि स्टेट प्रॉपर्टी डिक्लेयर कर दो, रिजर्व फॉरेस्ट कर दो, तो यहां जो बेचारे ट्राइब्स रह रहे होंगे उनको बाहर भगाया होगा, ठीक है, जंगलों से निकाल दिया गया होगा। जो ट्राइब्स जाते थे वहां से कुछ फॉरेस्ट प्रोडक्ट कलेक्ट करने के लिए, हंटर गैदरर्स थे, तो वो हिरण उधर भागते भागते चले गया, तो हिरण बोर्ड थोड़ी ना देखेगा कि रिजर्व फॉरेस्ट है तो अंदर नहीं जाना है। अब वो हिरण के पीछे पीछे हंटर्स भी जाएंगे, अब हंटर्स चलेगा तो ब्रिटिशर्स ने पकड़ लिया, तो ब्रिटिशर वो ट्राइब्स को हंट करने लगे। तो इस तरह से बड़ी दिक्कतें आने लगी। इंपैक्ट की अगर बात की जाए तो it was having a negative impact on the lives of tribal communities. Tribal communities were suffering a lot, ठीक है। ये सारा सब कुछ मैंने आपको बताया। अब अगर उसे देखें पॉइंट वाइज, तो जैसे जो शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स थे, शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स तो क्या है, अब फॉरेस्ट स्टेट प्रॉपर्टी बोल दी तो शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स पेड़ नहीं काट सकते थे, वो एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट नहीं हो सकते थे, उन्हें बड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ा, ठीक है। हंटर गैदरर्स जो थे, तो जैसे मैंने बताया कि हंटर गैदरर्स को तो फॉरेस्ट में जाना ही पड़ता था, फॉरेस्ट प्रोड्यूस जो है तो फॉरेस्ट प्रोड्यूस कलेक्ट करने के लिए, मान लो हंटिंग करते करते अंदर चले गए तो उनकी लाइफ पे भी एक नेगेटिव इंपैक्ट पड़ा ही होगा, दिखती बात है जब एरिया को रिजर्व डिक्लेयर कर दिया, स्टेट प्रॉपर्टी डिक्लेयर कर दिया। आगे अगर देखें होम ऑफ द ट्राइब्स, अब देखो क्या मैंने बताया कि ट्राइब्स और फॉरेस्ट का बहुत घनिष्ठ रिश्ता है, एकदम इंटर रिलेटेड है दोनों एक दूसरे के ऊपर, बहुत ज्यादा इंटरडिपेंडेंट है। अब उन्हीं ट्राइब्स का घर अगर बोला जाए तो ऐसा थोड़ी ना कि कहीं किसी कॉम्प्लेक्स में या फिर कह सकते हैं कि किसी फाइव स्टार होटल में रहते थे ट्राइब्स, उन उन लोगों का क्या है, उन लोगों का तो घर उसी जंगल में हुआ करता था। अब जब आप बोल रहे हो कि उसी जंगल में एक एरिया रिजर्व्ड होगा, अब रिजर्व जंगल से आप उन्हें बाहर निकालोगे तो forest was the home of tribes, ठीक है, it was considered as the abode for them, ठीक है, वो उनका आशियाना था, ठीक। अब जब वो उनका आशियाना था तो अब आप फॉरेस्ट लॉज के चलते क्या करोगे, उन्हें वहां से निकालोगे, कहां जाएंगे बेचारे, ठीक है। तो उन्हें कहीं ना कहीं जैसे अधिकतर यही हुआ, पता है आप आज आज देखोगे ना, मैं रिलेट करना टॉपिक से बाहर चल के मैं आपको एक चीज बताता हूँ। अधिकतर कंस्ट्रक्शन साइट्स में अगर जो वर्कर्स आपको दिखेंगे मेहनत करते हुए, ठीक है, तो वो कहाँ से आए हैं, वो ट्राइब्स थे, कभी कहीं किसी जंगल में रहा करते थे, अब वहां पे माइनिंग्स, ठीक है, गवर्नमेंट ने बाहर निकाल दिया, तो तरह तरह की समस्याएं। अब वो वहां पे से जब निकल आया तो ऐसा भी नहीं कि कहीं और किसी गांव में उनको रखा जाएगा या फिर ये वो, तो वो शहर में आ जाते हैं, काम कुछ नहीं आता है तो मेहनत का काम करेंगे, कंस्ट्रक्शन साइट्स पे काम करेंगे। कभी बैठना और उनसे पूछना कि आप कहाँ से आए हो, कैसे आए हो, थोड़ा हिस्ट्री आपको समझ में आएगी। हिस्ट्री हमेशा किताबों में नहीं मिलेगी, ठीक है, ये सिर्फ एक पढ़ने का तरीका है, बाकी फील करना होगा ना अगर जिस दिन हिस्ट्री को, तो उस दिन रोड पर निकल जाना और चीजों को बस क्या व्हाट के साथ में पूछ लेना, क्या, क्यों, कैसे, सारी चीजें समझ में आने लगेगी अपने आप, ठीक है। अब आगे आ जाओ वापस टॉपिक पे। तो some forest were classified as reserve forest, यहां हो गया रिजर्व फॉरेस्ट डिक्लेयर होने के बाद में इंपैक्ट शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स पे क्या रहा, हंटर गैदरर्स पे क्या रहा, और जब जो ट्राइब्स उसे अपना आशियाना अपना घर समझते थे उन्हें जब वहां से निकाला गया तो उनके ऊपर भी नेगेटिव है, स्वाभाविक है कि नेगेटिव इंपैक्ट ही हुआ होगा। फाइन। अब देखो ये सारा सब कुछ कर दिया उन्होंने, सबको बाहर निकाल दिया, ब्रिटिशर्स बड़े खुश हो रहे हैं क्या कि अब तो क्या है पूरा जंगल अपना है, पैसे कमाएंगे। अब सवाल ये आता है कि वो जंगल में से आप पेड़ काटोगे कैसे, खुद जाओगे क्या, ठीक है। तो ब्रिटिश ऑफिशियल्स ने वो सोचा हाँ यार हमें आ, लेबर की तो जरूरत पड़ेगी, अब लेबर कहां से लाएं, तो जिन ट्राइब्स को आपने बाहर निकाला है क्या वो वापस आ सकते हैं, तो नहीं वो वापस वो आएंगे तो लेकिन उसमें तो हमारा नुकसान है, ठीक है। तो ब्रिटिशर्स बड़े चालाक तो थे, ये तो आपको मानना पड़ेगा, पुराने चैप्टर्स में भी बताया, अभी फिर से बता रहा हूं। फिर उन्होंने चतुराई एक चाल चली, क्या चाल चली उन्होंने, अब यहां पर उन्होंने ये बोल दिया, ठीक है। तो उन्होंने सोचा from where would the forest department get its labour to cut trees for railway sleepers and to transport logs, ठीक है। रेलवेज का काम चल रहा है, ठीक है, उस समय रेलवेज का डेवलपमेंट हो रहा था, एकदम बढ़ चढ़ के रेलवेज बनाई जा रही थी। तो आज तो क्या होता है कंक्रीट होते हैं, लेकिन उस समय पे रेलवेज के जो स्लीपर्स होते हैं, स्लीपर समझते हैं, ये जो ऐसे इस तरह से दोनों ट्रैक्स को बिछाने के लिए जो स्लीपर्स लगाए जाते हैं, तो ये स्लीपर जिसपे हम दौड़ना पसंद करते हैं, एक एक स्लीपर जंप करके, ठीक है, एक एक स्लीपर पे जाना चाहते हैं, कभी गिरते हैं मुंह के बल, तो वो सारी चीजें जो होती है, तो वो स्लीपर जो होते हैं, ठीक, इन स्लीपर के कंस्ट्रक्शन, इन स्लीपर को काटने के लिए, इन स्लीपर को जंगलों से निकाल के लाने के लिए, मतलब पेड़ काट के स्लीपर बनाने के लिए फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को बाद में समझ में आया कि यार हमें लोग तो चाहिए रहेंगे, ठीक है, काम करवाने के लिए लोग तो चाहिए रहेंगे। तो फिर उन्होंने एक स्ट्रेटेजी बनाई, क्या बनाई स्ट्रेटेजी वो समझना, ठीक है। तो therefore colonial officials came up with a solution, ठीक है, they came up with a solution and what was the solution? Small patch of land was to be given to jhum cultivators, ठीक, जैसे मैंने आपको बताया कि उन्होंने जुम कल्टीवेटर्स को भगा दिया, बोल दिया कि अब दिखना मत इधर, पेड़ काटने मत आ जाना। लेकिन बाद में जब उन्हें समझ में आया कि उन्हें क्या चाहिए रहेंगे, लेबर्स चाहिए रहेंगे, तो उन्होंने फिर से बुला लिया जुम कल्टीवेटर्स को, आओ ना आप, ठीक है, आप ही का तो जंगल, इस तरह से बुलाया। बुलाने के बाद में क्या बोला कि we will be giving you small patches of land, ठीक है, हम आपको छोटे छोटे हिस्से दे देंगे जमीन के, कि ये यहां से यहां तक आपकी जमीन हो गई, ठीक है, आप इस पे खेती करना। शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स भोले भाले से ट्राइब्स थे, वो खुश हो गए, बहुत अच्छी बात है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि ब्रिटिशर्स इतने दयालु कब से हो गए, क्यों जमीन दी उन्होंने, ब्रिटिशर्स को क्या फायदा रहा होगा। तो देखो ये ब्रिटिश कॉलोनियल ऑफिशियल्स है, ठीक है, ये अपना फायदा तो पहले देखेंगे। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने बोला कि हम ये जो आपको स्मॉल पैच ऑफ लैंड दे रहे हैं ना, ये आपको दहेज में नहीं दे रहे हैं, ठीक है, इस स्मॉल पैच ऑफ लैंड के बदले में क्या करना होगा, आपको कुछ करना होगा हमारे लिए। तो in return those who lived in the villages would have to provide labour to the forest department and look after the forest, ठीक है। तो उन्होंने बोल दिया कि हम आपको ये पैच ऑफ लैंड देंगे, आप आसपास गांव में रहो, खेती यहां करो, लेकिन हमें जब जरूरत रहेगी, हमारी लकड़ी कटवाने के लिए जब जरूरत लगेगी हमें, उस समय तुम्हें हमारे यहाँ लेबर बन के आना पड़ेगा, ठीक है। तो those who live in the villages would have to provide labour to the forest department and look after the forest, जंगलों का ध्यान रखो और लेबर की तरह काम करो, ये शर्त रख दी उन्होंने। तो जैसे आप देख रहे हो कि ये एग्रीमेंट वगैरह साइन करवा लिए ऐसे। अब एग्रीमेंट क्या, वो तो सीधी बात ही कर ली होगी, Tribals भोले भाले से मान गए, ठीक है। तो therefore forest department established forest village. अब जो रिजर्व विलेज बनाए थे ना उन्होंने, देखो अभी भी चालाक है, तो बोल दिया कि लकड़ी हम तुमसे यहां से कटवाएंगे, और एक जो थोड़ा सा मतलब जहां अच्छा टिम्बर नहीं था तो वो वाला एरिया दे दिया उन्हें, उन, बोल दिया क्या कि यहां पे तुम पेड़ काट लो और यहां पे क्या अपनी खेती करते रहना। तो कुछ एरियाज को फॉरेस्ट विलेज के नाम से क्या कर दिया, डिक्लेयर कर दिया। तो फॉरेस्ट लॉज में यह भी चीज लाई गई कि अलग अलग क्लासिफिकेशन कर दिए। नाइन्थ क्लास में आप पढ़ोगे इस चीज को, एक चैप्टर पढ़ोगे स्पेसिफिकली, ठीक है, तो उस चैप्टर में आपको समझ में आएगा कि हाँ किस तरह से चीजें हुई थी। तो फॉरेस्ट विलेज डिक्लेयर कर दिया, रिजर्व विलेज, फॉरेस्ट विलेज, इस तरह से अलग अलग फॉरेस्ट की कैटेगरी बना दी। फॉरेस्ट विलेज में आ जा सकते थे, हंटर गैदरर्स जो थे तो अपने प्रोडक्ट्स कलेक्ट कर सकते थे, उसके बाद में शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स वहां पे जुम कल्टीवेशन को परफॉर्म कर सकते थे। बदले में क्या करना होगा उन्हें, एज ए लेबर काम करना होगा। और ये जो पूरी स्ट्रेटेजी लगाई है ना, ये पूरी स्ट्रेटेजी लगाई उन्होंने फॉर चीप लेबर्स, ताकि उन्हें सस्ते लेबर मिल सके। अब देखो क्या है, आप अभी तक सोच रहे होंगे कि सहना पड़ रहा है कितना, ठीक है, किसे, ट्राइब्स को। अब आपके मन में ये भी सवाल आया हो कि were they happy with this, ठीक है, कि ये जो पूरा सेटलमेंट लगाया फॉरेस्ट लॉज के अंदर में, उनको पहले तो एक्सपेल कर दिया, फिर बुला लिया, ये सारी चीजें, तो क्या उससे ट्राइब्स खुश थे? तो देखो मरता क्या नहीं करता, ठीक है। तो ट्राइब्स ने ये सोचा कि यार चलो कुछ नहीं है उससे तो यही अच्छा, लेकिन जब निकाले गए होंगे, ठीक है, जब अपने राइट्स, अपने जो ट्रेडिशनल राइट्स जो आ, कह सकते हैं कि पीढ़ियों से जिस चीज को वो इंजॉय करते आ रहे हैं, जब उन सारे राइट्स से उन्हें क्या किया गया, डिप्राइव किया गया होगा, तो इतनी आसानी से उन्होंने हार नहीं मानी होगी, ठीक है। Many tribal groups reacted against the colonial forest laws. तो ये जो कॉलोनियल फॉरेस्ट लॉज बनाए थे, तो many tribal groups reacted against those tribal forest laws, they disobeyed the new rules, ठीक है। जो नए रूल्स बनाए तो बोल दिया रूल्स बना लो तुम, हम ओबे ही नहीं करेंगे, डिसोबे करेंगे तो रूल्स क्या क्या करोगे, जेब में रख के ले जाओ अपने रूल्स को, ठीक है। तो they disobeyed the new rules, they continue to practice what was considered as illegal, ठीक है। जिस चीज को इलीगल कंसीडर किया गया, इलीगल क्या कि आप रिजर्व फॉरेस्ट में से पेड़ नहीं काटोगे, ट्राइब्स ने बोला रुको जरा दो मिनट, ठीक है, वो रिजर्व फॉरेस्ट में जाते थे, चोरी छुपे पेड़ काट के लाते थे। तो यहाँ पे कंफ्लिक्ट्स देखने को मिलते थे अधिकतर, ठीक है। ट्राइब्स मानने को तैयार नहीं थे, ये पनिशमेंट देते थे, वो लॉस तोड़ते थे, ये सारी चीजें चलती रहती थी। At many times they rose up in rebellion, तो बहुत सारे, एक नहीं दो नहीं बहुत सारे। और सबसिक्वेंट चैप्टर्स में, सबसिक्वेंट क्लास में आप पढ़ोगे, नाइन्थ नाइन्थ में वगैरह में समय पढ़ोगे कि ट्राइब्स जो हैं तो अल, हर बार अलग अलग जगह अलग अलग ट्राइब्स क्या होते हैं रिबेलियन में, ठीक है, क्या क्या कह सकते हैं कि उन्होंने एक तरह से विद्रोह करा किस चीज का, ये जो फॉरेस्ट लॉज आते थे। तो बस्तर रिबेलियन आप पढ़ोगे नाइन्थ क्लास में, और तरह तरह के बहुत सारे रिबेलियंस, ठीक है। और सिर्फ इंडिया से मतलब नहीं, जगह जगह ट्राइब्स ने एट टाइम्स रिवॉल्ट किया है, ठीक है, किसके अगेंस्ट में, ऑपरेसिव फॉरेस्ट लॉज के अगेंस्ट में। So this was all about forest laws and their impact. आया समझ में? तो यहां तक सारी चीजें पढ़ ली हमने। अब Next Video लेक्चर में हम क्या पढ़ने वाले हैं, दी प्रॉब्लम विथ ट्रेड, ठीक है, तो नेक्स्ट टॉपिक में हम क्या पढ़ेंगे, ये डिस्कस करेंगे कि फॉरेस्ट, जैसे कॉलोनियल रूल आया तो हमने देख लिया ट्राइब्स के ऊपर, शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स के ऊपर, फिर उसके बाद में शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स के ऊपर के बाद में जो फॉरेस्ट लॉज बनाए गए, इन सारी चीजों का क्या इंपैक्ट रहा। अब नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे कि जो ट्रेड होता था उस ट्रेड में कोई दिक्कत आई क्या ट्राइब्स को, ठीक है, क्योंकि ट्रेड भी एक इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ अर्निंग था ना उनके लिए। अब जैसे भी चाहे घाटा खा के पैसा कमाते थे लेकिन कुछ पैसा तो आता था बेचारों के लिए, तो वो ट्रेड पे क्या इंपैक्ट पड़ा, वो सारा सब कुछ हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। आई होप चीजें यहां तक समझ में आई है। किसी प्रकार का डाउट है, कंफ्यूजन है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे दी प्रॉब्लम विथ ट्रेड। देखिए, अभी तक हमने ये समझते हैं कि कॉलोनियल रूल में किस तरह से ब्रिटिशर्स परेशान कर रहे थे, ब्रिटिश कॉलोनियल ऑफिसर्स परेशान कर रहे थे, उनके द्वारा बनाए गए लॉज परेशान कर रहे थे ट्राइब्स को। अब हम देखेंगे कि ट्राइब्स जो हैं तो ये ट्रेड में भी परेशान हो रहे थे, ठीक है। और ट्रेड करने वाले कौन है, दिखती बात है तो ब्रिटिश ऑफिशियल्स कहीं ना कहीं उस चेन में आए ही जाएंगे, लेकिन उसके साथ साथ में हमारे जो ट्रेडर्स थे ना, हमारे इंडिया के जो ट्रेडर्स थे, उन लोगों ने भी ट्राइब्स को परेशान किया। कैसे, पूरी पिक्चर मैं आपको समझाता हूं कॉम्प्रिहेंसिवली इस वीडियो लेक्चर में। देखिए तो क्या होता है, traders and money lenders came to the tribal area. तो नाइनटीन सेंचुरी, एटीन सेंचुरी में क्या देखने को मिला कि बहुत ज्यादा ट्रेडर्स, बहुत ज्यादा मनी लेंडर्स, ठीक है, लाला जी रहते थे, हैं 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 करते हुए आते थे और आ, क्या पैसे लेके आते थे, ठीक है। कहां पे आने लगे, केम टू ट्राइबल एरियाज, तो जंगलों में जाते थे वो, बड़ा इंसान, पैसे वाला इंसान जंगलों में जाना चालू कर दिया उसने। तो ट्राइब्स सोचते थे कि यार पता नहीं क्यों आ रहे हैं, फिर, फिर वो क्या क्यों जाते थे, क्या बोलते थे, they were, they wanted to buy forest produce, ठीक है। तो फॉरेस्ट प्रोड्यूस, हनी हो गया, कुकून हो गया, ये सारी चीजें। ऑफरिंग कैश लोन्स, तो ट्राइब्स को पैसे देते थे आगे लेके, ये लो पैसे लो यार, ठीक है, एंजॉय करो इस तरह से। And asking them to work for wages, और ट्राइब से क्या बोलते थे कि तुम हमारे मजदूर की तरह काम कर लो, हम तो पैसे दे देंगे तुम्हें, चिंता मत करो, मेरे घर आ जाया करो, ठीक है, तो मेरे घर खेती कर दो, ये कर दो, वो कर दो। और आपने देखा होगा कि अधिकतर जो बड़े बड़े किसान रहते हैं, आज भी ये सिस्टम है, तो वो क्या करते हैं, कई रूरल एरियाज में जाके, गांव में जाके, जंगलों में जाके क्या करते हैं, वहां से आ, यंग मैन को ले आते हैं बहुत सारे, ठीक है, और अपने यहाँ काम करवाते हैं, कम पैसों पे काम करवाते हैं। वो पढ़े लिखे नहीं होते, उन्हें नहीं पता होता है मिनिमम वेजेस क्या होती है, तो इस तरह से सिस्टम चलता है। देखो कमजोर जो रहता है उसे सब एक्सप्लॉइट करने की कोशिश करते हैं, वही यहाँ पे भी हुआ। तो बहुत सारे ट्रेडर्स, मनी लेंडर्स जाते थे किसके पास में, तो ट्राइबल एरियाज में जाते थे। ट्राइबल एरियाज में जाने के बाद में क्या करते थे वो लोग, फॉरेस्ट प्रोड्यूस डिमांड करते थे, ठीक है, उनको कैश लोन देते थे, वेज वेजेस पे, कम वेजेस पे काम करने के लिए अपने बुलाते थे। और ट्राइब्स भोले वाले होते थे तो कर देते थे, चलो ठीक है पैसा मिल रहा है, ठीक है, इस तरह से कर दिया करते थे। लेकिन फिर क्या होता है कि उन्हें बाद में चीजें समझ में आती है, ठीक है, ट्राइब्स को बाद में चीजें समझ में आती है कि दे वर बीइंग एक्सप्लॉइटेड, कैसे एक्सप्लॉइट हो रहे थे। तो उस चीज को हम एक सिल्क ग्रोअर्स जो रहते हैं, ठीक है, जो जो ट्राइब्स सिल्क के लिए आ, कह सकते हैं कि सिल्क वॉर्म जो आता तो उसको रियर करते थे, उसे पालते थे ना, तो वहां से आपको कहानी रिलेट करता हूं, ठीक है। Take a look on the case of silk grower, ठीक है। अब देखो आप यहाँ पे सोच सकते हो कि यार ये जा तो रहे हैं वहां पे पैसा वैसा दे रहे हैं तो उसमें बुरा क्या है, व्हाट्स बैड इन इट। लेकिन आप समझना ना कि मनी लेंडर्स और ट्रेडर्स अगर एक इक्वल डील करके आते, एक ऐसी डील करके आते जहां पे दोनों इक्वल फ्रंट पे दोनों को फायदा हो रहा तो समझ आता, लेकिन वो उन्हें एक्सप्लॉइट कर रहे थे तो it was definitely a bad idea, ठीक है। व्हाट्स बैड इन इट तो पूछने का सवाल ही नहीं है, क्यों पूछा आपने, ठीक। अब आगे देखो, तो अब ये सिल्क ग्रोअर का अगर हम केस देखें तो quality of Indian silk, quality Indian silk was demanded all over the world. तो इंडियन सिल्क जो होता था ना, खास करके जैसे मैं आपको बताता हूं, इंडियन सिल्क में भी उड़ीसा वगैरह वाला जो एरिया है, तो वहां पे उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, झारखंड, ये जो लगा हुआ पूरा पॉइंट है, तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जो सिल्क ग्रो होता था उसकी बहुत डिमांड थी ऑल ओवर द वर्ल्ड, आज भी है, ठीक है। तो quality Indian silk was demanded all over the world, और इसी कारण से उसका एक्सपोर्ट बहुत ज्यादा होता था। एक्सपोर्ट मतलब क्या होता है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट समझते हो? चलो समझाता हूं। देखो, जब आप किसी देश से कुछ सामान बाहर पहुंचाते हो तो वो एक्सपोर्ट हो गया, जब आप किसी देश में सामान अंदर बुलाते हैं इंपोर्ट, ठीक है, तो वो इंपोर्ट हो गया। तो एक्सपोर्ट इंपोर्ट जो होता है, तो क्या होता था कि क्योंकि Indian silk was of high quality, तो it was being exported all over the world, exports बहुत ज्यादा बढ़ रहे थे। अब एक्सपोर्ट्स बहुत ज्यादा बढ़ रहे थे, उसके चलते क्या होता है, East India Company encouraged silk production. तो ईस्ट इंडिया कंपनी भी क्या करती थी, सिल्क प्रोडक्शन को बहुत बढ़ावा दे रही थी। ट्रेडर्स से बोलती थी कि जाओ तुम सिल्क लेके आओ, हमें बेचो, हम इसे दूसरे देश में बेचेंगे। क्या था, तो कंसेप्ट सीधा था, सब ये सोचते थे एक बार हमारे पास पैसा पैसा हो जाए बहुत सारा, हम अक्षय कुमार की तरह कि पैसा कमा ले पैसा कमा ले, ठीक है। तो अपार्ट फ्रॉम दी जोक, ये तो मूवी का सीन है। तो अब क्या होता है कि आ, ये पूरा सिस्टम था कि इंडियन क्वालिटी, इंडियन सिल्क की बहुत क्वालिटी थी, उसका एक्सपोर्ट होता था। ईस्ट इंडिया कंपनी उसको चाहती थी कि ज्यादा से ज्यादा और एक्सपोर्ट किया जाए। अब आप बोलोगे इसमें ट्राइब्स कहाँ हैं, तो भैया जो सिल्क वॉर्म को रियर करने वाला, जो पालने वाला, वो ट्राइब्स ही है। तो अल्टीमेटली जो पॉइंट ऑफ ओरिजिन है जहां से आपको सिल्क मिलेगा वो ट्राइब्स हैं। तो आप देखो, दिखती बात है, अगर मान लो आपको मार्कर खरीदना तो मार्कर जो बना रहा है उसे भी तो प्रॉफिट होना चाहिए ना। लेकिन दिक्कत ये होती थी कि ये पूरी चेन में जहां पैसा दिख रहा था सभी को, ठीक है, तो वो जो पैसा दिख रहा था उसमें कौन अपने प्रॉफिट सेक्शन से डिप्राइव हो रहा था, ट्राइब्स। कैसे ये समझो, तो जैसे झारखंड में हजारीबाग, ठीक है, और यहाँ पे जो ट्राइब्स हैं सांथालास, तो सांथालास जो ट्राइब्स हैं तो they they use to rear cocoons. आज भी ट्राइबल ग्रुप्स कुकून रियर करते हैं, ठीक। कुकून क्या होते हैं, तो सिल्क वॉर्म का वो जो कवर होता है जिसमें जिससे सिल्क बनता है ना, वो कुकून को क्या करते थे, रियर करते थे। कौन, सांथाला ट्राइब्स। अब सांथाला ट्राइब्स क्या करते थे, तो वो कुकून रियर करके रखते थे। अब उनके पास में कौन चले जाते थे, ट्रेडर्स, ट्रेडर्स के एजेंट जाते थे। तो अधिकतर क्या होता था कि traders send their agents to these tribal communities. क्यों, नाश्ता पानी करने के लिए नहीं, वो ट्राइबल कम्युनिटीज के पास में अपने एजेंट्स को पहुंचाते थे ताकि एजेंट्स उनसे क्या ले सके, वो कुकून ले सके। अब एजेंट्स क्या करते थे, उनको एडवांस लोन दे देते थे, advance loan and collected cocoon from tribe. तो ट्रेडर्स ने क्या बोल दिया कि अच्छा आप कुकून रेयर करते हो, ये लो, ये पचास रुपए ले लो, ठीक है, पचास रुपए में अब क्या है, तो बहुत कम दामों में, एक रुपए में, दो रुपए में, तीन रुपए में हजारों कुकून्स खरीद लेते थे ट्रेडर्स, ठीक है। तो ये ट्रेडर्स के जो एजेंट जाते थे। अब दिखती बात है कि ट्राइब्स ये सोच रहे हैं कि यही कीमत चलती होगी, यही मतलब इसी तरह से सिस्टम चलता होगा, तो ट्राइब्स भोले भाले से मान जाते थे बात और ये एडवांस लोन ले लेते थे। तो अब एडवांस लोन लेने के बाद में फंस से भी गए हैं वो, तो वो दे देते थे कि यार ठीक है चलो ये ले लो, मतलब कि ये कुकून ले लो, आप हमें पैसे दे दो, ठीक। अब इसमें प्रॉब्लम्स क्या थी, प्रॉब्लम समझना, ठीक है। प्रॉब्लम ये थी कि purchase at very low price, तो ये जो एजेंट्स आते थे तो ये कुकून बहुत कम दाम पे खरीदते थे, जैसे मैंने बताया, तो वो एडवांस भी दे जाते थे, तो एडवांस में भी कम पैसा, बहुत कम दाम पे कुकून खरीदते थे और sold at very high price. तो these cocoons, cocoons were being purchased at very low price and were being sold at very high high price. तो इनसे जितने जिस दाम में खरीद रहे हैं उससे पांच गुना दाम में ज्यादा बेच रहे हैं, ठीक है। एक रुपए में खरीदा, पांच में बेचोगे। तो यहां जो आ, मेहनत कर रहा है, जो जो ट्राइबल ग्रुप्स मेहनत करके उन्हें पालते थे सिल्कवॉर्म को, जो कुकून रियर करते थे, तो उन्हें तो कुछ नहीं मिला, एक रुपया मिला, ठीक है। और आपने क्या करा, आपने कुछ नहीं किया, बस जंगल, शहर से जंगल में आए हो, यहां से सारा सामान ले लिया है, अब ले जाके कहीं बेच दोगे और पूरा पैसा जितना उस आ, पालने वाले इंसान ने नहीं कमाया है उससे डबल डबल छोड़ो, पांच गुना पैसा आप कमा रहे हैं। तो ये क्या होता है, इसमें हम देख रहे हैं कि जो मिडिल मैन है, ठीक है, मिडिल मैन कौन हो गया, middle man so called middle man होगा ये एजेंट, ये ट्रेडर, जो क्या कर रहे हैं, खुद कुछ नहीं कर रहे, बस यहां से ले रहे हैं वहां दे रहे हैं। और ये मिडिल मैन क्या कर रहे हैं, सबसे ज्यादा प्रॉफिट बना रहे हैं। Middle man made huge profit. अब जब बहुत ज्यादा इन्होंने प्रॉफिट बनाया तो इसकी समस्या देखो, ठीक है। Therefore many tribal groups saw the market and trader as their main enemies, ठीक है। तो Tribals भी भोले थे लेकिन मूर्ख नहीं थे, समझना, Tribals भोले थे लेकिन मूर्ख नहीं थे, तो उन्होंने समझ में आने लगा कि ये जो मिडिल मैन है ये तो हमें एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। तो therefore many tribal groups saw the market and traders as their main enemies, तो उन्होंने अपना मेन uh, दुश्मन इन uh, लोगों को मान लिया। आया समझ में? तो दिस वाज ऑल अबाउट, ये हमने आपको बताया किस बारे में, दी प्रॉब्लम विथ ट्रेड। तो ट्रेड के साथ में भी क्या थी, बहुत सारी समस्याएं थी। तो अभी तक हम देख रहे हैं कि कॉलोनियल रूल में किस तरह से एक नेगेटिव इंपैक्ट सहन करते आ रहे हैं कौन, Tribals. अब एक और नेगेटिव, एक और डार्क फेस जो है तो हम नेक्स्ट टॉपिक में पढ़ेंगे कि क्या नेगेटिव इंपैक्ट जो हुआ है ट्राइबल कम्युनिटीज के ऊपर। वो है कि उन्होंने अपना अब जब अपना घर बार सब छोड़ा तो अब जब बाहर गए तो उन्हें नए काम ढूंढना पड़ा और नए कामों में बड़ी दिक्कत आई। The search for work is your next topic, ठीक है। तो यहां तक चीजें क्लियर हो गई है। I hope किसी प्रकार का डाउट नहीं है। अगर डाउट है भी तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to Magnet Brains.
इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे द सर्च फॉर वर्क। कहां से आया ये टॉपिक, चलिए रिलेट करते हैं। हमने देखा अभी तक कि कॉलोनियल रूल के अंदर जो ट्राइबल कम्युनिटीज थी उन्होंने तरह तरह से प्रॉब्लम्स फेस करी। अब जब तरह तरह से प्रॉब्लम्स फेस कर रहे थे तो उन प्रॉब्लम्स में एक प्रॉब्लम ये भी थी, उन्हें काम ढूंढना पड़ रहा था। अब आप बोलोगे काम क्यों? क्यों? क्योंकि वो तो जंगलों में रह रहे थे, शिफ्टिंग कल्टीवेशन परफॉर्म करते थे, हंटर गैदरर्स थे, सेटल्ड कल्टीवेटर्स थे, कुछ एनिमल्स को हर्ड करते थे, तो उनके पास ये इतने सारे काम थे तो सही, फिर दूसरा काम क्यों ढूंढना है? तो राजा बाबू इतनी आसान नहीं थी जिंदगी, ठीक है, उसमें भी बहुत सारे क्या थे, प्रॉब्लम्स थे। कैसे, वो मैं समझाता हूं। जो ट्राइब्स थे, जो ट्राइबल कम्युनिटीज थी, ठीक है, तो जब ये फॉरेस्ट लॉज के नाम पे एक वज्र से प्रहार किया गया उनके ऊपर, ठीक है, तो जब फॉरेस्ट लॉज आए तो they were negatively affected with this forest laws, ठीक है, ये फॉरेस्ट लॉज के आने से उनके ऊपर बहुत नेगेटिव इंपैक्ट हुआ। क्या कि उन्होंने अपनी जमीन खो दी, जो अपना स्वर्ग से भी प्यारा उनका जंगल था, तो वहां से उन्हें निकलना पड़ा, ठीक है। अब निकले तो अब ऐसा नहीं कि उनके लिए कोई फाइव स्टार होटल इंतजार कर रही है, ठीक है, अब वो निकले हैं, उन्हें अब क्या करना है, काम ढूंढना है। सबसे पहले काम क्यों ढूंढना है, वो लोग एक बहुत मेहनती थे, नहीं पेट पालने का सवाल है ना, तो उन्हें कुछ खाना है, कुछ पीना है, मान लो सर्वाइव ही करना, तो सर्वाइव करने के लिए अब उन्हें क्या काम ढूंढना होगा, ठीक। और ऊपर से क्या हुआ कि फॉरेस्ट लॉज के चलते दे आर बीइंग डिस्प्लेस्ड, ठीक है, तो उन्हें डिस्प्लेसमेंट का सामना भी करना पड़ रहा है, उन्हें उनके घर से निकलना पड़ रहा है, जंगल छोड़ना पड़ रहा है। अब वो शहरों में जाएंगे काम ढूंढने, शहरों में नहीं जाएंगे तो कहीं आ, किसी कॉन्ट्रैक्टर के पास में, या फिर मान लो वो एक ग्रुप में घूम रहे हैं, बस एक जगह से दूसरी जगह, जहां जो मिल रहा है खा रहे हैं पी रहे हैं, ठीक। अब जब वो काम ढूंढते रहेंगे इस तरह से, तो अब काम, अब ऐसा भी नहीं है कि उनके लिए कोई बढ़िया सॉफ्टवेयर कंपनी खुली हुई है कि आइए बस अब आप ही का इंतजार था, बनाइए सॉफ्टवेयर और करोड़ों रुपए कमाइए, ठीक है, स्किल्स भी नहीं है उस हिसाब से, तो काम भी कैसा मिलेगा आप सोचो। तो ये एक सिचुएशन थी जहां पे ट्राइब्स फॉरेस्ट लॉस के चलते क्या है, बहुत बुरी तरह से एक बुरी सिचुएशन में जा पहुंचे थे, ठीक है, जहां पे the question was against the survival, ठीक है, सर्वाइवल के ऊपर क्वेश्चन आ चुका था कि सर्वाइव कैसे करें। तो अब क्योंकि वहां पे पापी पेट का सवाल भी है, तो काम भी करना पड़ेगा कुछ ना कुछ। तो यहां पे देखिए क्या है, condition was worse for those tribals who had to go far from their home in search of work. और सबसे ज्यादा दिक्कत और उन्हें हुई है जिन्हें क्या है, मान लो कि यहां रहते थे कभी जंगलों में, यहां से निकाल दिया गया, अब काम यहां कहीं नहीं मिल रहा, आसपास काम कहीं नहीं मिल रहा, तो वो कहीं दूर, बहुत दूर चले गए काम ढूंढते ढूंढते। जैसे एक एग्जांपल देता हूं मैं, तो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के जो ट्राइबल कम्युनिटीज थी, मान लो वो अगर डिस्प्लेस होती है तो वो डिस्प्लेस होके कहाँ आ गए, नॉर्थ ईस्ट से नॉर्थ ईस्ट से साउथ इंडिया चले गए, ठीक है, साउथ इंडिया चले गए। अब साउथ इंडिया कैसे जाएंगे तो वो मैं बताता हूँ, ठीक है। तो उस समय पे जो मेजर इंडस्ट्रीज थी जहां पे उन्हें काम मिल पाता था, या फिर जो इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रीज, ऐसा कोई ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज, मतलब जहां पे वो काम कर सकते थे, जहां जहां पे काम करने के लिए बने हुए थे वो, तो वो कौन कौन सी इंडस्ट्रीज थी, आप ये भी सोचोगे क्या काम कर सकते थे, ठीक है। यहाँ पे क्या भी है एक तो क्या काम करते थे? अब वो काम क्या करते थे? तो देखो लेबर की तरह ही काम कर सकते थे। मैं वही बताया कि कोई सॉफ्टवेयर इंजीनियर तो है नहीं वो, तो लेबर की तरह काम कर सकते थे। तो tribals were recruited in large number to work, ठीक है। अब Tribals को ही रिक्रूट भी किया जाता था। यहां पे समझना पूरी कहानी है। देखो हर आदमी क्या कर रहा है, अपना प्रॉफिट मैक्सिमाइज करने की कोशिश कर रहा है। तो जैसे जो इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रीज में क्या जाएगा कि टी टी प्लांटेशन फील्ड्स हो गया, माइनिंग हो गई। टी प्लांटेशन फील्ड्स जैसे असम वगैरह में क्या है, चाय के जो बागान हैं, जो बागीचे हैं, तो वहां पे क्या करना है, वहां पे पत्ती तोड़ना है, ऐसे पत्ती तोड़ना है और पीछे ये जो बास्केट है इसमें डालते थे। तो अब उन्होंने सोचा कि हमें ऐसे लोग चाहिए जो सस्ते दामों पे काम कर दें, ठीक। अब ट्राइब्स जो है तो ट्राइब्स उनके पास कुछ नहीं बता, जंगलों से निकाल दिए गए, they are being displaced now. तो उसके चलते क्या बोलते थे जो ये टी प्लांटेशन ओनर्स रहते थे, वो सोचते थे कि Tribals को ले आए। Tribals were recruited in large number to work, ठीक है। तो प्लांटेशन फील्ड हो गया, माइनिंग, वहां पे भी क्या बहुत ताकत का काम रहता है माइनिंग में, आपको माइंस में जाना है, पत्थर फोड़ना है, ये सारी चीजें करना है, जान पे भी क्या रहता है, खतरा बना रहता है वहां पे माइंस में, गैस लीक वगैरह हो जाए, क्या हो जाए, कब कौन सा हादसा हो जाए कोई पता नहीं है। तो अब यहां पे क्या है कि यहां पे एक ऐसे आदमी को लाया जाए जो किसी भी कंडीशन में काम करने को तैयार हो। अब मरता क्या नहीं करता, तो ट्राइब्स वैसे भी बहुत परेशान थे, उन्होंने चलो काम ही करेंगे, तो ये होता था, ठीक है। अब अधिकतर जो ये जॉब मिलती थी उन्हें, जॉब नहीं कहेंगे वो तो एक तरह से उनका एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है। तो जब वो काम करने जाते थे तो they were recruited through contractors. अब ऐसा भी नहीं कि वो खुद चले जाएंगे वहां पे, किसी ने देख लिया कि हाँ ये ट्राइबल ग्रुप है, इन्हें काम की जरूरत है, तो कोई कॉन्ट्रैक्टर क्या करता था, मैं कॉन्ट्रैक्टर हूं जैसे कि एग्जांपल लेते हैं, ठीक है, तो मैं क्या करूंगा कि ये प्लांटेशन फील्ड है, इस प्लांटेशन फील्ड पे काम करने के लिए मुझे लोग चाहिए। अब लोग चाहिए, मुझे पता लगा कि ये ट्राइब्स को काम चाहिए, एक ग्रुप है आठ दस लोगों का, तो मैं इन्हें ले आऊंगा, ठीक है, इन्हें ले जाऊंगा और बोल दूंगा कि यहां काम करो और जो पैसे पैसे इन्हें मिलेंगे ना, तो वो पैसे इन्हें डायरेक्ट नहीं मिलेंगे, मैंने ला के दिए तो टी प्लांटेशन ओनर मुझे पैसे दे देगा। अब मैं क्या करूंगा कि हाँ इतने पैसे, इतने में से इतने इतने दे दो, काम करते रहेंगे अपने हिसाब से। तो ये जो कॉन्ट्रैक्टर्स होते थे, अधिकतर क्या होता था, tribals were recruited in large number to work and they were recruited through contractors. अब ये कॉन्ट्रैक्टर्स क्या करते थे, the contractors paid miserably low wages to the tribal communities. ये ट्राइबल कम्युनिटीज को कम पैसे देते थे, ठीक है, कम पैसों में काम करवाया जाता था इनसे। अब जब कम पैसों में काम करवाया जा रहा है तो आप सोच सकते हो कि आप एक्सप्लॉइटेशन की पराकाष्ठा दिखा रहे हो यहाँ पे, you are showing the height of the exploitation, ठीक है। They prevented them from returning home. अब उसके बाद में क्या है, एक बार काम पे ले आए तो अब बोल दिया कि हाँ अभी अभी काम है, अभी नहीं जा सकते हो तुम घर पे, तो बोलते थे अब घर पे अगर काम चले जाओगे तो तुम्हें फिर वापस काम पे नहीं रखेंगे। तो इस तरह से they prevented them from returning home, गांव पे नहीं जाने देते थे उनके, ठीक है, होम टाउन पे वापस नहीं जाने दिया जाता था। तो इसके चलते इसी टॉपिक में ये सारी चीजें हमने डिस्कस करी है कि द सर्च फॉर वर्क, तो काम की तलाश में भी एक्सप्लॉइटेशन हुआ ट्राइब्स का। अभी तक हमने जो भी पढ़ा, ठीक है, अब मतलब क्योंकि मेजर टॉपिक्स खत्म हो गए, अब जो लास्ट टॉपिक है तो वो क्या है, बिरसा मुंडा की कहानी है, वो मैं आपको बताऊंगा, वो एक अलग सेक्शन हो गया चैप्टर का। बाकी अभी तक हमने जो चैप्टर पढ़ा एक बार पूरा रिलेट करो आगे से पीछे तक, तो हमने ट्राइब्स के बारे में देखा, बड़े राजी खुशी जीते थे वो, लेकिन सारी चीजें बदल गई कब, ये कुछ लास्ट ईयर्स में, ठीक है, मतलब लास्ट ईयर्स में जैसे ब्रिटिशर्स आ गए, ब्रिटिशर्स के आने के बाद में क्या होता है, वो कॉलोनियल रूल के चलते ट्राइबल चीफ्स की पोजीशन डिग्रेड हो गई, ठीक है, शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स को नेगेटिवली क्या करना पड़ा, आ, मतलब शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स का जो ट्रेडिशनल तरीका था काम करने का, वहां पे वो आप ट्रेडिशनल तरीके से चीजों को नहीं कर पा रहे थे, ठीक है। शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स के बाद में फिर हमने क्या देखा कि जो ट्रेड होता था, जो कॉलोनियल लॉज बनाए गए हैं, ये जो काम के आ, मतलब सर्च फॉर द वर्क वाला जो टॉपिक है, ये बहुत अच्छा से एक इंसाइट प्रोवाइड करता है कि कैसे आज आप देखते हो शहरों में, ठीक है, कि आज शहरों में आपको क्या दिखेंगे कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कंस्ट्रक्शन साइट्स पे आपको देखने को मिलेगा कि काम कर रहे हैं, तो वो लोग कहां से आए हैं? वो लोग अधिकतर कहीं, जैसे ऐसा नहीं कि सारे लोग ट्राइब्स हैं, ठीक है, कुछ लोग, कुछ लोग मैं आपको बता रहा हूं कि अगर आप बैठेंगे बात करेंगे तो समझ में आएगा कि कुछ लोग कहीं कभी आज से 20 साल पहले, 50 साल पहले कहीं रहा करते होंगे आराम से जंगलों के बीच में, ठीक है, अपने ट्रेडिशनल तरीके से कस्टम्स राइट्स को फॉलो करके, लेकिन आज क्या है, उन्होंने अपनी पूरी, अब आज उन्हें पूरी सिस्टम चेंज करके क्या करना पड़ रहा है, शहरों में कंस्ट्रक्शन साइट्स पे काम करना पड़ रहा है। तो ट्राइब्स थे ये सारा सब कुछ, ठीक है। कॉलोनियल रूल में जो उनके साथ में इनजस्टिस हुआ उसका इंपैक्ट आज तक सफर कर रहे हैं। Clear? So this was all about, ये सारा सब कुछ हमने इस टॉपिक में पढ़ा, the search for work. I hope यहां तक चीजें आपको समझ में आई है। अब Next Video लेक्चर में हम बिरसा मुंडा की जो कहानी बची है उस कहानी को कॉम्प्रिहेंसिवली पढ़ेंगे। वो भी एक इंटरेस्टिंग टॉपिक है, उसमें आपको समझ में आएगा कि कैसे Tribals ने जितना एक्सप्लॉयटेशन सहन किया है ना, तो उतनी आवाज भी उठाई है, उतनी बुलंद, उतनी ऊंची आवाज उठाई है, तो कैसे उन्होंने रिवॉल्ट किया है, रिबेल किया है, तो बिरसा मुंडा की कहानी से हम पढ़ने वाले हैं। यहां तक किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे अ क्लोजर लुक बिरसा मुंडा। जी हाँ, अभी तक हमने क्या डिस्कस किया? अभी तक हमने चैप्टर का एक मेजर पार्ट कंप्लीट कर चुके हैं, लगभग लगभग चैप्टर पूरा ही कंप्लीट हो गया है। क्यों? क्योंकि ये लास्ट वीडियो लेक्चर है। लेकिन अगर टॉपिक वाइज देखें तो अभी तक हमने Tribals की पूरी सिचुएशन समझी, कैसे रहते थे, कॉलोनियल पीरियड में क्या उनके ऊपर इंपैक्ट हुआ, नेगेटिव था जो कि सारा, वो सारा सब कुछ समझा है। अब देखिए, अब एक केस स्टडी पढ़ेंगे हम। अब हम case study a closer look जो लिखा है तो बिरसा मुंडा के पर्सपेक्टिव से देखेंगे, जो मुंडा ट्राइब्स थे तो उनके पर्सपेक्टिव से देखेंगे कि क्या बदलाव आए, ठीक है, क्या बदलाव आए, या फिर जो चैप्टर का दूसरे चैप्टर के नाम में अगर आप देखेंगे तो ये वाला जो पार्ट है कि Dikus के टुवर्ड्स ट्राइब्स के क्या रिएक्शन रहे, ठीक है, और ये the vision of golden age क्या चीज है, ये सारी, ये सारी चीजें इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं। I hope समझ में आया आपको। देखिए अब क्या है, कॉलोनियल रूल में क्या होता है, बहुत सारे चेंजेस आते हैं, लॉज बदलते हैं, फॉरेस्ट लॉज लेके आ जाते हैं। जैसे हमने देखा फॉरेस्ट लॉज ले आए, उन्होंने रिजर्व फॉरेस्ट डिक्लेयर कर दिया, फॉरेस्ट एरिया अलग डिक्लेयर कर दिया विलेज फॉरेस्ट के लिए। तो ये सारे चेंजेस लाने से क्या हुआ, इन सारे चेंजेस के चलते कहीं ना कहीं रेबेलियन के लिए लोग, जो जितने भी ट्राइब्स थे तो वो रेबेलियन के लिए रेडी हो गए कि हाँ यार ये जो हो रहा है तो हमारे ट्रेडिशनल राइट्स के साथ में क्या हो रहा है, एक तरह से खिलवाड़ हो रहा है and we are not happy with this, ठीक है। तो उसके चलते they rose up in rebellion. और साथ ही साथ में देखो एक और प्रॉब्लम हो रही थी क्या, कि जो ट्रेडर्स और मनी लेंडर्स थे तो ये भी क्या है, इनको एक्सप्लॉइट कर रहे थे। तो हम ऐसा समझ सकते हैं कि लॉज के चलते लोग पहले से क्या थे, डिससेटिस्फाइड थे। जो ट्राइब्स थे तो वो जो चेंजेस आए लॉज में, फॉरेस्ट लॉज में, उसके चलते पहले से डिससेटिस्फाइड थे। They were making themselves ready for rebellion. साथ ही साथ में मनी लेंडर्स, ट्रेडर्स जो थे वो उन्हें एक्सप्लॉइट कर रहे थे। तो बूंद बूंद से घट भरता है। अब वैसे ही क्या होता जा रहा था कि ट्राइब्स के अंदर गुस्सा भरते जा रहा था। और यहाँ पे हम अगर जैसे देखें तो कुछ क्या है प्रीवियस एग्जांपल्स हैं हमारे पास, जहां पे जो एग्जांपल्स ये बताते हैं कि ट्राइब्स ने क्या किया, they do rebel against the unjust colonial laws, ठीक है, and the exploitation from traders and money lenders. तो ट्राइब्स ने एट टाइम्स क्या किया है, रेबेलियन में खड़े हुए हैं ट्राइब्स, ठीक। एग्जांपल में जैसे आप देखेंगे तो कोल्स, तो कोल रेबेलियन हुआ 1831 में, 32 में, ये फॉरेस्ट लॉज के अगेंस्ट में ही था, ठीक है, छोटा नागपुर प्लेट्यू वाले रीजन में। फिर जैसे संथाल्स रोज इन रिवॉल्ट, तो संथाल्स भी अपने ट्रेडिशनल राइट्स खोते जा रहे थे, तो इस चक्कर में उन्होंने भी रिवॉल्ट किया। फिर Bastar rebellion in central India broke out in 1910, तो यहां पे भी वही कहानी रही थी बस्तर में, क्या कि वन थर्ड एरिया को डिक्लेयर कर दिया था बस्तर छत्तीसगढ़ के आसपास, तो डिक्लेयर कर दिया था कि इतने एरिया को क्या करने वाले हैं, रिजर्व फॉरेस्ट डिक्लेयर कर देंगे, मतलब रिजर्व फॉरेस्ट डिक्लेयर कर देंगे। और उसके बाद में क्या होता है कि जो बस्तर के ट्राइब्स थे, तो धुरवास वगैरह ये जो सारे ट्राइब थे उन्होंने वहां पर रिवॉल्ट किया 1910 में। Similarly Warli revolt in Maharashtra, तो महाराष्ट्र में जो ट्राइबल ग्रुप्स थे उन्होंने भी रिवॉल्ट किया कॉलोनियल रूल्स के अगेंस्ट में। तो अगर आप देखेंगे तो एक नहीं बहुत सारे, ये तो हमने अभी यहाँ पे चार ही डिस्कस किए, और जैसे आप अगर आप मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री पढ़ते हो तो आपको समझ में आएगा कि कितने सारे रिवॉल्ट्स हुए हैं जो कि ट्राइब्स ने नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में भी हुए हैं, ठीक है, सदर्न इंडिया में भी हुए, हर जगह रिवॉल्ट हुए हैं ट्राइब्स के द्वारा, ठीक है। और ये ट्राइब्स के द्वारा जो रिवॉल्ट होता था कारण उसके पीछे सिंपल से ये रहता था कि उनका एक्सप्लॉयटेशन होता था, या तो ब्रिटिश कॉलोनियल गवर्नमेंट करती थी या फिर हमारे ही मनी लैंडर्स और ट्रेडर्स करते थे, ठीक। अब ये जो रिवॉल्ट्स हुए तो उन्हीं रिवॉल्ट्स में एक जो प्रोमिनेंट रिवॉल्ट था वो बिरसा मुंडा के द्वारा लीड किया गया था, ठीक है। तो Birsa Munda also led one such revolt, Birsa Munda ने भी एक ऐसा ही रिवॉल्ट कह सकते हैं लीड किया था। वो क्या था अब उसे समझते हैं, आगे समझ में बैकग्राउंड ये देखिए क्या। तो बिरसा मुंडा क्या, he was born in mid 1870s, ठीक, छोटा नागपुर प्लेट्यू वाले रीजन पे उनका जन्म हुआ। वहां पे क्या है, he was the son of poor father. Poor father मतलब इस सेंस में आपकी बुक में लिखा है कि रिलेट करिए, वो ऐसा भी नहीं कि बहुत पैसे वाले इंसान के घर में पैदा हुए थे, सिंपल ट्राइबल कम्युनिटी में पैदा हुए हैं, गरीबी में उन्होंने अपना बचपन जिया है, ठीक है। He grew up grazing sheep, playing the flute and dancing with in the local akhara, ठीक है। तो उस तरह से जो उनका लोकल ग्रुप्स होता था वहां पे खेलते कूदते वो बड़े हुए। अब सारी चीजें जो देखी उन्होंने तो क्या देखी, फॉरेस्ट, फॉरेस्ट से जुड़ी हुई, फॉरेस्ट के साथ में कैसे उनके ट्राइबल ग्रुप का इंटरेक्शन था, उनकी डिपेंडेंस फॉरेस्ट के ऊपर, तो वो एक कंटेंटेड जीवन जी रहे थे, ठीक। अब क्या होता है, forced by poverty his father had to move from place to place looking for work. अब यह भी होता था कि वो एक मतलब जंगलों में ही रहते थे तो एक जगह से दूसरी जगह मूव करते रहते थे, क्यों? क्योंकि गरीबी थी, पेट भरना है, तो उस तरह से शिफ्टिंग कल्टीवेशन को परफॉर्म करते थे। ये सारी चीजें देखने को मिली उन्हें, ऑब्जर्व किया उन्होंने। अब जब मुंडास जो थे, अब एक चीज और समझना, देखो ब्रिटिशर्स तो आ गए, ठीक, अब 1870s में उन्होंने जन्म लिया तो ब्रिटिशर्स को तो इन्होंने देखा कि किस तरह से अनजस्ट तरह से रूल चलते आ रहा है, सारी चीजें हो रही है, तो जो मुंडा ट्राइब के ग्रुप थे, ठीक है, जिसमें बिरसा मुंडा बिलोंग करते थे, तो वो अपनी गोल्डन एज, गोल्डन एज को याद करते थे। गोल्डन एज क्या चीज है, गोल्डन एज भी समझाता हूं मैं। तो मुंडा ट्राइब्स में ऐसा माना जाता था कि ट्रेडिशनली उन वो सारे जो वहां की जमीन है, तो they were the traditional descendant of that land, ठीक है, उन सभी लोगों ने वहीं पे जन्म लिया, सारा सब कुछ हुआ है और ट्रेडिशनली उनका अधिकार है उस जमीन पे, छोटा नागपुर वाला जो प्लेट्यू है पूरा, अब वहां पे उनका पूरा अधिकार है। तो इसके चलते क्या होता था कि मुंडा ट्राइब्स को ऐसा लगता था कि इससे पहले क्या हुआ करता था, एक गोल्डन एज हुआ करती थी, मतलब एक ऐसा टाइम पीरियड हुआ था, राम राज्य जैसा एक टाइम पीरियड हुआ करता था, जहां पे क्या है, जहां पे सारी फॉरेस्ट, फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स, रिवर्स, ठीक है, माउंटेन्स, इन सारी चीजों पे मुंडा ट्राइब्स का अधिकार हुआ करता था। और इसी के चलते क्या है कि जो पास्ट में बहुत सारे जो सरदार, सिरदार लिखा है आपकी बुक में जो, ठीक है, तो जो बहुत सारे सरदार जो हुआ करते थे, सिरदार इक्वल टू हेडमैन जो होते थे, तो हेडमैन ने क्या किया, आवाज उठाई है। बिरसा मुंडा इन सारी चीजों को ऑब्जर्व करे। देखो जब एक बच्चा रहता है ना, तो बच्चा क्या करता है, कर कुछ नहीं पा रहा है, लेकिन वो हर चीज को क्या करता है, ऑब्जर्व करता है। तो उसी तरह से बिरसा मुंडा ने भी बहुत सारी चीजों को ऑब्जर्व करते गए। वो ऑब्जर्व कर रहे थे कि किस तरह से एक गोल्डन एज कभी उनकी एग्जिस्ट किया करती थी, उनके बड़े बुजुर्ग बात करते हैं, ठीक है। उन्होंने फिर मुल्क की लड़ाई का कंसेप्ट क्या किया, अडॉप्ट किया। मुल्क की लड़ाई मतलब क्या है, फाइट फॉर द लैंड, ठीक। तो ये लड़ाई लिखा है यहाँ पे, लड़ाई मतलब वही लड़ाई, क्लियर। तो वो थोड़ा सा लैंग्वेज एसेंट बदल जाता है, वो सारी चीजें होती है। तो मुल्क की लड़ाई के लिए आवाज उठाई उन लोगों ने, ठीक है, कि we are required to fight for our land. क्यों? क्योंकि they they felt that they are being exploited by the colonial officers, ठीक, ये सारी चीजें हो रही थी और इन्हीं सारी चीजों के चलते this all inspired him for revolution. और ये सारी चीजें जो बैकग्राउंड उनके लिए तैयार हो रहा था कि उनके पूर्वजों को उन्होंने देखा कि लोगों ने आवाज उठाई, सब कुछ किया है, ठीक है, और ब्रिटिशर्स जो है वो एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, तो this all things inspired him for revolution. तो उनके अंदर कहीं ना कहीं एक रेवोल्यूशन के लिए, क्रांति के लिए चिंगारी पैदा हो रही थी, ठीक है। अब उसके बाद में अगर और भी देखें कि बिरसा मुंडा के ऊपर इन्फ्लुएंस किस चीजों का हुआ है, तो Birsa and influence of religion, ये चीज समझना। तो बिरसा मुंडा ने क्या किया है, आ, अब देखो एक चीज और थी, जब ब्रिटिश कॉलोनियल्स आए ना, तो ब्रिटिश मिशनरीज भी आए साथ में। ब्रिटिश मिशनरीज कौन है, तो जैसे हम कह सकते हैं कि क्रिश्चियनिटी को फॉलो करने वाले बहुत सारे लोग यूरोप की कंट्रीज से इंडिया आ गए। इंडिया क्यों आए वो, तो यहाँ पे वो अपने रिलीजन की प्रीचिंग्स देने आए, ठीक है। तो क्रिश्चियनिटी के बारे में लोगों को बताने के लिए आए, क्रिश्चियनिटी के बारे में लोगों को बताने आए। उन्होंने क्या किया, ट्राइबल ग्रुप्स के पास जाते थे, तो ट्राइबल ग्रुप्स के पास जाते थे, उनको वो आ, क्रिश्चियनिटी से जुड़ी बातें बताते थे, बोलते थे कि आप क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट हो जाओ, ठीक है। और उसके बाद में क्या है, दूसरी चीजें ये भी बताया जाता था। देखो दोनों पार्ट पे काम, कंस्ट्रक्टिव पार्ट पे ऐसे काम किया जाता था, तो बताते थे मिशनरीज जो थे, तो ये लोकल मिशनरी स्कूल्स जो लगाए गए, तो बोलते थे कि ब्रैड जो बैड प्रैक्टिसेस हैं उन्हें आपको गिव अप करना होगा। जैसे क्या है कि आपके मतलब कोई जादू टोना, ये सारी चीजें जो चल रही है तो उन्हें आपको खत्म करना होगा। इस तरह से क्या किया जाता था, तो लोकल मिशनरी स्कूल्स के द्वारा कहीं ना कहीं जो टीचिंग्स दी जाती थी, तो नो डाउट उन लोकल मिशनरी स्कूल्स का बिरसा मुंडा की थिंकिंग के ऊपर कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस रहा है। उसके बाद में क्या है, Birsa Munda came in contact with Vaishnava preachers. Vaishnava preachers मतलब क्या है, तो हिंदुइज्म का एक सेक्ट हो गया, हिंदुइज्म का एक, एक मतलब एक पार्ट हो गया।
जो जिन्होंने क्या है कि सनातन धर्म के बारे में उन्हें बताया, उससे जुड़ी हुई बातें बताई। तो कहीं ना कहीं क्या है, रिलीजियस इन्फ्लुएंस रहा बिरसा मुंडा की थिंकिंग पे। और उसी के साथ साथ में देखो ये वाले पॉइंट को यहां जोड़ो कि जो मुल्क की लड़ाई या फिर फाइट फॉर द लैंड का जो कंसेप्ट था, तो वो कहीं ना कहीं उन्हें इंस्पायर कर रहा था किस चीज के लिए, रेवोल्यूशन के लिए, ठीक है। तो वो रेवोल्यूशन के लिए भी तैयार थे, साथ ही साथ में उनका कहीं ना कहीं इंटेलेक्चुअल ग्रोथ भी हो रहा था लोकल मिशनरी स्कूल्स के द्वारा, वैष्णव प्रीचर्स के द्वारा, ठीक है। अब उसके बाद में क्या है, तो बिरसा मुंडा ने जो रेवोल्यूशन की लड़ाई, मतलब कह सकते हैं कि जो क्या, उन्होंने जो रिवॉल्ट खड़ा किया, तो उस रिवॉल्ट में उनने इन्होंने स्टार्ट या फिर कह सकते हैं प्रायोरिटी किस चीज पे दी, प्रायोरिटी दी, he aimed at reforming tribal society. तो उन्होंने सबसे पहले बोला कि ब्रिटिशर्स को तो बाद में भगाएंगे हम, ठीक है, पहले हमें अपने सोसाइटी को क्या करना होगा, रिफॉर्म करना होगा, अपनी सोसाइटी को कैसे रिफॉर्म करना पड़ेगा, ठीक है। तो he aimed at reforming tribal society. He urged the Mundas to give up drinking liquor. तो उन्होंने मुंडास से क्या बोला, मुंडास से बिरसा मुंडा ने ऐसा कहा, जो मतलब उनके ग्रुप के लोग थे और उनके ट्राइबल ग्रुप के, तो उनसे कहा कि you are you should give up drinking, ठीक है। गिव अप ड्रिंकिंग मतलब क्या है कि तुम वाटर नहीं, गिव अप ड्रिंकिंग लिकर, मतलब आपको शराब पीना छोड़ना होगी, ठीक है। इसके बाद में क्लीन देयर विलेज, तो उन्होंने वहां पे स्वच्छ भारत अभियान तभी चला दिया, ठीक है। उन्होंने क्या कहा कि साफ सफाई करना होगी किस चीज की, जंगलों की, इन सारी चीजों को साफ सुथरा रखना होगा। उसके बाद में stop believing in witchcraft and sorcery, ठीक है। तो जादू टोना जो होता है ना, विचक्राफ्ट, वो सारी चीजें, काला जादू, पीला जादू, ये जो जितने भी जादू होते हैं, तो उस तरह से क्या है, बिरसा मुंडा ने इन सारे पॉइंट्स पे पहले सोसाइटी को रिफॉर्म करने के लिए क्या किया, सोसाइटी को रिफॉर्म करने के लिए जो ट्राइबल ग्रुप्स थे उन लोगों से एक अपील की, एक अपील की, ठीक है। अब क्या होता है आगे देखो, तो इस तरह से ये सारी चीजें चलते गई। फिर उसके बाद में Birsa also turn against missionary and Hindu landlords. हाँ, अब धीरे धीरे बिरसा मुंडा जब और अपनी थिंकिंग को डेवलप करते चले गए तो वो मिशनरीज के अगेंस्ट में, हिंदू लैंडलॉर्ड्स के अगेंस्ट में आवाज उठाने लगे। देखो अब यहाँ पे क्या हो रहा है, मिशनरीज के अगेंस्ट में क्यों, तो उन्हें समझ में आया कि चलो अच्छी बातें बता रहे वहां तक ठीक है, लेकिन मिशनरीज उनके ट्रेडिशनल राइट्स को क्या करने लगे, क्रिटिसाइज करने लगे। उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, तुम्हारे जो फॉरेस्ट लॉज हैं या फिर कह सकते हैं जो तुम्हारे ट्राइबल प्रैक्टिसेस हैं, वो ट्राइबल प्रैक्टिसेस खराब है, ठीक है, आप सब क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट हो जाओ। तो बिरसा मुंडा को लगा कि ये भी अपने प्रीसेट एजेंडा के साथ में आए और ये गलत है। हिंदू लैंडलॉर्ड्स एक्सप्लॉइट करते थे, लैंडलॉर्ड थे, बड़े बड़े जमींदार थे, तो वो पैसा दे देते थे, हाई इंटरेस्ट रेट चार्ज करते थे। इन सारे कारणों से क्या है भाई आगे समझ में, इन सारे कारणों से Birsa also turn against missionary and Hindu landlords. तो उन्हें ब्रिटिश कॉलोनियल ऑफिसर्स तो पसंद थे ही नहीं, उसी के साथ साथ में मिशनरीज भी पसंद नहीं थे, हिंदू लैंडलॉर्ड्स भी पसंद नहीं थे, और इन सभी लोगों के अगेंस्ट में क्या हो गए, वो आवाज उठाने लगे, started collecting people against them, ठीक है। अब क्या होता है देखो, तो इन uh, 1895 Birsa urged his followers to recover their glorious past golden age. तो जो गोल्डन एज की बात करते हैं ना, उस गोल्डन एज को सतयुग कहा है। सतयुग मतलब क्या है, द एज ऑफ ट्रुथ। सत, सत यानी सत्य जो होता है, ठीक है, ट्रुथ जो होता है। युग मतलब जो हिंदू माइथोलॉजी के हिसाब से अलग अलग युग चलते हैं, जैसे कलयुग चल रहा है, तो सतयुग, सतयुग मतलब क्या, द एज ऑफ ट्रुथ। तो बिरसा मुंडा क्या बोलते हैं कि ब्रिटिश कॉलोनियल ऑफिसर्स, ठीक है, मिशनरीज, हिंदू लैंडलॉर्ड्स, ये सब मिलकर एक्सप्लॉइट कर रहे हैं हमें। तो इन सब के एक्सप्लॉइटेशन से बचने का सीधा सा तरीका क्या है कि he urged his followers to recover their glorious past, golden age जिसे सतयुग कहा गया। तो उन्होंने बोला कि हमें अपने जो पहला हमारा जो सतयुग था, जहां पे हम कैसे रहते थे, जहां पे हम पेड़ों की पूजा करते थे, पहाड़ों की पूजा करते थे, नदी नदियों की पूजा करते थे, ठीक है। उसके बाद में हम क्या करते थे, आपस में ब्रदरन, ब्रदरन मतलब ब्रदर्स जो भाईचारे से रहते थे, वो सारी चीजें क्या करेंगे, वैसे जिएंगे जैसे हम पहले जिया करते थे। और ये जो सारे Dikus आए हैं, ठीक है, Dikus से रिलेट करना, तो जो आउटसाइडर्स हैं इन्हें हमें भगाना होगा बस, ठीक है। तो इस तरह से उन्होंने रेवोल्यूशन के लिए क्या कर दिया, एक प्लेटफॉर्म तैयार कर दिया। अब आप बोलोगे फिर क्या प्रॉब्लम थी ब्रिटिश वर्सेस मुंडा, तो यहां पे दिक्कत यही तो चालू होती है कि जब बिरसा मुंडा इस तरह की बात करने लगे कि हमें इन सभी लोगों को भगाना होगा, तो ब्रिटिश कॉलोनियल ऑफिसर्स को ऐसा लगने लगा कि ये इंसान विस्फोटक है, ठीक है, ये क्या कर सकता है कि कहीं ना कहीं रेवोल्यूशन खड़ा कर देगा। और देखो क्या है कि रिवॉल्यूशन ऑफ 1857 के बाद में धीरे धीरे क्या होने लगा था, रिवॉल्यूशन ऑफ 1857 के बाद में लगातार एक तरह से ऐसा देख रहे थे कि 57 के बाद में आपने देखा 59, पिछले चैप्टर में हमने पढ़ा था, 59 में ब्लू रेबेलियन हुआ, ब्लू रेबेलियन हुआ, उसके बाद में और कोल रेबेलियन, ये सारे वो बहुत सारे लगातार रेबेलियंस सफर करना पड़ रहा था। अब क्या हो रहा था, ब्रिटिश कॉलोनियल गवर्नमेंट एक जगह पे रेबेलियन सप्रेस करती थी, दूसरी जगह पे, फिर तीसरी जगह पे। उन्होंने देखा कि एक और नया रेबेलियन तैयार कर सकता है बिरसा मुंडा, ठीक है। तो what worried British officer most was the political aim of Birsa movement. ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। अब आप बोलोगे एक्सप्लेन करो इसे, देखो तो पॉलिटिकल एम क्या था बिरसा मुंडा का? बिरसा मुंडा का पॉलिटिकल एम सिंपल सा सीधा सा ये था कि जो बाहर से Dikus आए हैं इन Dikus को हटाना है, बिरसा राज लाएंगे हम, ठीक है, बिरसा राज लाएंगे। तो, तो बिरसा राज में मतलब जो होगा तो उस तरह से बिरसा मुंडा को क्या बना दिया जाएगा, हेड बना दिया जाएगा, और हम सोसाइटी जो है तो सतयुग के हिसाब से जिएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या थी, अब अगर फिर से पूछे हम आपसे, तो प्रॉब्लम सिंपल सी थी कि ब्रिटिश कॉलोनियल गवर्नमेंट को हटाना है, तो ब्रिटिश कॉलोनियल गवर्नमेंट तो चिंता में आएगी ना। तो what worried British official most was the political aim of Birsa Munda. Birsa Munda ने प्लानिंग करना स्टार्ट कर दी थी, अपने लोगों को जोड़ना स्टार्ट कर दिया था कि बस अब हमें इन्हें हटाना है। तो देखो क्या होता है, ठीक। तो Birsa Munda wanted to drive out missionaries को हटाना है, क्यों हटाना है? Criticising their traditional culture. British I British जो थे, तो ब्रिटिश मिशनरीज जो थे, तो ब्रिटिश मिशनरीज क्या कर रहे थे, आए और वो ट्राइबल कल्चर को क्रिटिसाइज करते थे, बोलते थे कि ये तो खराब कल्चर है इनका। तो इस कारण से बिरसा मुंडा क्या चाहते थे कि सारे मिशनरीज को भगाया जाए। फिर मनी लैंडर्स और हिंदू लैंडलॉर्ड्स जो थे, तो they were taking over their land, ठीक है, एक्सप्लॉइट कर रहे थे, ज्यादा इंटरेस्ट चार्ज करना, उनकी जमीन छुड़ा लेना। तो बिरसा मुंडा को मनी लैंडर्स भी समझ में नहीं आए, हिंदू लैंडलॉर्ड्स भी समझ में नहीं आए। फिर क्या होता है, गवर्नमेंट की अगर बात की जाए तो Laws were destroying their traditional land system. जैसे मैंने आपको बताया कि फॉरेस्ट लॉज वगैरह लाए गए बहुत सारे, तो उसके चलते क्या है, बिरसा मुंडा को यह भी लगा कि जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है, ये गवर्नमेंट भी उनके ट्रेडिशनल लैंड सिस्टम को डिस्ट्रॉय कर रही है नए नए लॉ लाके, ठीक है। तो इन सब के अगेंस्ट में क्या होने लगी, बिरसा मुंडा को ऐसे एक तरह से कह सकते हैं कि रेवोल्यूशन की फीलिंग आने लगी कि बस अब तो इन्हें हटाना है हमें यहां से, ठीक है। तो अब क्या होता है, Birsa movement identified all these forces as the cause of their misery and Mundas were suffering, ठीक है, that that Mundas were suffering, इस चीज को समझना। तो अब क्या होता है, अब इस पॉइंट पे आ गए बिरसा मुंडा या फिर मुंडा ट्राइब जो उनके फॉलोवर्स थे कि उन्होंने समझ गए कि missionaries, money lenders, Hindu landlords, government, ये सारे लोग क्या है, सब एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं, सब मिलके क्या कर रहे हैं, एक्सप्लॉइट कर रहे हैं ट्राइबल ग्रुप्स को। तो Birsa movement identified all these forces as the cause and miseries that Mundas were suffering, therefore the movement spread among the Munda tribe. और जैसे जैसे मूवमेंट स्प्रेड होता है तो क्या होता है, बिरसा डिसाइडेड टू एक्ट। तो बिरसा मुंडा ने तय कर लिया कि अब लोग तैयार हैं, अब हमें रेवोल्यूशन करना चाहिए। सवाल कैसे, ठीक है, तो सवाल कैसे, तो उन्होंने लोगों को इकट्ठा किया और बोल दिया कि हम क्या करेंगे, हमला करेंगे इनके ऊपर, ठीक। अब लेकिन क्या होता है कि ब्रिटिश गवर्नमेंट भी देख रही थी, कहीं ना कहीं ऑब्जर्व कर रही थी कि फॉरेस्ट में क्या हो रहा है, एक रेबिलियन, एक रिवॉल्ट तैयार हो रहा है। तो उन्होंने क्या कर लिया, ब्रिटिश ऑफिशियल्स ने दे अरेस्टेड बिरसा इन 1895, ठीक है। तो बिरसा मुंडा को उन्होंने 1895 में अरेस्ट कर लिया, convicted him on the charges of rioting, ठीक है। तो अब बिरसा मुंडा के ऊपर उन्होंने आरोप भी लगा दिया कि दंगे करवाना चाह रहा था ये इंसान, ठीक है, ये इंसान दंगे करवाना चाह रहा था क्योंकि money lenders, Hindu landlords, missionary सबके ऊपर हमला करने की प्लानिंग थी। तो they jailed him for two years. तो इसी के चलते गवर्नमेंट ने, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने बिरसा मुंडा को दो सालों की जेल सुना दी। आ गए यहां तक समझ में। अब जब दो सालों की जेल सुना दी तो अब आपको ऐसा लगता होगा the end, सब कुछ खत्म, जेल गए बिरसा मुंडा, लेकिन ऐसा नहीं है, ठीक है। ही बाउंस्ड बैक। तो after the release, when Birsa was released in 1897, Birsa Munda जब जेल से छूट के आए वापस, तो अगेन ही गैदर्ड सपोर्ट। क्यों सपोर्ट गैदर किया? यहाँ पे तो कबड्डी नहीं खेलना है, यहाँ पे जो सपोर्ट उन्होंने गैदर किया वो इसलिए किया ताकि वो फिर से एक बार क्या कर सके, ब्रिटिशर्स को ब्रिटिशर्स को हरा सके, उनके ऊपर हमला कर सके। तो he urged the people to destroy Ravana, Dikus and Europeans, ठीक। तो अब देखो पूरी कहानी माइथोलॉजी से जुड़ी हुई है। उन्होंने फिर से जब लोगों का सपोर्ट गैदर किया, सब लोगों को इकट्ठे किया, तब उन्होंने क्या बोला कि हमें रावण को डिस्ट्रॉय करना है, रावण को डिस्ट्रॉय करना है। तो रावण कौन है यहाँ पे? डिकूज एंड यूरोपियंस। तो जो बाहर से आए थे वो लोग, बाहर से कौन? मनी लेंडर्स, मिशनरीज, ये सारे लोग, ठीक है। यूरोपियंस जो थे इन्हें भी हमें क्या करना है, हराना है। तो Birsa's followers began targeting the symbol of Diku and European power. तो उनके घर पे, उनके इंस्टीट्यूशंस पे, गवर्नमेंट ऑफिसेस पे, मनी लेंडर्स ने जहां पे अपना ग्रेन्स स्टोर करके रखे वहां पे हमला करना चालू कर दिया, ठीक है। They attacked police station and churches and raided the property of money lenders and zamindars. आगे समझ में? तो देखो क्या होता है कि आप किसी आदमी से अगर बदला लेना चाहते हो तो आप उसकी, उससे जुड़ी हर इंस्टीट्यूशन को बदला लेने की नजर से देखोगे। तो उन्होंने भी ये करना स्टार्ट कर दिया, पुलिस स्टेशन गवर्नमेंट के थे, करो हमला, चर्चेस जो थे तो मिशनरीज के थे, करो हमला वहां पे, प्रॉपर्टी मनी लैंडर्स और हिंदू लैंडलॉर्ड्स की, कर दो हमला वहां पे, ठीक है। तो इस तरह से चीजें चल रही थी। They raised the white flag as a symbol of British Birsa Raj, ठीक है। तो उन्होंने एक सफेद झंडा लहरा दिया और बोल दिया कि आज से हम ये यूनियन जैक के नीचे नहीं झुकेंगे, ये सफेद झंडा जो है बिरसा राज का क्या है, सिंबल है। बिरसा राज, और बिरसा राज में हेड कौन होंगे, बिरसा मुंडा होंगे। तो देखो आज भी क्या है, हम उन्हें याद रखते हैं, उनके जगह जगह पे चौराहे पे क्या रहता है कि उनका स्टैचू रहता है। क्यों? क्योंकि वो एक तरह से हम उन्हें क्या करते हैं, एक श्रद्धांजलि देते हैं, उन्हें एक, एक रिस्पेक्ट देते हैं कि उन्होंने ब्रिटिश कॉलोनियल ऑफिसर गवर्नमेंट के टाइम पीरियड में क्या किया है, आवाज उठाई है। जब हमारा पूरा देश गुलाम था तो इन्होंने आजादी के लिए आवाज उठाई है, ठीक है। तो in this sense he was considered as freedom fighter. अब देखो क्या आता है, ultimately he died in nineteen hundred, nineteen hundred में उनकी डेथ हो जाती है, और ऐसा नहीं है कि ब्रिटिशर्स ने पकड़ लिया, he died due to cholera, ठीक है, बीमारी हो जाती है। अब क्या होता है, कॉलेरा के कारण उनकी डेथ होती है, but the movement was significant at least in two ways. अब ये भी समझना आपको कि वो चले गए लेकिन उनके बाद में भी क्या है, लोगों ने स्ट्रगल करते रहे, ठीक है, मुंडा ट्राइब स्ट्रगल करते रहे। और एक और चीज की उनके चले जाने के बावजूद भी हमें यह देखने को मिला कि जो बिरसा ने जिस तरह से बिरसा मूवमेंट, बिरसा रिवॉल्ट जो खड़े किया था, तो उसकी सिग्निफिकेंस है at least in two ways. What are those two ways? तो it forced the colonial government to introduce laws so that the land of tribal could not be easily taken over by the Dikus. देखो मनी लैंडर्स क्या करते थे, बहुत आसानी से थोड़ा सा पैसा दे दिया, अगर ट्राइब्स पैसा वापस नहीं दे पा रहे हैं, चुका नहीं पा रहे हैं पैसा, तो उनकी जमीनें छुड़ा लेते थे, ठीक है। तो यहाँ पे अब गवर्नमेंट ने सोचा कि ऐसे में क्या रहेगा, ऐसे में ये ट्राइब्स, आज एक बिरसा था कल और चार बिरसा आ जाएंगे तो बड़ी दिक्कतें होंगी। तो उन्होंने डर के कह लीजिए, कुछ भी कह लीजिए, कॉलोनियल गवर्नमेंट ने क्या किया, ऐसे लॉज इंट्रोड्यूस किए जिसके चलते क्या है कि अब कोई भी ट्राइब्स की जमीन आसानी से नहीं ले सकेगा, ठीक है। तो एक, एक सेंस में उनकी विक्ट्री हुई है ट्राइब्स की, ठीक। फिर, फिर क्या होता है, it showed once against that the tribal people had the capacity to protest against injustice and express their anger against colonial rule. जी हाँ, तो एक बार फिर से जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि पहले बहुत सारे रिवॉल्ट होते चले आए, ठीक। अब वो जो पहले बहुत सारे रिवॉल्ट होते चले आए, तो एक बार और हमें देखने को मिला कि जब जब अन्याय होगा, इनजस्टिस जैसे जैसे बढ़ेगा, तब क्या होगा कि ट्राइबल पीपल जो है, तो ट्राइबल पीपल के अंदर वो कैपेसिटी है कि वो उस इनजस्टिस के अगेंस्ट में आवाज उठा सके, ठीक है, and express their anger against colonial rule. और इनजस्टिस करने वाले अगर कॉलोनियल लोग हैं तो कॉलोनियल रूल के अगेंस्ट में वो क्या कर सके, अपनी आवाज उठा सके। So this was all about the Birsa Munda, ठीक है। एक क्लोजर लुक देखा हमने। अब ये चैप्टर हमारा कंप्लीट होता है। आप बोलोगे ये कहां से आ गया, तो जी हाँ, बस मुस्कुराओ इसी तरह से। चैप्टर हमारा पूरा कंप्लीट हुआ है। अब हम क्या पढ़ने वाले हैं, तो Next Video लेक्चर में हम एनसीईआरटी सॉल्यूशन जो है उन्हें डिस्कस करेंगे। थ्योरी पार्ट पे चैप्टर पूरा कंप्लीट हो गया है, Next Video लेक्चर में एनसीईआरटी सॉल्यूशन डिस्कस करेंगे। आई होप यहां तक चीजें क्लियर हैं। किसी को किसी प्रकार के डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to Magnet Brains.
इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे एनसीईआरटी सॉल्यूशंस। किस चैप्टर के? तो जिस चैप्टर को थ्योरी पार्ट पे हम कंप्लीट कर चुके हैं, class 8 History का चैप्टर, चैप्टर है tribals, Dikus and the vision of golden age. इस चैप्टर के हर टॉपिक को, सब टॉपिक को कॉम्प्रिहेंसिवली हर पार्ट पे हमने डिस्कस कर चुके हैं। लास्ट वीडियो लेक्चर में मैंने आपको इसका जो लास्ट टॉपिक था बिरसा मुंडा वाला, वो भी बता दिया है। अब देखो चैप्टर तो कंप्लीट हो गया, अब चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स भी तो करना होंगे। क्वेश्चन तो आपके पास भी हैं, आंसर मेरे पास है, तो हम उन सारी चीजों को अब कॉम्प्रिहेंसिवली इस वीडियो लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। फाइन, देखिए क्या है। तो सबसे पहले हमारे पास में है फिलअप्स, तो फिलअप्स डिस्कस करते हैं हम। पहला क्वेश्चन क्या है? The British describe the tribal people as, British जो कॉलोनियल ऑफिसर्स थे, ब्रिटिश गवर्नमेंट जो थी, तो उन्होंने कॉलोनियल, उन्होंने ट्राइबल पीपल को क्या माना? ट्राइबल पीपल को उन्होंने क्या माना? तो आपकी बुक में लिखा है they describe tribal people as wild, ठीक है, एंड सैवेज। तो दोनों भी लिख सकते हो, दोनों में से एक भी लिख सकते हो। तो जंगली बताया उन्हें, ठीक है, ये ऐसा बोलते थे ब्रिटिश ऑफिशियल्स। ठीक, आगे क्या है? The method of sowing seeds in jhum cultivation is known as what dash, ठीक है। तो जम कल्टीवेशन में जो जुम कल्टीवेशन है, तो जुम कल्टीवेशन में आप जब सीड्स को सो करते हो तो हाँ अलग तरह से सीड सो करते हो। अब जब सो करते हो तो उस तरीके को क्या कहा है, एक शब्द बताया स्पेसिफिकली। और जब मैं वीडियो लेक्चर मैं आपको पढ़ा रहा था ये वाला टॉपिक, उस समय पे मैंने बताया भी था, जब हम पढ़ रहे थे समवेयर जुम कल्टीवेटर्स, तो उसमें मैंने बताया था कितना अच्छा शब्द है ये, ठीक है। रिकॉल करो जरा थोड़ा सा मन में सभी लोग, ठीक है। वो शब्द क्या है जुम कल्टीवेशन में, जब जुम कल्टीवेशन को परफॉर्म किया जाता था तो उसे ब्रॉडकास्टिंग कहा गया है, ब्रॉडकास्टिंग, ठीक है। ये मैंने मिटा क्यों दिया मुझे नहीं पता है, बस पेन घूम गया मारकर और मिट गया। सैवेज, क्लियर है? आप भी लिखते चलेंगे अपनी बुक में। आगे क्या है? The tribal chiefs got dash titles in central India under the British land settlement. देखो ब्रिटिश लैंड सेटलमेंट में हमने देखा कि कहीं ना कहीं ट्राइबल चीफ्स की पोजीशन डिक्लाइन हुई थी, पोजीशन डिक्लाइन हुई थी, लेकिन ट्राइबल चीफ्स को एक सेटलमेंट मिल गया था। वो क्या आ, मतलब कुछ टाइटल्स मिले थे, तो लैंड टाइटल्स मतलब जमीन पे हक तुम्हारा ही रहेगा, लेकिन तुम्हारी जो इकोनॉमिक पावर, जो अथॉरिटी है, वो डिक्लाइन हो जाएगी, ठीक है, ये हो गया। अब क्या है? Tribals went to work in in the dash of Assam and the dash in Bihar. तो in the tea plantation, plantation, tea plantation of Assam, tea plantation of Assam and in the coal mines, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है आपको, सर्च फॉर द वर्क वाले टॉपिक में बताया था हमने, and in the coal mines, coal mines in Bihar. तो ये फिलअप हमने डिस्कस कर लिया, किसी प्रकार के कोई, कोई डाउट नहीं रहना चाहिए इसमें, ये राइट आंसर्स हमने डिस्कस कर लिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास में? तो नेक्स्ट क्वेश्चन में अब हमारे पास में ट्रू एंड फॉल्स है, क्लियर। तो ट्रू एंड फॉल्स देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है देखिए, पहला क्वेश्चन बोल रहा है jhum cultivation, jhum cultivators plough the land and sow the seeds. अभी बताया था जो सोइंग का तरीका है वो अलग होता है, उसे ब्रॉडकास्टिंग छर्राना कहते हैं एक तरह से। क्या उन्होंने बस ऊपर ऊपर दाने डाल दिए, बीज जो सीड्स होते हैं वो डाल दिए हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या लिखा है ट्रू एंड फॉल्स में आपको कि jhum cultivators plough the land and sow seeds, क्या वो टिलिंग करते हैं, प्लो करते हैं? नहीं, तो फॉल्स, ठीक है। आगे क्या है, cocoons were brought from the Santhals and sold by the traders at five times the purchase price. मतलब दो रुपए में खरीदेंगे तो उसे दस रुपए में बेचेंगे। क्या पांच गुना ज्यादा कीमत पे ट्रेडर्स बेचते थे? जी हाँ, ये पढ़ाया था हमने, तो ये भी ट्रू है। फिर क्या है, Birsa urged his followers to purify themselves, give, uh, give up drinking liquor and stop believing in witchcraft and sorcery. जी हाँ, तो ये हमने आपको जब बिरसा मुंडा वाला जो लास्ट वीडियो लेक्चर था उसमें डिस्कस किया था कि बिरसा मुंडा ने क्या अपील करी उनकी, उनके लोगों से कि रिफॉर्म लाना होगा, रिफॉर्म, दारू पीना बंद करो, ठीक है, give up drinking liquor and stop believing in witchcraft and sorcery. तो जादू टोना इन सारी चीजों से क्या करो, ऊपर उठो। तो बिरसा मुंडा ने बोला था, तो दिस इज आल्सो ट्रू। फिर क्या है, the Birsa, the British, sorry, the British wanted to preserve the tribal way of life. नहीं, बिल्कुल नहीं, ब्रिटिशर्स को तो ट्राइबल कैसे लगते थे, वाइल्ड और सेवेज लगते थे। तो ब्रिटिशर्स तो क्या चाहते थे कि इन्हें सेटल्ड एग्रीकल्चरलिस्ट बना दिया जाए, Tribals को, ट्राइबल का जो रहने का तरीका है उसे खत्म किया जाए। तो यहां पे क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। ये सही आंसर है इसके, ठीक है। अब आगे देखो क्या है, ठीक, question answers, NCERT solution. What problems did shifting cultivators face under British rule? ठीक है, ब्रिटिश रूल के अंदर में शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स ने किन किन समस्याओं का सामना करा या फिर क्या प्रॉब्लम्स उन्होंने फेस करी। तो the problems faced by shifting cultivators under British rule were, ठीक है, ये प्रॉब्लम्स है, तो सारी प्रॉब्लम्स अब देखिएगा क्या है। The life of shifting cultivators was directly connected to the forest. Shifting cultivators क्या, एक जगह पेड़ काटेंगे, दूसरी जगह जाएंगे, वहां आग लगाएंगे, वहां खेती करेंगे, फिर चेंज होंगे, तो उनकी लाइफ तो टोटली डिपेंडेंट होती है फॉरेस्ट के ऊपर। So when so when the British brought changes in in forest law, ठीक है, their life was badly affected. ठीक है, तो जब फॉरेस्ट लॉज बदले गए तो उनकी लाइफ पे बहुत ज्यादा इंपैक्ट पड़ा। ठीक है, the British extended their control over all forest and declare that forest were state property. ठीक, तो अब देखो क्या है कि ये एक बड़ा कारण रहा है जिसके चलते शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स को बहुत ज्यादा नेगेटिव नेगेटिवली इस चीज ने अफेक्ट किया। क्या, क्या है वो कारण देखो, तो, तो British extended their control over all forest and declare that forest were state property. अब से फॉरेस्ट किसकी प्रॉपर्टी, स्टेट प्रॉपर्टी की, तो आप कहीं भी किसी भी तरह से जंगल नहीं काट सकते हो, जंगल काटोगे तो पनिशमेंट मिल जाएगी, एक कारण ये हो गया। फिर क्या है, some forest were classified as reserve forest for their produce for their produce timber. ठीक है, Which the British wanted, ठीक है। तो अब देखो क्या है, जब ये फॉरेस्ट लॉ के हिसाब से अलग-अलग फॉरेस्ट को अलग-अलग कैटेगरी में क्लासिफाई किया गया है, तो कुछ फॉरेस्ट को कैसे क्लासिफाई कर दिया, रिजर्व फॉरेस्ट की तरह, ठीक है, फॉर देयर प्रोड्यूस्ड टिम्बर, ठीक है। अब क्या होता था, वहां से टिम्बर मिलता था और टिम्बर ब्रिटिशर्स को चाहिए रहता था, तो अब यहां पे शिफ्टिंग कल्टीवेटर जा नहीं पाएंगे। In this forest people were not allowed to move freely and the jhum cultivation, ठीक है, एंड परफॉर्म झुम कल्टीवेट। यहां पे people were not allowed to move freely and the jhum cultivators were also not allowed, इस तरह से आप आगे ऐड कर सकते हैं, ठीक है। अब क्या है, अब आगे समझिए अगला पॉइंट एक और कि किस तरह से इफेक्ट हुआ था किसके ऊपर, शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स के ऊपर। तो वो था many cultivators had to move to other area in search of work, काम ढूंढने के चक्कर में दूसरी जगह भी जाना पड़ा बहुत सारे शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स को। अब क्योंकि खेत, जंगलों पे तो कब्जा कर लिया ब्रिटिशर्स ने, अब जब जंगल पूरे ब्रिटिशर्स के अंडर में आ गए तो शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स को दूसरी जगह शिफ्ट होना पड़ा, ठीक है। आगे देखो क्या है, आगे देखें अगर हम तो how did the powers of tribal chief change under colonial rule. देखो एक एक टॉपिक जैसे पढ़ा था वैसे टॉपिक पे, हर टॉपिक पे क्वेश्चन एनसीईआरटी ने दे दिया। ट्राइबल चीफ की पोजीशन जो थी वो डिक्लाइन हुई, पता था आपको, अब वो कैसे क्या हुआ वो क्वेश्चन पूछ लिया आपसे। तो देखो the tribal chiefs were important people, they enjoy certain amount of, तो अभी उनकी पावर बताई पूरी की economic power and had the right to administer and control their territory, ठीक है। फिर क्या है, under the British rule the functions and the power of these tribal chiefs change to a great extent, ठीक है। तो अब ये इनकी पावर जो है वो बदली गई बहुत ज्यादा। How did the powers of tribal chiefs change under the colonial rule, तो to a great extent their power powers were reduced. कैसे, तो they were allowed to keep their land titles over a cluster of village and rent out lands, but the administrative, judicial and economic power they enjoyed before the arrival of British were removed. तो उनकी ये सारी पावर्स क्या हो गई, खत्म हो गई है, ठीक है। तो एडमिनिस्ट्रेटिव, जुडिशियल, इकोनॉमिक पावर्स जो उनके पास थी, तो इन सारी पावर्स को खत्म कर दिया गया, ठीक है। आगे देखो क्या है, they were required to follow British laws. अब ट्राइबल चीफ्स पहले अपने खुद के लॉज बनाते थे, now they were required to follow British law, pay tribute to the British and discipline the tribal groups on behalf of the British. तो अब कुल मिला के ब्रिटिश की एक क्या बन गई, पपेट बन गए कौन, ट्राइबल चीफ। तो वो कठपुतली की तरह उनके उन्हें काम करना पड़ता था अंडर दी ब्रिटिश। फिर क्या है, they lost the authority they had earlier enjoyed among their people and were unable to fulfil their traditional functions. अब उनके पास जो अथॉरिटी थी, जो पावर्स थी, जो फंक्शंस थी, वो सारी की सारी खत्म हो गई ट्राइबल चीफ्स की, ठीक है। And they were unable to enjoy the traditional functions, और जो पुराने समय से वो अपने फंक्शंस परफॉर्म करते आ रहे थे अब वो वो भी नहीं कर पाएंगे, ठीक है। आगे देखिए क्या है, अब क्वेश्चन है what accounts to the anger of tribals against the Dikus. Dikus मतलब क्या होता है, तो वो भी लिखेंगे हम इसमें। और दूसरी चीज क्या है कि क्यों डिकूज के अगेंस्ट में गुस्सा थे Tribals. तो देखिए, in tribal society Diku means outsider, तो जो बाहर से आया वो डिकू हो गया, ठीक है। और someone who came from outside like मनी लेंडर, ट्रेडर, जमींदार, कॉन्ट्रैक्टर, द ब्रिटिश एक्सेट्रा। तो ये सारे लोग उनके लिए क्या हो गए, डीकू हो गए। अब क्यों Dikus से गुस्सा थे Tribals, उसके कारण देखिए। तो the reason for the anger of tribals against the Dikus were, क्या क्या रीजन है ये यहाँ पे लिखिए हमारे पास। तो the tribal practice shifting cultivation but the British force them to follow settled agriculture and also forcefully introduced land settlement. तो इस कारण से इन्हें ऐसा लगा कि यार ये बाहर से लोग आए और हमें क्या कर दिया, हमें हमारे ट्रेडिशनल राइट से डिप्राइव कर दिया, एक कारण ये हो गया। दूसरा, the British rule, under the British rule the tribal chief lost his authority they had enjoyed earlier amongst the their people and were unable to fulfill their traditional rights. Tribal chief, जो अभी हमने आपको पिछले क्वेश्चन में भी बताया कि ट्राइबल चीफ ने पोजीशन अपनी, ट्राइबल चीफ की पोजीशन डिक्लाइन होते चले गई, तो वो लोगों को भी ऐसा लगता था ना, ट्राइब्स को भी ऐसा लगता था कि हमारे सिस्टम के साथ में क्या किया जा रहा है, एक तरह से पूरा इंटरफेयर किया जा रहा है, हमारे सिस्टम को तोड़ा जा रहा है, तो वो गलत लगा उन्हें। By the introduction of forest laws the British evicted the tribals from their own lands. देखो बाहर से लोग आए, बाहर से लोग ने आके क्या किया, Tribals जहां रह रहे थे उन्हें अपनी जगह से खदेड़ दिया, अपनी जगह से बाहर निकाल दिया। तो ये चीज बहुत बुरी थी। By the introduction of forest laws the British evicted the tribal from their own land. As a result they became homeless and were forced to find other work to other work to earn their livelihood. ठीक है, तो रिजल्ट क्या देखने को मिला, एज ए रिजल्ट बेरोजगार हो गए, उन्हें अब क्या करना पड़ेगा, पेट पालने के लिए कहीं दूसरी जगह काम करना पड़ेगा। Traders and their agents exploited the tribals on economic front. तो अब यहाँ पे क्या है, तो Dikus में सिर्फ ब्रिटिश थोड़ी ना थे, ये मनी लेंडर, ट्रेडर, जमींदार ये लोग भी थे। तो इन्होंने इकोनॉमिक फ्रंट पे क्या किया, बहुत ज्यादा एक्सप्लॉइट किया। किसे बहुत ज्यादा एक्सप्लॉइट किया, Tribals को। कैसे, तो बहुत ज्यादा इंटरेस्ट चार्ज करना, आ, कम कीमत में यहां से कुकून खरीद लेना, बाहर ज्यादा कीमत में बेच देना। तो ये सारे कारण थे जिन जिनके चलते क्या है कि tribals were angered against the Dikus. ठीक है, अब लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन क्या है देखिए, तो what was the what was Birsa's vision of golden age? Birsa golden age के बारे में क्या सोचते थे, उनका क्या विजन था, and why do you think such a vision appealed to the people of the region. ठीक है, मतलब कि लोगों ने उनके उस गोल्डन एज को क्यों एक्सेप्ट किया, क्यों uh, क्यों people were appealed to the vision of Birsa Munda. ठीक है, बिरसा मुंडा ने जो विजन दिया कि ऐसे ऐसे गोल्डन एज आएगी, तो लोगों को लोगों को किस चीज ने प्रेरित किया कि हाँ उस विजन के साथ में जाना चाहिए, that people should move on to that vision. ठीक है, कारण क्या है देखिए, तो पहला बिरसा मुंडा का गोल्डन विजन समझते हैं। Birsa talked about the golden talked about a golden age, a Satyug, an age of truth in which like in the past the tribal people would live in a uh, would live a good life, construct embankments, tap natural springs, work on their, ये सारा सब कुछ बुक में से ही है, uh, work on their lands, plant trees and orchards and practice cultivation to earn their lively living. ठीक है, अब देखो क्या है यहाँ पे, तो बिरसा ने अपने गोल्डन एज की सिंपल सी डेफिनेशन बता दी कि जैसे हम पहले सतयुग में रहा करते थे, दी एज ऑफ ट्रुथ में जैसे रहा करते थे, नेचर के साथ में पूरा पूरी तरह से इंटरेक्ट करना, ये सारी चीजें हम वैसे रहेंगे, ठीक है। और वो एक गोल्डन टाइम पीरियड रहा है, गोल्डन एज रही है, ठीक है। He visualised an age where Mundas would again be free from the oppression of Dikus and their ancestral rights would be restored. उन्होंने बोला कि हमारे जो पूर्वजों ने हमें जो अधिकार देके गए थे हम वो अधिकार वापस लेंगे, जंगल हमारा अपना होगा, ये जो डिकूज आउटसाइडर्स आए ये हमें जो ऑपरेस कर रहे हैं उस ऑपरेशन से हमें बचना होगा, ठीक है। His vision would have appeal to the people of region, uh, because this would help them to drive out the Dikus and the government and would set up a Munda Raj with, uh, Birsa as its head, ठीक है। तो अब क्या होता है कि लोगों ने ये जो दूसरा पार्ट है क्वेश्चन का, why would this, uh, you think, uh, do you, why do, why do you think such a vision appeal to the people of the region? तो क्यों अपील किया होगा बिरसा मुंडा के इस विजन ने, तो उसका कारण देखिए। His vision would have appeal to the people of the region because this would help them to drive out the Dikus. तो लोगों को समझ में आया कि हाँ यार बिरसा के विजन को फॉलो करेंगे तभी हम क्या है डिकूज को बाहर निकाल पाएंगे। And the government and would, government को भी बाहर निकालना होगा डिकूज को, ब्रिटिश गवर्नमेंट को, सबको, and would set up a Munda Raj with Birsa as its head, ठीक है। उसके बाद में रिफॉर्म भी आ सकता है सोसाइटी में, सारी चीजें। तो इस कारण से लोगों ने क्या किया होगा, बिरसा मुंडा के विजन को एक्सेप्ट किया होगा, बिरसा मुंडा, मुंडा के जो विजन है उस पर चलने के बारे में सोचा होगा, ठीक है। तो अब पूरा चैप्टर यहाँ पे होता है कंप्लीट, थ्योरी पार्ट पे भी, क्वेश्चन आंसर वाले पार्ट पे भी सारी चीजें कंप्लीट हो गई है। टॉपिक, सब टॉपिक सब कुछ पढ़ लिया, जो क्वेश्चन आंसर्स थे एनसीईआरटी क्वेश्चंस उनके सोल्यूशंस भी डिस्कस कर लिए हैं, और चैप्टर को यहाँ पे पूर्ण विराम देते हैं, पूरी तरह से खत्म करते हैं। आई होप यहाँ तक चीजें समझ में आई है। किसी को भी किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.